नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट flamingo के प्रोज वाले पार्ट को यहाँ पर कवर करने वाले हैं और हम इस पार्ट को एकदम लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से कवर करेंगे, जहाँ पर हम important question, sample paper, PYQ बहुत सारी चीज़ों को देखेंगे। तो यार बहुत ही कमाल का वीडियो रहने वाला है और साथ ही कंप्लीट flamingo के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ पर से उनको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आइए Start करते हैं हमारे इस वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज से हम Start करने वाले हैं flamingo के first chapter The Last Lesson को। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चन भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो आइए अब हम Start करते हैं हमारे मिशन 100 को और अकॉर्डिंग टू लेटेस्ट CBSE के सिलेबस हम यहाँ पर आगे बढ़ने वाले हैं। अभी हम Start करने वाले हैं The Last Lesson और आयरोनी देखिए कि ये अपनी flamingo की किताब का पहला चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम लिख रखा है The Last Lesson. तो अभी हम इस टाइटल के सिग्निफिकेंस को भी यहाँ पर देखेंगे। एक बार आपको अगर मैं सिलेबस दिखाऊं तो यार जो लेटेस्ट CBSE का सिलेबस है कुछ इस प्रकार का है। अगर आप अपनी flamingo की किताब का इंडेक्स पेज खोलेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे जो प्रोज वाला सेक्शन है वो तो पूरा आपके बार आपके सिलेबस का हिस्सा है। पोएट्री की अगर हम बात करें तो एलिमेंट्री स्कूल वाली पोएम बस नहीं आ रही, उसके अलावा जितनी भी पोएम है सारी आ रही हैं और इन सारी पोएम्स को ऑलरेडी हमने कवर भी कर रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो आप वहाँ से इन सारी पोएम्स को भी देख सकते हैं। बढ़ते हैं हम आगे और सबसे पहले हम मिल लेते हैं इस चैप्टर के पोएट से तो या ऑथर से। तो इस चैप्टर को लिखा है अल्फोंसो डाउडेट ने और ये फ्रांस से बिलोंग करते हैं। सो Last Lesson यार ब्यूटीफुली यहाँ पर एक ह्यूमन टेंडेंसी को दर्शाता है जो कि है प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन मतलब क्या होता है? चीज़ों की लर्निंग को पोस्टपोन करना। जैसे एग्ज़ाम का जब टाइम आता है तब हम एक बार को तो ज़रूर से पछताते हैं कि यार काश हमने पहले पढ़ लिया होता, है ना। और जब हमारा नॉर्मल सेशन चल रहा होता है तब हम चीज़ों को टालते रहते हैं कि यार आज नहीं कल पढ़ लेंगे, कौन सी कल ही एग्ज़ाम है, है ना। सो उसको आगे बढ़ाते रहते हैं, चीज़ों को पोस्टपोन करते रहते हैं और इसी फिनोमेना को, इसी मानव की टेंडेंसी को प्रोक्रेस्टिनेशन बोलते हैं। और इस चैप्टर के अंदर ब्यूटीफुली इस चीज़ को बताया गया है कि जब यहाँ पर डूम्स डे आता है, डी डे आता है, कयामत का दिन आता है, उस समय हमें समय की वैल्यू पता लगती है। सो, कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को देख लेते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अपनी परीक्षा में कीवर्ड्स की तरह, और डेफिनेटली यहाँ से आपको बहुत ही कमाल के मार्क्स मिलने वाले हैं। तो पहला शब्द है क्रिपिंग। क्रिपिंग का मतलब होता है जब चिड़िया चहचहाती है, हाई पिच्ड साउंड निकालती है, तो उसको हम क्रिपिंग बोलते हैं। रेजिस्ट करना मतलब खुद को रोकना, ड्रिल करना मतलब एक एक्सरसाइज करना या फिर प्रैक्टिस करना, ठीक है। दो मतलब होते हैं ड्रिल के, पहला तो ड्रिलिंग मशीन से ड्रिल करना, छेद करना, और दूसरा है कि एक्सरसाइज करना। जैसे यहाँ पर जो आर्मी रहती है वो ड्रिल करती है, मॉक ड्रिल्स करती है, है ना। Then बसल, बसल मतलब होता है भाई एकदम एनर्जेटिक मैनर में इधर उधर मूव करना। इसके साथ एक और शब्द का यूज़ किया जाता है जो कि है हसल, तो हसल बसल।
नेक्स्ट अपने पास कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है, आपको मैं मिलवा देता हूँ। तो दो ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इस चैप्टर के अंदर, एक है मिस्टर एम एम एल और एक है हमारा प्यारा सा चिंटू मतलब फ्रेंड्स। Start करते हैं इस चैप्टर को। तो फ्रेंड्स यार रिलेक्टेंट है टू गो टू स्कूल, है ना। पॉइंट वाइज मैं आपको इस चैप्टर की समरी बताऊंगा जिससे आपको आंसर लिखने में बहुत आसानी रहेगी सब्जेक्टिव क्वेश्चन के, और चैप्टर भी कवर हो जाएगा। तो रिलेक्टेंट मतलब होता है हिचकिचाना। तो फ्रेंड्स जो है हमारा वो स्कूल जाने से हिचकिचा रहा है। तो यार जो फ्रेंड्स है जब स्कूल के लिए निकलता है तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, सुबह सुबह का ये टाइम है। वो अपने टीचर की डांट से डर रहा है क्योंकि मिस्टर एम हेमल ने अनाउंस किया था कि भाई पार्टिसिपल्स पर आप सभी बच्चों का टेस्ट लिया जाएगा। और पार्टिसिपल्स मतलब क्या होता है, एक form of verb which can be used as an adjective, ठीक है। तो एक ऐसी वर्ब जिसको एडजेक्टिव की तरह यूज़ किया जाए उसको अपन पार्टिसिपल्स बोलते हैं। हालांकि परीक्षा में आपसे नहीं पूछेंगे पार्टिसिपल्स क्या है, लेकिन हाँ एक मतलब जानने के हिसाब से मैंने आपको बता दिया। तो भाई साहब जो फ्रेंड्स है उसका टेस्ट होने वाला था पार्टिसिपल्स का, और वो पहले स्कूल के लिए थोड़ा सा लेट था। एक पल को सोचता है कि यार क्यों ना मैं अपने दिन को बाहर ही बिता लूँ, मतलब बंक कर लूँ क्लास, है ना। बंक करना मतलब क्लास से छुट्टी मार लेना बिना किसी को बताए। तो वो उसके मन में एक पल को एक ख्याल आता है कि मस्त सनशाइन एंजॉय करूँगा, चिड़िया को चहचहाते हुए देखूँगा, सोल्जर्स को ड्रिल करता हुआ देखूँगा। लेकिन फिर भाई साहब उसको ख्याल आता है कि अगर मिस्टर एम एम एल को पता लग गया मैंने बंक किया है तो भाई वो तो डांटेगा ऐसे ही, घर पे फ़ोन अलग लगाएगा, वहाँ से अलग ठुकाई होगी, पिटाई होगी। तो बेस्ट है कि मैं निकल लूँ पहली फुर्सत में स्कूल। तो हमारा जो फ्रेंड्स है वो पहली फुर्सत में निकल जाता है स्कूल। एंड जब वो स्कूल जा रहा होता है तो वहाँ पर वो नोटिस करता है बीच में टाउन हॉल है ना, टाउन हॉल मतलब शहर का वो इलाका जहाँ पर सबसे ज़्यादा भीड़ रहती है, नोटिस बोर्ड चिपका हुआ रहता है, बुलेटिन बोर्ड रहता है। तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो रखी थी। तो उस भीड़ को तो वो एक पल के लिए नेग्लेक्ट करता है कि भाई पहले स्कूल पहुंच जाता हूँ वरना फालतू ही पिटाई हो जाएगी, लालिमा छा जाएगी, है ना। नाउ यूजुअल एटमॉस्फेयर स्कूल में कैसा होता था कि एकदम सब कुछ बहुत ज़्यादा हलचल होती थी, कमोशन, हसल बसल। टीचर अपने रूरल जो उनका रूलर है, है ना, स्केल है, उसको बेंच पर पीटते थे। तो इस प्रकार का यूजुअल सीन यहाँ पर स्कूल में रहता था। लेकिन आज सब कुछ अलग था। जैसे ही फ्रेंड्स स्कूल पहुंचता है सरप्राइज हो जाता है भाई साहब सन्नाटा देखकर। फ्रेंड्स ने नोटिस किया कि जितने भी उसके क्लासमेट्स थे ऑलरेडी बेंच पर बैठ चुके हैं और मिस्टर एम हेमल भी अपना आयरन जो रूलर है उसको लेकर इधर उधर घूम रहे हैं। इंस्टीड ऑफ स्कॉल्डिंग, तो पहले तो उसकी बहुत फटती है कि भाई साहब अंदर जाऊंगा तो सबसे पहले तो मुझे मुर्गा बनना पड़ेगा ना। एक पल को सोच लेता है बाहर ही मुर्गा बन जाता हूँ, लेकिन फिर सोचता है चलो चल के तो देखते हैं, अब इतनी मेहनत मशक्क़त करी है तो एक बार चल लेते हैं। तो अंदर जाता है, सर मे आई कम इन? तो सर भाई साहब बिल्कुल उसको नहीं डांटते हैं और बहुत ही काइंड मैनर में उससे बोलते हैं कि महाराज अपनी कुर्सी ग्रहण कीजिए। <laughs> So after Franz had calm down, अब फ्रेंड्स धीरे धीरे काम डाउन हो ही रहा था, तो उसने नोटिस किया कि यार मिस्टर एम एम एल ने तो भाई क्या गजब की ड्रेस पहन रखी है, स्पेशल अटायर, अटायर मतलब कपड़े उसने पहन रखे हैं जो कि सिर्फ वो स्पेशल ओकेजन्स पे ही पहना करते थे। ना वो सरप्राइज हो जाता है पीछे देख के, पीछे तो देखो है ना, पीछे क्या था, विलेजर्स वहाँ पर बैठे हुए थे भाई साहब, और सब एकदम क्वाइटली बैठे हुए थे और सब बहुत ज़्यादा उदास थे, सैड थे। नाउ बर्लिन से एक ऑर्डर आता है और एम हेमेल अपनी चेयर पर बैठ जाते हैं। वो ऑर्डर को सुनाते हैं एकदम जेंटल टोन में, सीरियस होकर कि बच्चा पार्टी, आज का जो ये लेसन है ये आपका लास्ट फ्रेंच लेसन है। एक बर्लिन से ऑर्डर आया है ना, बर्लिन मतलब जर्मनी की कैपिटल बर्लिन, वहाँ से ऑर्डर आया है कि कल से दो डिस्ट्रिक्ट्स एल्सेस और लॉरेन के स्कूल्स में जर्मन पढ़ाई जाएगी और आज ये मेरा Last Lesson है और उसके बाद फिर मैं स्कूल छोड़कर चला जाऊंगा। Those words were shock to little Franz. भाई साहब छोटा अपना निब्बा है ना, और उसको जैसे ये वर्ड सुनाते हैं एकदम से शॉक उसको लग जाता है और उसको अब समझ में आती है कि अरे बिड़ू भाई, इसलिए वहाँ पर टाउन हॉल पे इतनी भीड़ लग रखी थी। देन वो रिग्रेट करता है कि यार क्यों मैंने अपने फ्रेंच के लेसन्स नहीं पढ़े, क्यों मैंने इतना टाइम वेस्ट किया। And the thought that Mister M Hamel was going away, अरे कल से ये खड़ूस मास्टर जी भी चले जाएंगे। तो ये सब तो उसको सोच के ही, मतलब जितने भी पुराने पाप पुण्य कर रखे थे मिस्टर एम हेमेल ने, पाप एक्चुअली में है ना, उन सभी को भूल जाता है कि वो कितने क्रैंकी थे, कैसे रूरल पटक पटक के मारते थे बच्चों को, पीटते थे, है ना, सब कुछ वो भूल जाता है। और क्यों भूलता है वो? क्योंकि उसको एक थॉट आता है कि अरे यार कल से बंदा चला जाएगा। नाउ फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा सॉरी फील करता है उनके लिए भी कि यार देखो कैसे ये इनका Last Lesson है एंड इसीलिए इन्होंने एकदम अपने बेस्ट क्लॉथ्स पहन रखे हैं। और पीछे जो विलेज के एल्डर्स थे वो भी वहाँ पर ग्रेटिट्यूड शो करने आए थे ना, ग्रेटिट्यूड मतलब एक थैंक यू टाइप बोलने वहाँ पर आए थे। एंड वो ग्रेटिट्यूड शो कर रहे थे ना सिर्फ मिस्टर एम एम एल को बल्कि एक रेस्पेक्ट अपनी कंट्री और अपनी मातृभाषा को भी। Then mister M Hamel criticise करते हैं सबसे पहले तो खुद को, है ना, अपनी खुद की आलोचना वो करते हैं और फिर एल्सेस के लोगों को भी वो यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करते हैं। While Franz was thinking all of this he was called out, ठीक है। और किस लिए क्रिटिसाइज़ करते हैं मिस्टर एम एम एल? फ्रांस जो फ्रेंच लैंग्वेज है इसको लाइटली लेने के लिए। तो ये सब फ्रांस सोच ही रहा होता है, इतने में उसका नाम बुला लिया जाता है कि उठो चिंटू बेटा, जल्दी से पार्टिसिपल्स के रूल सुना दो। फ्रेंड्स कोशिश करता है लेकिन भाई अब पढ़ के ही नहीं आया था तो क्या ही कोशिश हो जाएगी, है ना, तो वो चुपचाप वहाँ पर खड़ा हो जाता है।
अब बहुत ज़्यादा एम्बरेस फील हो रहा होता है, शर्मिंदा होता है वो बहुत ज़्यादा, है ना, और एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई साहब गंजेश भाई अब तो मुझे डांटेंगे इसे, है ना, गंजेश मतलब मिस्टर एम एम एल भाई अब तो डांटेंगे। In fact he blame the parents, है ना, लेकिन वो बिल्कुल उसको डांटते नहीं हैं। और in fact mister M M L blame करते हैं पेरेंट्स को और ख़ुद को कि यार क्यों हमने प्रायोरिटाइज नहीं किया लर्निंग को, है ना। जो पेरेंट्स थे वो अपने बच्चों को भेज देते थे फार्म्स एंड मिल्स पर पैसे कमाने के लिए, और जो मिस्टर एम एम एल है वो भी कई बार बच्चों को छुट्टी दे देते थे अपनी बीवी के साथ फिशिंग जाने के लिए, तो इसलिए वो दोनों को ही क्रिटिसाइज़ करते हैं। Now mister M M L अब बोलते हैं कि यार जो फ्रेंच भाषा है वो दुनिया की सबसे बेस्ट भाषा है, ये सबसे ब्यूटीफुल है, सबसे क्लियरेस्ट है, सबसे लॉजिकल है, और बिल्कुल भाई साहब गुणगान वो फ्रेंच लैंग्वेज के गाते हैं। उन्होंने विलेजर्स को यहाँ पर ये भी बोला था कि विलेजर्स जब तक तुम अपनी लैंग्वेज को गार्ड करोगे, इसकी संरक्षणा करोगे, है ना, इसका संरक्षण करोगे, इसको प्रोटेक्ट करोगे, तब तक भाई साहब कोई भी तुम्हें बिल्कुल नहीं हिला पाएगा, है ना। It will act as a key to your prison, और ये तुम्हें जितनी भी बंदिशें हैं उन सबसे मुक्त करने का भी एक ज़रिया बनेगी। देन उसके बाद Last Lesson यहाँ पर दिया जाता है। मिस्टर एम एम एल ओपन करते हैं अपनी ग्रामर बुक, है ना, ग्रामर की किताब को, and then taught them their last lesson, आखिरी उनको लेसन पढ़ाते हैं। फ्रेंड्स मतलब इतना ज़्यादा अमेज था कि यार कितना बेहतर वो पढ़ा रहे हैं यार सर, है ना, क्योंकि उसके पहले तो भाई कभी क्लास में ध्यान रहता नहीं था, आज पहली बार ध्यान दे के बै-, बैठा था वो क्लास में, तो उसको लग रहा था कि यार कितना आसान सब्जेक्ट है यार, सब कुछ समझ में आ रहा है। देन उसके बाद राइटिंग का उनका लेसन होता है, एंड दैट डे उनको नई किताबें डिस्ट्रीब्यूट की गई थी और सब इतने ज़्यादा सिंसियर्स थे कि क्या ही बताएँ। Now after a while friends notice करता है मिस्टर एम एम एल को कि वो बिल्कुल चुपचाप बैठे हैं, मोशनलेस बैठे हैं अपनी चेयर पे और एक एक चीज़ को बिल्कुल अच्छे से देख रहे हैं। ऐसा लग रहा था कि वो सारी चीज़ों को अपने मन में बसाना चाहते हो, एंड, uh, इट वाज लाइक कि वो अपने मतलब है ना पूरे क्लासरूम को अपने दिमाग में इम्प्रिंट करना चाहते थे। एंड, uh, गार्डन को वो देख रहे थे जहाँ पर उन्होंने 40 साल की फेथफुल सर्विस कर ली थी, है ना। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि कितने साल सर्व किया था मिस्टर एम एम एल ने स्कूल को? 40 साल सर्व किया था। नाउ फाइनल गुड बाय का टाइम आ गया था। Even though mister M M L बहुत ज़्यादा ओवरवेलम हो गए थे ना, बिल्कुल लबालब हो चुके थे इमोशन से, उन्होंने हर एक बच्चे की बात को ध्यान से सुना, है ना, पेशेंटली और courageously, and with him everyone else in the class, सभी लोग इमोशनल हो गए। फाइनली चर्च की क्लॉक में 12 बज गए, घंटी बजी वहाँ पर, एंड मिस्टर एम एम एल अपनी चेयर से उठ गए। उन्होंने कुछ बोलने की कोशिश करी, है ना, जाते जाते कुछ दो पांच शब्द बोलने की कोशिश करी, लेकिन वो बिल्कुल नहीं बोल पाए। सो वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़े और चौक उठा के उन्होंने लिख दिया विवा ला फ्रांस। इसका मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस, फ्रांस अमर रहे। और फिर उन्होंने जेस्चर से क्लास को डिसमिस कर दिया और सभी लोग अपने घर चले गए। अब हम यहाँ पर, अ, माइंड मैप इसका देख लेते हैं। तो माइंड मैप से आपको क्या फ़ायदा होगा कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाने में आसानी रहेगी। जैसे friends fear while going to school, है ना, तो क्यों फ्रेंड्स को डर लग रहा था? पहली बात तो वो लेट था स्कूल के लिए, है ना, एम एम एल की डांट से डर रहा था, और तीसरा है कि उसने पार्टिसिपल्स पे लेसन भी प्रिपेयर नहीं किया था। उसके बाद वो क्या प्लान बनाता है, यहाँ से एक प्रश्न आ आता है। तो पहला है कि वो सोचता है कि मैं बंक कर लूँ क्लास को, है ना, एंजॉय करूँगा बर्ड्स की क्रिपिंग को, सोल्जर्स को ड्रिल करते हुए देखूँगा, लेकिन वो लास्ट में इस टेम्पटेशन को, इस लालच को ओवरकम करता है और पहली फुर्सत में स्कूल निकलता है। नाउ क्या सीन था टाउन हॉल पे? तो यार टाउन हॉल पे मतलब जहाँ पर वो बुलेटिन बोर्ड था, बहुत पिछले कुछ सालों से बुरी खबरें वहाँ पर आ रही थी क्योंकि फ्रांस युद्ध में हार रहा था और क्राउड वहाँ पर था। देन उसके बाद स्टूडेंट्स के अटेंशन के बारे में अगर प्रश्न आता है तो सभी लोग एकदम क्वाइटली काम कर रहे थे, पिन ड्रॉप साइलेंस था। और इवन मतलब होता है ना कि क्लास में मधुमक्खी आ गई, सारे बच्चे बच्ची शोर गुल्ला करने लग गए, हल्ला गुल्ला करने लग गए, तो वो भी नहीं हुआ। इवन बीटल्स है ना, छोटा छोटा कीड़ा अगर वो भी जा रहा है तो भी क्लास में कोई डिस्टर्ब नहीं हो रहा है, सब अपने काम से काम रख रहे हैं। नाउ एम एम एल क्या एड्रेस करते हैं स्टूडेंट को, यहाँ से प्रश्न आता है। तो पहली बात तो एम एल ने बोला पूरा अटेंशन मुझे चाहिए, Last Lesson है फ्रेंच का, जर्मन पढ़ाई जाएगी, और फ्रेंच को यहाँ इसी टाइम पे सॉरी फील होता है, है ना, पश्चाताप करना चाहता है वो, and deeply pained at the thought that mister M M L जाने वाले हैं। अब एम एम एल के क्या व्यू थे, तो पहली बात वो क्रिटिसाइज़ करते हैं पेरेंट्स को, खुद को और चिल्ड्रन को, ना, सभी को क्रिटिसाइज़ यहाँ पर करते हैं। देन एम एम एल अपना Last Lesson जब पढ़ाते हैं तो फ्रेंच लैंग्वेज को सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज बोलते हैं, ग्रामर लेसन देते हैं, राइटिंग लेसन देते हैं, और ऐसा लग रहा था कि सब कुछ एक बार में पढ़ाना चाहते हैं। मिस्टर एम एम एल के डेडिकेशन की अगर बात करें तो 40 साल की सर्विस हो चुकी थी, अभी तक कुछ ज़्यादा उनके पढ़ाने के अंदाज में बदला नहीं था, है ना। डेस्क बेंचेस ये सब पुरानी हो गई थी, जो ग्राउंड में ट्री लगाया था वो छोटे से बहुत बड़ा हो गया था, लेकिन अभी तक मिस्टर एम एम एल एजुकेशन के प्रति बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड थे। एम एम एल के करेज की बात करें, उनके साहस की बात करें तो वो Last Lesson को डिलीवर करते हैं, है ना, आंखों से आंसू आ जाते हैं, सब इमोशनल हो जाते हैं। एम एम एल के अगर पेट्रियोटिज्म की बात करें तो चर्च में जैसे ही बारह बजती है ट्रम्पेट्स बजने लग जाते हैं, एम एम एल ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं विवा ला फ्रांस और क्लास को डिसमिस कर देते हैं अपने जेस्चर से। देन विलेजर्स का अगर अपन ट्रिब्यूट देखें तो वो सबसे पहले तो पश्चाताप करना चाहते हैं ना, repentance for not coming to the school. Mister M M L की 40 साल की सर्विस के लिए ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं और as a mark of respect for the country वो क्लास की बैक बेंचेस पे बैठे हुए थे। देन यूजुअल सीन क्या होता था स्कूल में, हसल बसल रहती थी, ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ डेस्केस, है ना, डेस्क जो बेंचेस है बच्चे उसको आगे पीछे करते रहते थे। यूनिसन मतलब एक सुर में लेसन को रिपीट करना, और टीचर भी रूलर को बार बार स्ट्राइक करता था अपने ध्यान को केंद्रित करने के लिए ना, लोगों के ध्यान को अपने ऊपर ग्रैब करने के लिए।
Now school में क्या क्या चेंजेस नोटिस किए गए? सब कुछ साइलेंट था, एम एम एल अपनी ओकेजनल ड्रेस में थे, देन क्लासमेट्स ऑलरेडी अपनी प्लेसेस पर हो चुके थे, है ना। सरप्राइज हो गया वो क्लासरूम के देख के कि कितना क्वाइट है। एम एम एल बहुत काइंडली बिहेव कर रहे थे, सीरियस थे सब लोग और विलेज एल्डर्स पीछे बैठे थे। तो यहाँ से भी सब्जेक्टिव प्रश्न आ सकता है। अब कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपको बता देते हैं। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन पहला है कि what was Franz expected to be prepared for the school, तो फ्रेंड्स को पार्टिसिपेंट्स प्रिपेयर करना था। देन सेकंड प्रश्न है कि what did Franz notice that was unusual about the school that day. तो जनरली तो हसल बसल रहता है, कमोशन रहता है, रैपलिंग ऑफ रूलर रहता है, लेकिन उस दिन सब कुछ क्वाइट था। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है कि what had been put up on the bulletin board, तो इसका आंसर आपको पीपीटी में मिल जाएगा। लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो पहला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि क्या ये पॉसिबल है to carry pride in one's language too far, क्या हम हमारी लैंग्वेज पर बहुत ज़्यादा लंबे समय तक गर्व कर सकते हैं? एंड आप लिंग्विस्टिक चाउविनिज्म के बारे में क्या समझते हैं? ठीक है, तो चाउविनिज्म मतलब होता है लगाव, बहुत ज़्यादा लगाव या फिर प्यार, है ना, और लिंग्विस्टिक मतलब भाषा, तो भाषा के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार किसी भी इंडिविजुअल का। जैसे आपने इंडिया में भी देखा होगा, है ना, वेरियस जितने भी अपने स्टेट्स हैं वहाँ पर अलग अलग लैंग्वेजेस बोली जाती है और उनसे बहुत ज़्यादा प्यार भी किया जाता है, है ना। जैसे गुजरात में गुजराती, बंगाली, पंजाबी, ठीक है, तो अलग अलग प्रकार की लैंग्वेजेस भारत में बोली जाती है। तो उससे आप इसको कहीं ना कहीं रिलेट कर सकते हो कि हाँ बिल्कुल लिंग्विस्टिक चाउविनिज्म का मतलब होता है कि एक एग्रेसिव और अनरिजनेबल बिलीफ रखना अपने खुद की भाषा पे। और कई बार क्या हो जाता है, ये एक्सेसिव प्रेजुडिस का कारण हो जाता है, है ना। जैसे आपने कुछ समय पहले देखा होगा कि मुंबई के अंदर साउथ इंडिया से लोग आते थे तो मुंबई वाले लोग उनको मतलब मना करते थे कि यहाँ पर सिर्फ मराठी लोग ही जॉब करेंगे, है ना। तो कई बार ये प्रेजुडिस का रूप भी ले लेता है, एक भेदभाव भी वहाँ पर से देखने को मिलता है। देन इसके बाद ये जो लैंग्वेज के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार है, है ना, ये कहीं ना कहीं इसके पॉजिटिव्स भी हैं, नेगेटिव्स भी हैं, तो दोनों आपको यहाँ पर लिखना रहेगा। एंड इस प्रकार से आप इस क्वेश्चन को डील कर सकते हैं। देन इसके बाद कुछ एमसीक्यूज आपके लिए। ऑथर कौन है Last Lesson के, तो अल्फोंसो डाउडेट, ऑप्शन डी। कौन सी कंट्री से थे, फ्रांस से थे। देन स्टोरी किस चीज़ को हाईलाइट करती है, प्रोकेस्टिनेशन को हाईलाइट करती है। देन uh, किस चीज़ को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया गया था, टाइम और स्कूल, है ना, तो समय और स्कूल दोनों को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया गया था, ऑप्शन बी। देन क्या यहाँ पर Last Lesson सिंबलाइज करता है, तो लैंग्वेज और फ्रीडम का loss, option D. Then what does the Last Lesson signify, तो यहाँ पर से क्या हो गया था, चेंज इन लाइफ, लोगों की ज़िंदगी बदल गई थी, है ना, क्योंकि सरकार तो बदली थी, टीचर्स भी बदले थे, लैंग्वेज बदला था, है ना, और वो पहले आज़ाद थे अब गुलाम हो गए थे, तो टोटल मिला के उनकी लाइफ में चेंज हो गया था।
Then marching shoulder soldiers किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं? तो वो रिप्रेजेंट करते हैं डॉन ऑफ प्रूशिया ना। डॉन मतलब उदय, ना, जैसे सूर्य उदय होता है, तो उदय हुआ प्रूशिया का और अस्त हुआ या डिफीट हुई फ्रेंच पीपल की। Then from where orders have came, तो ऑर्डर्स आए थे बर्लिन से, है ना, ऑप्शन सी बर्लिन, या फिर अगर ऑप्शन में जर्मनी होता तो भी वो भी इसका आंसर हो जाता। किस इफेक्ट की बात की जा रही है? तो ट्रांजिशन की बात की जा रही है ना। इफेक्ट मतलब जैसे आपने देखा होगा वीडियो एडिटिंग के अंदर इफेक्ट्स हम डालते हैं, है ना, एक वीडियो और दो वीडियो दोनों के बीच में एक ट्रांजिशन डाला जाता है, तो ट्रांजिशन एक प्रकार का इफेक्ट, और इस चैप्टर के अंदर भी हमें ट्रांजिशन देखने को मिल रहा है, है ना, लैंग्वेज का ट्रांजिशन, गवर्नमेंट का ट्रांजिशन, फ्रीडम का transition. Hence option C is the right answer. France क्यों रिलेक्टेंट था स्कूल जाने के लिए? बिकॉज उसने पार्टिसिपल्स का लेसन्स प्रिपेयर नहीं किया था, तो option D is the right answer. CBSE में एक प्रश्न पूछा था कि ये जो कंक्लूडिंग स्टेटमेंट था विवला फ्रांस, ये क्या शो करता है? तो ये शो करता है कि मिस्टर एम हेमेल बहुत ज़्यादा ओवरवेलम हो चुके थे इमोशन से, है ना, ऑप्शन ए। देन एक प्रश्न यहाँ पर आया था 2021 में ही अभी कि comment on the significance of the villagers. तो विलेजर्स वाले प्रश्नों का आंसर आप ऐसे दे सकते हैं कि वो पहली बात तो है ना, ये मैंने आपको उसमें बताया था माइंड मैप में कि as a sign of repentance, है ना, तो वहाँ पर वो पश्चाताप के लिए आए थे, ट्रिब्यूट देना चाहते थे टीचर को उनकी 40 साल के सर्विस के लिए, और कंट्री को रिस्पेक्ट शो करने के लिए भी वो वहाँ पर बैठे हुए थे। पीवाईक्यू में है कि what had the narrator counted on to enter unnoticed, तो जनरली वो किस चीज़ पर भरोसा रखता था, है ना, क्लास में जाने के लिए, तो हसल बसल, कमोशन, इन सभी का वो सहारा लेता था। What a thunder clap these words were to me, है ना, तो क्या वर्ड्स थे जिसने उसको शॉक कर दिया था। तो जब मिस्टर एम एम एल ने बोला था कि ये The Last Lesson है और कल से मैं नहीं रहूँगा, तो इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा शॉक हुआ था। देन uh, क्या वो अनाउंसमेंट था जिसने जो मिस्टर एम एम एल ने बोला था एंड क्या उसका इम्पैक्ट हुआ फ्रांस पे, है ना। तो पिछला वाला क्वेश्चन टाइप ही है, तो अनाउंसमेंट है कि uh, फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट्स में अब जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी और कल से वो यहाँ पर नहीं आएंगे, मतलब कल से कोई और टीचर टेक ओवर कर लेगा। अब कुछ वीवीआईपी प्रश्न है ना, ये CBSE के क्वेश्चन बैंक में था, तो इसको आप पढ़िएगा पूरा पैसेज को। पहला प्रश्न है यहाँ पर कि what does narrator refer to with the poor man. Poor man से नरेटर क्या यहाँ पर बताना चाहते हैं? तो देखो यहाँ पर पुअर मैन का मतलब गरीब आदमी नहीं है, यहाँ पर पुअर मैन का मतलब एक सिंपैथी यहाँ पर उसके लिए की जा रही है ना, या फिर सॉरी फील किया जा रहा है मिस्टर एम एम एल के लिए। सो ऑप्शन सी के ही feel sorry for mister M M L कि ये उनका The Last Lesson है। देन एक मुहावरा आपको यहाँ पर बताना है विलेजर्स के अटेंडिंग पे, है ना, उन्होंने अटेंड किया था, तो यहाँ पर बेस्ट हो जाएगा option B, too little too late, है ना, मतलब बहुत कम एफर्ट विलेजर्स की तरफ से, वो भी बहुत लेट। अब क्या ही हो सकता है ना, अब तो ऑर्डर ही आ गया है।
देन उसके बाद कुछ एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस, तो यहाँ पर स्पीकर इन लाइंस का Franz, then mister M Hamel कौन थे, तो वो फ्रेंड्स के टीचर थे। Then why Franz was in great dread, क्यों उसको डर था, क्योंकि he had not prepared for the grammar lesson. And what did Franz think of a moment, so एक मोमेंट के लिए उसने क्या सोचा था कि मैं क्लास को बंक कर लेता हूँ, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, तो ये एक्सट्रैक्ट को भी आप इसको पढ़िएगा। यहाँ पर पूछा है कि कहाँ से एक्सट्रैक्ट लिया गया है, तो लिया गया है The Last Lesson से। टीचर कौन है यहाँ पर, मिस्टर एम हेमल है। क्या वो चीज़ें हैं जो कि they happened every day at the school, है ना, तो ग्रेट पसल नॉइस ये सब रहती थी। देन रैपिंग का मतलब क्या होता है, रैपिंग का मतलब होता है striking to attract the attention. Attention पाने के लिए टीचर उस लोहे के स्केल को बेंच पर पटकता है, तो ऑप्शन सी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम फ्लेमिंगो के चैप्टर द Lost Spring को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही कमाल धमाल के क्वेश्चन को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन हंड्रेड को और बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस के अनुसार हम यहाँ पर चल रहे हैं। Chapter second of the Flamingo Lost Spring को हमें यहाँ पर पढ़ना है। ये चैप्टर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम राइटर के बारे में देख लेते हैं जिनका नाम है अनीस जंग। और भाई साहब ये इतनी बेकार कहानियाँ लिखती हैं कि इनकी बहुत सारे लोगों के साथ जंग हो जाती है, है ना। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो अनीस जंग इन्होंने Lost Spring नामक चैप्टर को लिखा है जिसके अंदर दयनीय कंडीशन दर्शाई जाती है पुअर चिल्ड्रन की, है ना। पिटेबल मतलब होता है दयनीय कंडीशन के बारे में बताया जाता है, जिनको यार फोर्स किया जाता है to live in the slums and बहुत ज़्यादा यार इनको हार्ड वर्क करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा डर्टी कंडीशंस में इनको अपनी लाइफ को व्यतीत करना होता है। पहले पार्ट में हम इस स्टोरी के रैग पिकर्स के बारे में पढ़ेंगे और हम पढ़ेंगे कि कैसे उन्होंने बांग्लादेश से माइग्रेशन किया दिल्ली के सीमापुरी इलाके में। और दूसरे पार्ट के अंदर हम बैंगल मेकर्स के स्ट्रगल के बारे में पढ़ेंगे जो कि टाउन ऑफ फिरोज़ाबाद में रहते हैं। तो सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट शब्दों को देख लेते हैं जिनको आप अपनी परीक्षा में यूज़ कर सकते हो एज ए कीवर्ड। तो सबसे पहला शब्द है मटर। मटर मतलब होता है लो वॉइस में स्पीक करना, है ना। जैसे आपने देखा हो जब क्लास चलती रहती है तो दो दोस्त अगर बात करना चाहेंगे तो उनको मरमर करना पड़ेगा या मटर करना पड़ेगा, है ना। तो बिल्कुल लो स्पी लो वॉइस में स्पीक करना। ग्लिबली, ग्लिबली का मतलब होता है कि स्पीक और spoken in a confident way but without careful thought और ऑनेस्टी, है ना। तो इसका मतलब होता है कि बोल तो आपने दिया किसी चीज़ को एकदम कॉन्फिडेंटली, लेकिन उसके पीछे कोई सच्चाई नहीं है, कोई सत्य नहीं है।
हॉलो, हॉलो मतलब होता है मीनिंगलेस। एम्ब्रेसमेंट मतलब होता है फीलिंग अशेम्ड, है ना, शर्मिंदा होना। अबाउंड मतलब होता है एग्जिस्ट इन लार्ज नंबर, बहुत मात्रा में, बड़ी मात्रा में एग्जिस्ट करना। ब्लीक मतलब होता है एम्प्टी। Then बेयरफुट मतलब होता है जो चप्पल ना पहने। शफल, शफल मतलब होता है एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करना, जैसे ताश के पत्तों को शफल किया जाता है। एक्सक्यूज़ करना मतलब to a reason to justify a fault, है ना, जनरली बोलते हैं ना प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी, मुझे माफ़ कर दो। Then perpetual state of poverty, perpetual मतलब नेवर एंडिंग, तो एक नेवर एंडिंग स्टेट ऑफ गरीबी। Then डिसोलेशन, इसका मतलब होता है state of being empty. Panting, panting मतलब होता है हाफना, जब हम दौड़ते हैं, दौड़ के कहीं से आते हैं तो हम हाफ जाते हैं ना, हाफते हैं, तो उसको बोलते हैं हम पेंटिंग। एक्विंटेंस मतलब होता है क्लोज कॉन्टैक्ट, है ना, जैसे आपके मोहल्ले के लोग। पेरिफेरी मतलब होता है आउटर एरिया, ठीक है, जैसे किसी भी, जैसे ये माइक है तो ये माइक का अगर आउटर एरिया होगा तो उसको मैं पेरिफेरी बोलूँगा। मेटामॉर्फिकली मतलब सिम्बॉलिकली, सांकेतिक तौर पर। स्क्वाटर मतलब होता है झुग्गी झोपड़ी, जैसे आपको यहाँ पर दिख रही है इमेज में। वाइल्डरनेस मतलब होता है वेस्टलैंड, है ना, एक ऐसी भूमि, एक ऐसी ज़मीन जो कि कुछ काम की नहीं है। टारपोलिन मतलब heavy duty water proof cloth, है ना, तो वाटर प्रूफ <laughs> जेठालाल बोलता है ना, तो यहाँ पर वाटर प्रूफ क्लॉथ, तो उसको बोलते हैं टारपोलिन। जनरली जो स्लम एरिया रहता है उसमें छत जो रहती है वो टारपोलिन की बनाई जाती है। तो सबसे पहला वाला जो पार्ट है उसको हम देखते हैं, sometimes I find rupee in the garbage. तो साहिब जो कि एक रैक पिकर है और हर मॉर्निंग वो क्या करता है, मोहल्ले में निकल जाता है और रैक पिकिंग करता है अपने फ्रेंड्स के साथ। स्क्राउंजिंग फॉर गोल्ड, है ना, स्क्राउंजिंग मतलब खुरेतना, है ना, या सर्च करना, किस चीज़ की तलाश में है वो, सोने की तलाश में। और यहाँ पर सोना क्या है, सोना मतलब होता है गार्बेज, ठीक है, क्योंकि जो गरीब लोग हैं उनके लिए तो ये गार्बेज ही सोना है। ये जो गार्बेज है इसकी मदद से ही तो ये फिर पैसे कमा पाएंगे, है ना, तो इसलिए यहाँ पर इसको गोल्ड बोल दिया गया है। तो यहाँ पर एक अलंकार भी यूज़ हो रहा है, एक पोएटिक डिवाइस यूज़ हो रहा है जिसको हम बोलते हैं हाइपरबोले, है ना। इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, हाइपर बोले, बढ़ चढ़कर बोले, बम बम बोले, है ना। तो मैंने तो ऐसे याद रख रखा है कि जब हम कुछ बहुत बढ़ चढ़कर बोल देते हैं ना, जैसे गार्बेज को सोने से कंपेयर करना, तो ये तो बहुत बढ़ चढ़कर आप बोल रहे हो, तो ये हो जाता है हाइपर बोले। Then उसके बाद गार्बेज डंप्स की ये तलाश में रहते हैं, है ना। Then साहेब और उसकी फैमिली बांग्लादेश से माइग्रेट करके आई है, तो वो जो भी लोग माइग्रेट करके आते हैं उनको हम रेफ्यूजी बोलते हैं ना, शरणार्थी। तो बांग्लादेश से ये लोग भाग के आए हैं और वहाँ से ये लोग इसलिए भाग के आए हैं क्योंकि एक टाइम पे, है ना, स्ट्रॉम वहाँ पे आ गया था। तो स्ट्रॉम मतलब क्या होता है, तूफान आ गया था जिसने इनके फील्ड, होम और सारी चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर दिया था और बिल्कुल गरीबी की अवस्था में आ गए थे। तो फिर काम के तलाश में दिल्ली आते हैं और दिल्ली के पेरिफेरी में, है ना, पेरिफेरी मतलब आउटर एरिया, सीमापुरी, वहाँ पर ये लोग रहते हैं for a better life. Now author Sahib से पूछती है, है ना, ऑथर मतलब अपनी अनीस जंग मैडम, तो वो साहिब से पूछती है कि आ, तुम यार रैक पिकिंग क्यों करते हो, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते? तो साहिब बोलता है कि मैडम हमारे पास में कोई स्कूल ही नहीं है, होता तो चला जाता। तो ऑथोरिटी will one ही को, है ना, वो बोलता है कि अगर अधिकारियों ने बना दिया स्कूल तो चले जाएंगे मैडम। तो ऑथर जोकिंगली बोल देती है मज़े मज़े में, है ना, कि अगर मैं ओपन कर दूंगी तो आ जाओगे स्कूल में? तो साहेब बोलता है जी ज़रूर मैडम आएंगे। फिर कुछ दिन बाद जब साहेब मैडम से मिलता है, ऑथर से मिलता है, उससे पूछता है मैडम खुल गया आपका स्कूल? तो फिर जो हमारी ऑथर है तब तो मज़े मज़े में बोल दिया था उनने ना, ग्लिबली अपनों ने पढ़ा था कि बोल तो देना कॉन्फिडेंटली लेकिन उसके पीछे कोई ऑनेस्टी ना होना, तो बोल तो दिया मज़े मज़े में, लेकिन अब उसको शर्मिंदा होना पड़ रहा था एज है ना। और वो बोलती है फिर कि यार इस तरह के प्रोमिसेस तो इन गरीब लोगों के साथ कई किए जाते हैं और आ, आ, हर कॉर्नर में इस तरह के प्रोमिसेस होते हैं, है ना, जिनको कोई फुलफिल नहीं करता। अब साहिब आलम, है ना, इसका पूरा नाम साहिब आलम था और इसका मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. तो after some months of knowing him, है ना, तो राइटर अब सिंस रोज ही वो कॉलोनी में आता था तो राइटर की पहचान हो जाती है। वो उससे पूछती है बेटा पूरा नाम क्या है? वो बोलता है मैडम साहिब आलम है। तो इसका मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, है ना। ये भी यहाँ पर एक आयरॉनी बताई गई है कि कैसे नाम अलग और काम अलग। Now she feels that Sahib would not believe it as he contrary to what his name represent, है ना, कि अगर इसको पता लग जाएगा कि इसके नाम का मतलब है पूरे विश्व का, पूरे यूनिवर्स का लॉर्ड, है ना, शहंशाह, तो भाई साहब ये तो मतलब है ना चेक करना आ जाए इसको, तो बिल्कुल इसको बिलीव ही नहीं होगा कि आ, नाम ऐसा और काम क्या होता है कि to roam around in the street along with a bunch of barefoot boys, है ना, ये उसका काम है ना। One day the author curiously ask one of the boy about why he does not wear chappal, है ना। तो उससे पूछ लेती है मैडम कि यार आप चप्पल क्यों नहीं पहनते हो, ये तो पहन सकते हो। तो बॉय आंसर करता है कि यार मेरी मम्मी ने मुझे चप्पल उतार के नहीं दी, चप्पल है मेरे पास लेकिन मम्मी ने उसको शेल्फ के ऊपर रख रखी है, अलमीरा के ऊपर रख रखी है, है ना। तो हम यहाँ पर से सोच सकते हैं कि चप्पल पहनना भी इन लोगों के लिए लग्जरी है, मतलब अगर कहीं शादी ब्याह में जाएंगे तब चप्पल पहनना, वरना चप्पल मत पहनना। Now author had seen many children walking barefoot, बहुत से लोगों को ऑथर ने देखा इस प्रकार से बेयरफुट चलते हुए, and found that they explain it as a tradition, है ना। तो बहुत से बच्चे तो इसको as a tradition, as a, है ना, कि ये तो हमारा कल्चर ही ऐसा है, and not lack of money. तो कभी कभार जो पोएट है उसको आश्चर्य भी होता है कि क्या कहीं ये एक एक्सक्यूज़ तो नहीं है अपनी पावर्टी को हाइड करने का, है ना, कि बच्चे बोल रहे हैं कि मैडम ये तो हमारा ट्रेडिशन है, है ना। तो हो सकता है कि यार बीइंग मॉडेस्ट वो बच्चे अपनी गरीबी को वहाँ पर छुपा रहे हों। नाउ तभी एक स्टोरी ऑफ प्रीस्ट बॉय भी सुनाई जाती है, है ना। तो ये जो कंडीशन है साहेब की और उसके फ्रेंड की, ऑथर को एक स्टोरी की याद दिला देती है, जहाँ पर एक पंडित जी रहते हैं, उन पंडित जी का बेटा रोज़ भगवान से प्रार्थना करता है कि भगवान मुझे प्लीज़ आप शूज़ दिला देना। Now many years later the boy of the priest residing in the temple, उसके पास एक शूज़ हमें देखने को मिलता है। तो now many young boys like the son of the priest wore shoes but rag pickers boys still remain shoeless. ठीक है, तो यहाँ पर बताया जाता है कि उस टाइम के बाद बहुत सारे पंडितों के बच्चों ने यहाँ पर शूज़ पहनना स्टार्ट कर दिए, सब हो गया है ना, मतलब लेकिन अभी तक ये जो साहेब जैसे बच्चे हैं इनकी भगवान ने जो डिमांड है वो पूरी नहीं करी है, इनको अभी तक शूज़ नहीं मिले हैं। फिर ऑथर सीमापुरी इलाके में विज़िट करती है और वहाँ पर बहुत सारे रैक पिकर्स रहते थे। सीमापुरी एक इलाका है ना जो कि पेरिफेरी ऑफ दिल्ली पे है, आउटसाइड ऑफ द दिल्ली है, और यहाँ पर दस हज़ार से भी ज़्यादा शूलेस रैक पिकर्स रहा करते थे, साहिब के जैसे, है ना। और जब इंडिया बांग्लादेश, इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था 1971, जब बांग्लादेश को अलग कर दिया गया था, तो उस टाइम पे ये लोग वहाँ से भाग के दिल्ली में आ गए थे एक बेटर फ्यूचर की तलाश में। नाउ हाउएवर वो यहाँ पर भी बहुत ही गरीब कंडीशन में रहते हैं। उनके जो झोपड़ियाँ हैं, है ना, वो भी यहाँ पर टिन और टारपोलिन की बनी हुई है और यहाँ पर कोई भी पानी की ड्रेनेज की, है ना, ड्रेनेज मतलब नालों की फैसिलिटी नहीं है। यहाँ पर ये पिछले तीस सालों से रह रहे हैं बिना किसी आइडेंटिटी के, है ना, लेकिन इनको राशन कार्ड दे रखा है और इनके पास इलेक्शन आईडी भी है ताकि ये वोट दे सकें। अब जो चिल्ड्रन हैं they are brought up as the partner in survival, है ना, तो बच्चों को भी यार अब इसीलिए ये गरीबी के कारण ही स्कूल में और कहीं नहीं भेज पाते, और ये जो बच्चे हैं ये भी पार्टनर कर लेते हैं अपने माता पिता को सर्वाइवल में। और Seemapuri where survival means rag picking, तो सीमापुरी वो इलाका है जहाँ पर जीवन जीना, इसका मतलब है कि आपको रैग पिकिंग करनी पड़ेगी, आपको सड़कों से कचरा उठाना पड़ेगा, कचरा बीनना पड़ेगा। अब गार्बेज का डिफरेंट मीनिंग है डिफरेंट लोगों के लिए। जैसे रैग पिकर्स ने पहली बात तो जो रैग पिकिंग है इसको एक आर्ट बना लिया था, एंड क्योंकि अब यही एकमात्र ज़रिया था इनकी इनकम का। चिल्ड्रन के लिए एक सोर्स ऑफ वंडर था, है ना, क्योंकि कई बार साहिब भी बताता है अनीस जंग को कि कभी हमें दस रुपये का नोट मिल जाता है, कभी चांदी का सिक्का मिल जाता है, तो ये चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा एक्साइट करती है कि यार चलो आज रैग पिकिंग करते हैं ना, क्या पता कुछ अच्छा मिल जाए। तो ये है। लेकिन जो every children in Firozabad employed in this industry, ठीक है, तो ये तो नेक्स्ट वाले का आ गया। आ, तो यहाँ पर यही है कि जो साहेब है या जो बच्चे हैं उनके लिए तो जो गार्बेज है वो सोर्स ऑफ वंडर है, लेकिन उनके माता पिता के लिए ये एक मीन्स ऑफ सर्वाइवल है, ठीक है। तो माता पिता के लिए तो बिल्कुल जीवन जीने का एक ज़रिया है।
Now Sahib no longer his own master. तो एक मॉर्निंग की बात है जब साहिब के हाथ में एक मिल्क का कैनिस्टर था ना, स्टील कैनिस्टर था, और वो मिल्क बूथ से जा रहा था। मिल्क बूथ मतलब वही चाय की थड़ी, और उसके पास इस तरह की चाय की केटली थी। तो ऑथर को चुल मचती कि क्या हुआ भाई साहब, है ना, उसके पास जाती है और उसके पास जाके पूछती बेटा ये क्या है, तो बोलता है कि मैडम मेरी जॉब लग गई है और आठ सौ रुपये महीना मुझे मिलता है एंड दोनों टाइम का खाना भी मुझे मिल जाता है। लेकिन अब ऑथर देख पा रही थी साहिब को कि वो ये सारी बातें बता रहा था एकदम दुखी होके, इतना खुश नहीं था। तो उसका जो केयर फ्री लुक था वो अब गुम चुका था, है ना। और ऐसा इसलिए था क्योंकि यार steel canister seems heavier to the than the plastic bag. ये ऐसा इसलिए बोला गया क्योंकि अब यहाँ पर तो क्या है, किसी का गुलाम हो गया है ना, छोटू चाय लाना तो छोटू वो गुलाम हो चुका है। लेकिन पहले भाई खुद की मर्ज़ी का मालिक था, जब जाए जब मर्जी बैग ताना और अपनी रैक पिकिंग पर निकल गए। यहाँ पर एक और किस्सा है, इसी के पहले होता है जब साहिब एक सुबह एक टेनिस कोर्ट के बाहर खड़ा हुआ रहता है ना, दो रईस बच्चे टेनिस खेल रहे होते हैं और साहिब ने एक फटे जूते पहन रखे होते हैं। तो अनीस जंग तभी वहाँ से पास करती है, तो वो उसको देखती है कि अच्छा बेटा ये फटे जूते, तो बोलता है कि मैडम इन दोनों में से किसी एक साहब ने मुझे दिए हैं और ये तो मेरा सपना था। तो यहाँ पर से ये भी बताया जाता है कि कैसे आ, किसी की उतरन है ना, किसी की मतलब डिस्कार्डेड चीज़ इनका सपना है। तो यहाँ से भी इनकी गरीबी का हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। देन सेकंड यहाँ पर अपना पार्ट है इसका I want to drive a car, जिसमें हम स्टोरी पढ़ेंगे मुकेश की, जो कि एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। वो सिटी ऑफ फिरोज़ाबाद में रहता है, है ना, और ये सिटी फेमस है बैंगल्स के लिए, चूड़ियाँ बनाने के लिए। और फिरोज़ाबाद में ऑलमोस्ट हर एक घर में, है ना, आपको बैंगल मेकिंग फैमिली मिल जाएगी जो कि बैंगल मेकिंग करती हो। और पिछली जनरेशन से ये काम चला आ रहा है ना, दादा परदादा सब लोग इसी काम में लगे हुए थे। हर चिल्ड्रन जो भी फ़िरोज़ाबाद में वो भाई साहब इसी इंडस्ट्री में एम्प्लॉयड है। एंड बच्चों को तो पता भी नहीं है कि यहाँ पर काम करना इलीगल है, लेकिन फिर भी भाई साहब काम चले जा रहा है। एकदम बहुत ही गर्म फर्नेसेस के अंदर ये लोग, है ना, भट्टियों में ये लोग काम करते हैं और बहुत ही छोटे छोटे कमरे रहते हैं जिनको डिंजी सेल्स यहाँ पर बोला गया है, जिसमें कोई हवा का काम नहीं है, लाइट का काम नहीं है। दिन रात ये बच्चे बस इसी फैक्ट्रीज़ में काम करते रहते हैं और कई बार तो इनकी आंखों की रोशनी भी चली जाती है। मुकेश ऑथर को अपने घर पर ले जाता है, है ना, तो बिल्कुल पतली पतली गलियों से यहाँ पर उनके घर का रास्ता था, है ना, मुकेश के घर का, और आसपास बिल्कुल गार्बेज ही गार्बेज पड़ा हुआ था। जब मुकेश का घर वहाँ पर देखते हैं तो मुकेश के घर में अंदर ही गाय भैंस भी बंधी हुई थी, है ना, और ह्यूमंस और एनिमल्स दोनों साथ साथ को एग्जिस्ट कर रहे थे एक ही जगह पर। तो मुकेश का जो घर था वो आधी बनी हुई टपरी थी, है ना, एंड जिसमें एक पार्ट था पूरा ग्रास से बना हुआ, डेड ग्रास से, एंड उसके अंदर एक फ्रेल वुमेन, है ना, बहुत ही पतली सी नाजुक सी लड़की वहाँ पर कुकिंग कर रही थी एंड वो इवनिंग का खाना बना रही थी अपनी फैमिली का। तो पूछती है मैडम अनीस जंग कि ये कौन है, तो मुकेश बोलता है ये मेरे बड़े भैया की वाइफ है, मतलब मेरी भाभी हैं। नाउ मुकेश के father has toiled hard his life, है ना, पूरे जीवन भर उन्होंने मेहनत की है, कठिन परिश्रम किया है, पहले as a tailor then as a bangle maker. Still वो अपने घर को अभी तक रेनोवेट नहीं करवा पाए हैं। एंड uh, uh, है ना, house and send his two sons to school, और नहीं अपने बच्चों को प्रॉपर शिक्षा दिलवा पाए हैं। All he could manage was to teach them the art of bangle making, है ना, क्या बस वो कर पाए हैं, उन बच्चों को उन्होंने कैसे चूड़ियाँ बनाई जाती है बस वो सिखा दिया था। मुकेश की जो ग्रैंड मदर है वो फिर उनसे बात होती है जब अनीस जंग मैडम की, तो बोलती है कि मैडम ये तो कर्मा है हमारा, यही हमारी किस्मत है, यही हमारी डेस्टिनी है, ये तो एक गॉड गिनेश लाइनेज है, है ना, मतलब भगवान का दिया हुआ ये लाइन है एंड uh, इससे हम नहीं भाग सकते। वो इन्फॉर्म करती है that the industry does not pay them well even to eat, है ना, कि यार ये चूड़ियों के काम में वैसे कुछ ज़्यादा फ़ायदा होता नहीं, इतना भी फ़ायदा नहीं होता कि हम दोनों टाइम का प्रॉपरली खाना खा पाएँ। Now seeing and uh, seeing and hearing the laments, uh, the laments, the author wonders if the Mukesh father has achieved what many have failed to achieve in their lifetime, कि उनके एटलीस्ट सर पे छत तो है, है ना। तो ये सारी व्यथाएं सुनने के बाद ऑथर को ऐसा लगता है कि यार मुकेश के पापा ने तो बहुत तरक्की कर ली है, इन द सेंस कि उनके पास एटलीस्ट छत है, है ना, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ फैमिलीज़ के पास तो ये छत भी नहीं है proper. Then every household Firozabad बिल्कुल पावर्टी में लोग रहते हैं, गरीबी में लोग रहते हैं, अभी तक कुछ ज़्यादा बदला नहीं है, है ना। Years of hardship have killed all their hopes, और इतने ज़्यादा अत्याचार उनके ऊपर हुए हैं आज तक कि जितनी भी उनकी आशाएं थीं, जितने भी उनके सपने थे, वो सभी कुचले जा चुके हैं। Now author कुछ ग्रुप ऑफ यंग मैन से पूछती हैं कि आप क्यों नहीं एक संगठन की तरह इकट्ठे हो जाते हो, सब मिल के क्यों नहीं रहते हो, एकता में शक्ति रहती है ना। माचिस की कहानी दिखाती है, एक माचिस को तोड़ देते हैं, ग्यारह माचिस को आप नहीं तोड़ पाओगे एक साथ, तो एक आप सब मिलजुल के क्यों नहीं रहते हो, सब मिल के आवाज़ क्यों नहीं उठाते हो। तो इस पर यहाँ पर वो लड़के बोलते हैं कि अगर हम ऑर्गेनाइज हो भी जाएंगे तो भी हमें जेल भेज दिया जाएगा, है ना, कोई भी इलीगल हमारे ऊपर चार्जेस लगा दिए जाएंगे, हमें पीटा जाएगा, और ये सारा काम पुलिसमैन, ब्यूरोक्रेट्स, ये सब लोग मिलकर करते हैं। तो यहाँ पर ऑथर देखता है, देखती है कि दो विश्व हैं, है ना, दो वर्ड्स हैं फिरोज़ाबाद के अंदर, एक तो इन गरीब और एक्सप्लॉइटेड लोगों का और दूसरा साहूकार का, मिडिल मैन का, पॉलिटिशियन का, है ना, लॉ मेकर्स, पुलिसमैन, ब्यूरोक्रेट्स, जो कि ब्यूरोक्रेट्स मतलब नौकरशाही, I S, I P S, तो ये लोग का और एक इन गरीब लोगों का। एंड uh, ये जो नौकरशाह हैं, ब्यूरोक्रेट्स, पुलिसमैन, साहूकार हैं, ये सब एक विशियस साइकिल ऑफ पॉवर्टी में इनको फंसा के रखते हैं, है ना। विशियस मतलब नेवर एंडिंग साइकिल। एंड uh, इस प्रकार का उन्होंने बर्डन क्रिएट कर दिया इन चाइल्ड के ऊपर कि बिल्कुल अब इनके पास और ज़्यादा ऑप्शंस रहे नहीं हैं। And to do something else would mean to dare which is not a part of growing up, है ना। तो इनको बचपन से कभी ऐसा सिखाया नहीं है कि आपको आवाज़ उठानी है, और इसीलिए सब लोग बस एक ही एक काम किए जाते हैं। लेकिन एमिट्स है ना, इन सभी के बीचों मतलब बीचों बीच भी एक यहाँ पर ऑथर है, मतलब ऑथर बताती है कि मुकेश है जो कि अलग सोचता है और उसके मन में आशाएं हैं, सपने हैं, वो चाहता है कि वो एक मोटर मैकेनिक बने और है ना, still his eye is willing to dare. Now she know it will be difficult for him, but Mukesh determined लगता है, वो साहसी लगता है और उसके अंदर वो जो सपना है वो अभी तक जागृत है कि वो मोटर मैकेनिक बनेगा। तो इस प्रकार से चैप्टर खत्म होता है, है ना। अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि मुकेश और साहिब में आपको क्या अंतर दिखता है, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो अब हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था कि what does the writer mean when she says Sahib is no longer his own master. तो यहाँ पर वो क्या कहना चाहती है? तो यार देखो, सिंस साहिब अब टी स्टॉल पर काम करता है और उसको अब अपने मालिक की बात माननी पड़ेगी, है ना। अब जो केटली थी वो उसकी खुद की नहीं थी, जैसे पहले बैग तो उसका खुद का था, तो अब kettle belongs to his own master and now he has to follow the order of the master. So इसलिए यहाँ पर पोएट मतलब हमारी ऑथर बोलती है कि Sahib is no longer his own master. Next प्रश्न है अपनी स्क्रीन पर कि what does the title Lost Spring convey. तो Lost Spring टाइटल क्या आपको बताता है? तो देखो यार, स्प्रिंग जो रहती है वो सबसे सुहाना मौसम रहता है पूरे साल भर में, और ऐसे जो चाइल्डहुड रहता है वो भी सबसे गोल्डन डेज रहते हैं। तो ये जो बच्चे हैं फिरोज़ाबाद के और सीमापुरी के, इनका ये जो बचपन है ये कहीं ना कहीं खो रहा है, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर जो राइटर है उसने इस चैप्टर का नाम Lost Springs रखा है, है ना, कि स्प्रिंग बेस्ट पार्ट और किसी भी इंसान की ज़िंदगी का बेस्ट पार्ट चाइल्डहुड, तो इन दोनों को कंपेयर किया गया है। Then why could the bangle makers not organise themselves into a cooperative. क्यों अपने आप को कोऑपरेटिव नहीं बना पा रहे हैं, है ना? क्योंकि पहली बात तो एक जाल में फंसे हुए हैं, विशियस वेब में, जो कि साहूकार, मनी लेंडर्स इन सब ने कर रखा है। और बाई चांस अगर ये इसे निकलने की कोशिश भी करते हैं तो इनको जेल में बंद कर दिया जाएगा, इनके ऊपर इलीगल चार्जेस लगाए जाएंगे, है ना, और इनको वापस से उस विशियस साइकिल ऑफ पॉवर्टी में धकेल दिया जाएगा। <clears throat> एक्सपेक्टेड क्वेश्चन अगर हम देखें तो प्रश्न है कि what does writer mean when she says Sahib is no longer his own master, तो इसको हमने देख लिया था। Is it possible for Mukesh to realise his dream, justify, है ना। तो बिल्कुल यार, मुकेश डिटर्मिन्ड है और वो अपने ड्रीम्स को रियलाइज कर सकता है। मेंशन करना है दो प्रॉब्लम जो कि बैंगल सेलर्स फेस करते थे। पहली बात तो उनको डिंजी सेल में काम करना पड़ता था, और दूसरा कि वहाँ पर न लाइट होती थी न एयर होती थी, और इतनी ज़्यादा गर्म टेम्परेचर में वो काम करते थे कि कई बार उनकी आंखों की रोशनी भी चली जाया करती थी। Then next कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन है आपके लिए, इसको आप आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि how is Mukesh attitude towards the life different from that of his family, है ना। तो इसका आप आंसर देना कमेंट बॉक्स में। लॉन्ग आंसर प्रश्न अगर हम देखें तो bangle makers Firozabad make beautiful bangles and make everyone happy, but वो खुद लीव करते हैं एंड डाई इन स्क्वेलर, तो इसको एलेबरेट करना है अपने को।
तो बिल्कुल यार सही स्टेटमेंट है। एंड एलोबरेट मतलब इस स्टेटमेंट को आपको थोड़ा और बताना है अच्छे से अकॉर्डिंग टू द चैप्टर. तो इस स्टोरी के अंदर हमें बेंगल मेकर्स ऑफ फिरोजाबाद के बारे में बताया गया है, उनके कंसर्न्स के बारे में बताया गया है, उनको जो डिफ़िकल्टीज फेस करनी होती है उसके बारे में यहाँ पर हमें बताया गया है। वर्किंग कंडीशन जो रहती है बहुत ज़्यादा मिजरेबल एंड पैथेटिक रहती है एंड इस कारण कई बार उनकी आईसाइट भी ख़राब हो जाती है। जो फिरोज़ाबाद के स्टिंकिंग लेंस है वो भी चौक्ड है गार्बेजेस से, एनिमल्स वहाँ पर घूमते रहते हैं, कोई डेवलपमेंट का साइन नहीं है, है ना। और इतनी ज़्यादा उनके ऊपर यातनाएं की गई हैं, माइंड लंबरिंग टॉयल्स हुए हैं कि उनसे उनकी जितनी भी होप्स एंड ड्रीम्स हैं वो सब किल हो चुके हैं। एंड वो एक परपेचुअल स्टेट ऑफ पावर्टी आप बोल सकते हो, विशियस साइकिल ऑफ पावर्टी में फंस चुके हैं। For children it is wrapped in wonder, for elders it is means of survival. What kind of life do the rag pickers of Seemapuri lead? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लीजिएगा, लॉन्ग आंसर, और ये आपको इस पीपीटी में तो मिल ही जाएगा। कुछ एमसीक्यूज आपके लिए, ऑथर कौन है Lost Spring के, तो अनीस जंग, ऑप्शन डी। देन इसको लिया गया एग्जर्प्ट, एग्जर्प्ट मतलब छोटा सा टुकड़ा, तो ये लिया गया Lost Spring stories of stolen childhood से। Then what does the author analyse in the story, क्या एनालाइज करता है वो, पुअर चिल्ड्रन और उन पर हो रहे एक्सप्लॉयटेशन को। देन सेंट्रल थीम क्या है, तो पिटेबल पुअर चिल्ड्रन एंड उनकी लॉस्ट चाइल्डहुड, ऑप्शन ए। क्या फोर्स करता है children to live the life of exploitation, तो ये है extreme poverty. According to author garbage क्या था पेरेंट्स के लिए, तो पेरेंट्स ये मीन्स ऑफ सर्वाइवल था। बच्चों के लिए तो क्या था, तो it was a wonder, option D. Then Saheb क्या है, तो साहिब एक रैग पिकर है, ऑप्शन सी। देन साहिब किस चीज़ को ढूंढ रहा है, गोल्ड को ढूंढ रहा है। देन क्या साहिब वर्क हैप्पी है वर्किंग एट टी स्टॉल, तो no, he is earning but freedom नहीं, ऑप्शन डी।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको flamingo के चैप्टर Deep Water के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है।
तो आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन 100 को, लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर चल रहे हैं एंड Deep Water चैप्टर को हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले इसके ऑथर से मिल लेते हैं। तो इस चैप्टर को लिखा गया है विलियम डगलस के द्वारा, जो कि एक बहुत ही फेमस लीडिंग एडवोकेट थे इंडिविजुअल राइट्स के, मतलब एक इंडिविजुअल के अधिकार को ये बिल्कुल कोर्ट में पेश करते थे। देन ये एक जज थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूएसए के और one of the longest serving justice in the history of the court भी ये रहे हैं। तो मतलब बहुत ही फेमस और एकेडमिक साउंड बैकग्राउंड से अपने विलियम डगलस आते हैं। देन इन्होंने एक बहुत ही फेमस किताब लिखी है ऑफ मैन एंड माउंटेन, और उसी के अंदर से एक छोटा सा चैप्टर यहाँ पर निकाला गया है जिसका नाम है Deep Water. तो कुछ इंपॉर्टेंट शब्द देख लेते हैं जिसको आप अपनी परीक्षा में यूज़ कर सकते हैं एज ए कीवर्ड। पहला है Y M C A. Y M C A की फुल फॉर्म होती है यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, ठीक है। तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है।
Then Yakima एक जगह का नाम है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, और इसी के नाम से एक नदी भी है जिसका नाम है याकिमा रिवर। ट्रेचेरियस का मतलब होता है डेंजरस। टॉस का मतलब होता है किसी को फेंक देना, जैसे इस चैप्टर के अंदर एक बिग बुली बॉय अपने डगलस भाई साहब को पुल में फेंक देगा। विट्स मतलब होता है इंटेलिजेंस। देन इसके बाद एवर्जन, एवर्जन मतलब होता है एक स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, है ना, या फिर आप बोल सकते हो फियर। सर्फ करना मतलब वही सर्फिंग जो करते हैं वेव के ऊपर। नॉक मी डाउन मतलब किसी को फेंक देना। रिवाइव, है ना, आपने पबजी में सुना होगा रिवाइव वर्ड, तो रिवाइव मतलब होता है ब्रॉक ब्रॉड बैक, है ना, वापस से उसको ले आना। एपिंग, एपिंग मतलब होता है कॉपिंग, है ना, एप मतलब होता है बंदर, और बंदर क्या करते हैं, नकल। देन इसके बाद टू फील एट ईज मतलब किसी को एकदम कंफर्टेबल फील करवाना। ब्रूजियर, ब्रूजियर का मतलब होता है वैसे भी एकदम टफ और एग्रेसिव पर्सन। स्पेसिमेन इसका मतलब होता है एग्जाम्पल। स्किनी मतलब बहुत ही दुबला पतला व्यक्ति। डग्ड करना मतलब किसी को पुश कर देना। अब देख लेते हैं इस चैप्टर की समरी, फिर मैं आपको इसका माइंड मैप भी बता दूंगा जो कि आपके बहुत काम में आएगा। तो मैंने पॉइंट वाइज थोड़ा इसको बताया है ताकि आप एग्जाम में आंसर आसानी से लिख सकें, है ना, क्योंकि भाई साहब अगर रीडिंग ही मारनी हो तो, तो आप डायरेक्ट किताब से भी मार ही सकते हो। So narrator developed an aversion to water at young age. अब सीधा यहाँ से क्वेश्चन भी आ सकता है कि how narrator developed an aversion. Aversion मतलब मैंने आपको भी अभी बताया फियर। तो जो नरेटर था अपना डगलस, वो एक हॉरिफिक इंसिडेंट्स को रिकॉल करता है जो कि उसके साथ हुआ था जब वो 10 या 11 साल का था। वो डिसाइड करता है कि भाई मैं स्विमिंग सीखूंगा, कहाँ पर, वाई एम सी ए पूल में। वाई एम सी ए पूल में इसलिए क्योंकि वो सेफ था। एक साइड 2 से 3 फीट डीप था, जबकि जो डीप वाली साइड थी उस साइड में 9 फीट वो डीप था। अब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं भाई साहब, जो 2 से 3 फीट वाली साइड है वहाँ पर आप तैरो, कोई दिक्कत नहीं, डूबने का खतरा न के बराबर है। देन इसके बाद कैसे ये फियर ऑफ वाटर डेवलप हुआ, अगर थोड़ा सा हम पास्ट में जाएं तो जब वो 3 या 4 साल का था तो वो अपने पिताजी के साथ कैलिफोर्निया बीच पे जाता है, है ना, मस्त गोवा वाले बीच पे फ़ोटो मेरी खींच रहे, तो वहाँ पर वो जाता है और जाता है तो अचानक से एक बड़ी सी वेव आ जाती है और उसके सर के ऊपर से हेड शॉट मारते हुए निकल जाती है। अब भाई साहब वो तो वेव में दब जाता है। उसके पापा भले ही इस चीज़ को देख के हंसते हैं कि अरे यार बेटा क्या गुंडा बनेगा रे तू, लेकिन भाई साहब उसकी तो बिल्कुल जान ही निकलने वाली थी। और तब से जो वो डर है वो उसके दिल में बैठ जाता है और उसी डर को वो आगे जब तक 10 या 11 साल का रहता है तब तक कैरी करता है। Then Y M C A pool में जाने के सोचता है। पहले ये डिसाइड होता है कि याकिमा रिवर भी पास है, वहीं पर चला जाता हूँ, लेकिन उसकी मम्मी बोलती है कि अरे बिटुआ तुमसे ना हो पाएगा, है ना, तुम वहाँ पर मत जाओ, वो बहुत ज़्यादा डेंजरस है, वहाँ पर आए दिन कोई ना कोई बच्चा निपटता है, मैं नहीं चाहती कि अगले न्यूज़ तेरी हो, तो तू वाई एम सी ए पूल में जा। ठीक है, वो मान जाता है।
वाईएमसीए पूल में जाता है, लेकिन वहाँ पर भी अनप्लेजेंट मेमोरीज उसके साथ घटित हो जाती है। शुरू में तो क्या होता है, जब शुरू के कुछ दिनों वो जाता है तो आराम से मस्त वो है ना थोड़ा बहुत स्विमिंग सीख जाता है उस shallow side of the pool में, जो कि दो से तीन फीट थी, है ना, निब्बा निबीस रहते हैं उनके साथ तैरता है और तैर के मस्त कॉन्फिडेंस आ जाता है, अपनिच भगवान वाली फीलिंग उसको आ जाती है। लेकिन भाई साहब एक दिन वो जाता है और वो अकेला होता है, वहाँ पर कोई नहीं रहता, बस एक ब्रूजियर बॉय वहाँ पर थोड़ी सी देर बाद आता है, है ना, बड़ा सा हल्की सा बॉय, और उसके मन में चल रहा था मजाक मस्ती वाला मूड, तो वो क्या करता है, उसको पूल में धक्का दे देता है, और वो भी डीप साइड। अब भाई साहब ये तो निब्बा निब्बी इसके साथ दो से तीन फीट वाली साइड में तैरता था, अब आ गया नौ फीट वाली साइड। तो फिर भाई साहब यही मिस हैपनिंग के बारे में बात की जाती है और यही वो मिस एडवेंचर है जिसकी बात की जाती है ना, सीधा क्वेश्चन यहाँ से भी आ जाता है। तो वो जो बिग मस्कुलर बॉय है भाई साहब वो तो फेंक देता है deep end of the pool में। डगलस पहले तो प्लान बनाता है कि चलो मैं क्या जाऊंगा, धीरे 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 नीचे जाऊंगा और वहाँ से पट से एक शॉट लूंगा और सीधा ऊपर कॉर्क की तरह तैर के ऊपर आ जाऊंगा। अब वो प्लान तो बना लेता है ये स्ट्रेटेजी, लेकिन ये स्ट्रेटेजी काम नहीं करती है, है ना। जैसे वो नीचे जाता है वहाँ से शॉट मारता है, आधे पूल में ही रह जाता है, वो पूरे ऊपर तक नहीं आ पाता। अब भाई साहब उसको लग रहा था कि भाई यही मेरा अंत है, यही रात अंतिम, यही रात भारी। और भाई साहब वो तो बिल्कुल सोच रहा था कि अब मैं भगवान को मिलने वाला हूँ, और एकदम पैरालाइज्ड हो जाता है वो फियर से ना। पैरालाइज हो जाना मतलब हाथ पैर काम करना ही बंद हो जाना। सून वो अनकॉन्शियस हो जाता है ना, बेहोश हो जाता है। नेक्स्ट जब वो उसका होश आता है तो पूल के साइड में लेटा हुआ रहता है और उसके पेट से कोई पानी निकाल रहा होता है, <laughs> है ना। देन इसके बाद डगलस की पूरी सोशल लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाती है ना। अब तो भाई डर एकदम दिल के बिल्कुल अंदर डीपेस्ट कॉर्नर में जाके बैठ गया था, और डगलस को बिल्कुल भाई साहब पानी से डर लग गया था ना। अब तो वो टॉयलेट जाता था, वहाँ पर भी टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करता था ना, यहीं से आविष्कार हुआ था टिश्यू पेपर का पहली बार। <laughs> चलो ये तो मजाक की बात थी, लेकिन हाँ भाई बहुत ज़्यादा डर उसको हो गया था। और बिल्कुल है ना, शिपिंग, उसकी जो फिशिंग, कैनोइंग, जितनी भी वाटर एक्टिविटीज़ हैं सब र्यून हो गई थी इसके चक्कर में। और जैसे ही मतलब पानी उसके सामने आता वो डर वापस से बाहर आ जाता ना, उसका हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया मतलब पानी के प्रति डर रिवाइव हो चुका था वापस से, है ना। जो थोड़ा सा कॉन्फिडेंट उसको आया था निब्बा निब्बीस के साथ तैर के, वो भी अब चला गया था। फियर उसके साथ बहुत लंबे समय तक रहता है, लेकिन यार फिर वो सोचता है कि यार कब तक मैं इस तरीके लाइफ जीऊँगा, now it is the time कि मैं इस चीज़ को ओवरकम करूँ। और वो डिसाइड करता है कि मैं एक स्विमिंग इंस्ट्रक्टर मतलब स्विमिंग टीचर हायर करूँगा और वो मुझे स्विमिंग सिखाएगा। तो भाई साहब मस्त चलती है अब उसकी लाइफ, और वो पूल में जाता है पाँच दिन अ वीक, है ना, सात में से पाँच दिन वो प्रैक्टिस करता है, एक घंटा रोज, क्या बात है।
अब इंस्ट्रक्टर स्ट्रेटेजिकली उसको स्विमर बनाता है, है ना, वो स्टेप बाय स्टेप उसको प्रोसीजर सिखाता है कि ले बेटा पहले पैर चला, फिर हाथ चला, फिर सांस कैसे लेना ये सिखाया, सब कुछ उसको सिखाया गया और बिट्स एंड पीसेस में उसको एकदम स्विमर बना दिया गया, है ना। एकदम पुली अटैच की गई उससे, फिर वो उससे तैरता था, कहीं डूबता था तो फटाक से खींच लेते थे उसको। पहले एट फर्स्ट डगलस बहुत ज़्यादा डरता था, लेकिन तीन महीने की कंटिन्यूस प्रैक्टिस के बाद उसका ये पानी के प्रति का जो डर था वो ख़त्म हो गया था। सून इंस्ट्रक्टर का भी वो कंप्लीट जो पैकेज था ख़त्म हो गया और अब डगलस बिना किसी टेरर के, बिना किसी फियर के तैर सकता था। लेकिन after the training was finished Douglas को फिर भी ये विचार आता है कि यार ऐसा तो नहीं कहीं मैं वापस अकेला पानी में जाऊंगा बिना इंस्ट्रक्टर के तो मैं डूब जाऊंगा। तो फिर वो इसी टाइनी वेस्टेजेस है ना, वेस्टेजेस मतलब होता है छोटे छोटे फियर्स को हटाने के लिए कि ये फियर वापस ना आए, वो क्या करता है, वो जाता है लेक वेंटवर्थ में, जो कि न्यू हैम्पशायर नाम की जगह पे है ना। न्यू हैम्पशायर मतलब जैसे आप मान के चलो राजस्थान है ना, एक स्टेट और उसके अंदर कोई झील जैसे सांभर लेक है ना, जो कि सॉल्ट वाटर लेक है। तो इसी तरह से न्यू हैम्पशायर एक स्टेट है, उसके अंदर लेक वेंटवर्थ है, उसमें वो जाता है और वहाँ से वो दो माइल्स स्विम करता है। एक बार जब वो बीच में जाता है तो कुछ टाइनी फियर उसको आ जाता है, लेकिन भाई साहब बोलता है अरे तू क्या डराएगा मुझे, चलो भैया, है ना, और फिर वो तैरता है। Then he went to warm lake and swam, है ना, फिर वो और भी लेक्स में जाता है, वहाँ पर स्विमिंग करता है। He was thrilled with joy and उसका जो फियर ऑफ वाटर है वो उसने कॉन्कर कर लिया था। He realise the significance of the President Roosevelt word, है ना, तो अपने जो प्रेसिडेंट थे, अपने प्रेसिडेंट नहीं मतलब यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने बोला था all we have to fear is fear itself, और uh, उसका पूरा डर खत्म हो जाता है ना। इस लाइन को मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूँ, यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। तो उसको रियलाइज होता है क्या कि भाई डेथ तो एकदम पीसफुल है ना, मतलब डेथ में कुछ दिक्कत है ही नहीं, वो तो शांति प्रोवाइड करती है आपको, लेकिन जो फियर ऑफ डेथ है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है। वो रिकलेक्ट करता है यही प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के word that all we have to fear is fear itself, मतलब भाई साहब जो हमें डर लगता है ना वो डर से ही लगता है, एक्चुअल में जब हम वो एक्टिविटी करते हैं तब कोई डर नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको स्काई डाइविंग करनी है ना, एरोप्लेन से कूदना है पैराशूट लगा के, और आपके पीछे एक हेल्पर भी रहेगा है ना जो एक्सपीरियंस्ड है, तो भी आपको डर किस बात का लगेगा कूदने से पहले कि नहीं भाई साहब कूदू नहीं कूदू मर तो नहीं जाऊंगा, लेकिन जैसे ही कूद जाओगे फिर तो आप प्रोसेस को एंजॉय करोगे, ठीक है। तो ये बहुत ही कमाल की लाइन है और इसको आप मतलब एग्जाम में आ सकती है तो आप अपने खुद के एग्जाम्पल्स भी बना सकते हो इस तरह से। Then as William had experience death and fear of death, दोनों ही उसने ऑलमोस्ट एक्सपीरियंस कर लिया था, तो अब उसकी जो डिज़ायर टू लिव थी है ना, जीने की एक चाह थी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई एंड उसका जो पूरा डर था वो रिलीज़ हो गया। अब वो आराम से कोई सी भी एक्टिविटी है वो बिना किसी दिक्कत के परफॉर्म कर सकता है। यहाँ पर इमेज जो आपको दिख रही है ये है यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट रूजवेल्ट।
देन इसके बाद एक छोटा सा मैं आपको यहाँ पर ऑफ़र के बारे में बता देता हूँ। तो यार अभी बहुत ही कमाल का ऑफ़र चल रहा है अनअकैडमी का, जहाँ पर आपको फ्लैट 80% तक का ऑफ मिल सकता है Combo Offer पे अगर आप CUET plus Class 12 का यहाँ पर कोर्स लेते हो। सिंस अब एग्जाम में बहुत ही कम टाइम है तो आप ये अगर ऑफ़र का लाभ लेते हो तो आपको दो यहाँ पर फ़ायदे होंगे। एक तो कम दाम में आपको CBSE Class 12 का Subscription मिल जाएगा, प्लस अगर आप CUET के एग्ज़ाम देते हो तो प्लस 499 में आपको वो भी मिल जाएगा। तो लिंक्स आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। अपना अनलॉक कोड है APpedia 100, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। बढ़ते अब हम आगे और एक माइंड मैप में आपको बता देता हूँ। ये वही बात है जो हमने ऑलरेडी अभी डिस्कस की है, ना, आपके क्विक रिवीजन के हिसाब से काम में आ सकता है और एग्जाम में डायरेक्ट आप यहाँ से लिख सकते हो आंसर। जैसे मेन कैरेक्टर था William O Douglas, for example character sketch आ जाता है तो आप ये सारी बातें यहाँ पर लिख देना कि एडवेंचरस था उसका नेचर, है ना, जेस्ट फॉर लाइफ मतलब जीने की एक प्रबल इच्छा थी, करेजियस था, उसकी इंडोमिटेबल स्पिरिट थी फियर को ओवरकम करने की, है ना, इंडोमिटेबल मतलब बिल्कुल कोई उसको हिला ना सके ऐसी spirit. They are not frightened by the crisis, है ना, वो क्राइसिस से डरा नहीं, भले ही कितने ही मिस एडवेंचर उसके साथ हुए, अगली बार वो खड़ा हुआ, चैलेंज उसने लिया और फाइनली उसने फियर को ओवरकम किया। देन उसके बाद यहाँ पर एक और क्वेश्चन आ सकता है, जैसे नीचे आप देख सकते हो कि how he was determined to defeat the fear, तो आप ये सारे पॉइंट्स लिख सकते हो कि उसने इंस्ट्रक्टर हायर किया, प्रैक्टिस करी, है ना, बेल्ट रोप का उसने सहारा लिया, इनहेल एक्सहेल कैसे करना है वो सीखा, और persistent effort of the instructor से और खुद के एफर्ट से वो वहाँ पर फाइनली एक स्विमर बन गया। Then developed aversion to water, दो किस्से आप लिख सकते हो, एक तो कौन सा वाला, एक तो आप लिख सकते हो ये जब फादर के साथ वो बीच पर गया था और हेडशॉट पड़ गया था, और दूसरा ये मिस एडवेंचर जो उसके साथ हुआ था ना, जब ब्रूजर बॉय ने उसको धक्का दे दिया था। देन इसके बाद मिस एडवेंचर एट YMCA है ना, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, 5 मार्क्स का आता है, तो इसको मैंने थोड़ा और बड़े में आपको बता रखा है। देन आफ्टर इफेक्ट क्या होते हैं इस अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस के, तो मिस एडवेंचर के बाद क्या होता है, तो उसकी फिशिंग, कैनोइंग, ये सारी ट्रिप डिस्ट्रॉय होती है, डर उसके दिल में बैठ जाता है, है ना, वाटर का जो फोबिया है, हाइड्रोफोबिया, वो रिवाइव हो जाता है। तो ये सारी बातें यहाँ पर बिल्कुल कंसाइज वे में आपके लिए लिख रखी है। देन कैसे वो अपने फियर को डिफीट करता है, है ना, वो सारी बातें कि इंस्ट्रक्टर को हायर करता है वगैरह। Then tested himself to confidence, वो लेक वेंटवर्थ जाता है न्यू हैम्पशायर में, 2 माइल तैरता है, स्टैम्प एक्ट आइलैंड पे पहुंचता है और फिर वहाँ पर उसका फियर ऑफ वाटर दूर हो जाता है, ठीक है। देन उसके बाद लार्जर अगर हम मैसेज देखें तो क्या है, वही फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जो प्रेसिडेंट है उनकी जो लाइन है, all we have to fear is fear itself और death is peaceful and the fear of death terrorise करता है, ठीक है। ये इसका पूरा एक मैसेज है। अब कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं, आप इसको अटेम्प्ट कीजिएगा, है ना, वीडियो को पॉज करके कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। ऑथर कौन है Deep Water के, तो विलियम डगलस, ऑप्शन डी। ये स्टोरी किस चीज़ के बारे में, तो ये फियर ऑफ वाटर के बारे में और कैसे उसको ओवरकम किया जा रहा है, ठीक है, option number A. Then author कैसे स्विमिंग लर्न करता है, तो with the help of swimming instructor, option D.
थीम क्या है स्टोरी Deep Water की? तो victory in facing the fear. Then option number, uh, question number 5, what was the impact of pool incident का क्या इम्पैक्ट हुआ था? तो हाइड्रोफोबिया रिवाइव हो गया था, ऑप्शन नंबर डी। एक आपके लिए एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, my introduction to YMCA pool revived unpleasant memory in stirred childhood fears, but in a little while I gathered confidence, paddled my new water wings, watching the other boys and trying to learn, निब्बा निब्बी वाली बात। I did this for 2 and 3 times on different days and was just beginning to feel at ease in the water when the misadventure happened. So from wh-, which story these lines have been taken? Deep Water. Then, uh, next question है कि how did the author try to learn swimming? तो वो कैसे learn करता है? वो join करता है YMCA pool को और फिर वो वहाँ पर स्विमिंग सीखता है ना, इस पैसेज के अनुसार। Then, uh, what change did author feel after some time? तो उसको कॉन्फिडेंस आने लग गया था, option number A, gain confidence. Fourth प्रश्न है क्या मिस एडवेंचर है जो कि यहाँ पर बात की जा रही है? तो जब एक लड़के ने उसको टॉस कर दिया था पूल के अंदर, ठीक है, so option number A is the right answer of question number 4। अब CBSE के सैंपल पेपर से प्रश्न देख लेते हैं कि चूज करना है ऐसा स्टेटमेंट जो कि सही नहीं है डगलस के रेफरेंस में। तो पहला है अपने पास कि डगलस का fear kept him away from leisurely activities in water, सही बात है, तो है ना, बोटिंग स्विमिंग कैनोइंग नहीं कर पा रहा था। The fall in the pool at YMCA taught Douglas a life lesson, ये भी बात सही है। Fear of drowning was the source of Douglas anxiety and terror, बिल्कुल भाई, all we have to fear is fear itself. Douglas decide to sit down and quit to overcome his fear, नहीं भाई साहब, उसने कभी ये नहीं सोचा कि मैं क्विट कर देता हूँ, उसने इसको एज ए चैलेंज लिया एंड then भाई साहब रेस्ट इज हिस्ट्री। तो ऑप्शन नंबर डी सही नहीं है ना, it is not true, not true पूछा था। PYQ देख लेते हैं। So when Douglas realise that he was sinking and क्या उसका प्लान था, है ना, मिस एडवेंचर वाली बात हो रही है। तो भाई साहब पहले तो डर गया, फिर वो प्लान बनाता है कि मैं एक बिग जंप लूंगा नीचे से और बिल्कुल एज ए कॉर्क ऊपर आ जाऊंगा, देन, uh, वाटर पे जाऊंगा और बिल्कुल पैडल करते करते पूल की एज पे पहुंच जाऊंगा, ये उसका प्लान था। Then what sort of terror it seized Douglas as he went down the water with a yellow glow, how could he feel at he was still alive. ठीक है, तो ये भी वो मिस एडवेंचर वाली बात की जा रही है कि कैसा उसको फील हो रहा था। तो बिल्कुल एक नाइटमेयर था ये, है ना, बिल्कुल सपने के जैसा था, बुरे सपने की तरह। एंड उसके लेग एकदम पैरालाइज हो गए थे, लंग्स दुख रहे थे बिकॉज अब भाई सांस ही नहीं आ रही थी, हेड बिल्कुल थ्रॉप कर रहा था, है ना, बिल्कुल लुप डुप लुप डुप हेड उसका, हेड इसका कर रहा था, दर्द कर रहा था। Then he felt the thumping of his heart and the pounding in his head. यार यही वो साइंस थे जिससे उसको रियलाइज हुआ कि भाई अभी जिंदा हूँ मैं, है ना, बाकी तो भाई पूरा पैरालाइज हो चुका था। देन कुछ एक्सपेक्टेड प्रश्न, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस कि इंस्ट्रक्टर कैसे उसको स्विमर बनाता है, तो प्रैक्टिस करवाता है step by step, piece and piece, bits and pieces में उसको स्विमिंग सिखाई जाती है। जब हर एक पीस उसका परफेक्ट हो जाता है तो टुगेदर उसको इंटीग्रेट करके एक स्विमर बना दिया जाता है।
How did his experience at YMCA affect Douglas, कैसे उसने अफेक्ट किया, ठीक है, अब अफेक्ट पूछा जा रहा है। तो देखो पहली बात तो उसके अंदर एक फियर डेवलप हो गया, ठीक है, वो रोया, खाया, उसने खाना नहीं खाया, है ना, फियर ने उसको बिल्कुल एनगल्फ करके रख लिया, तो ये सारी चीज़ें उसके साथ हुई। और उसके बाद वो पूल में भी नहीं गया, स्विमिंग है ना, कैनोइंग, वो सारी बातें आपको यहाँ पर लिखनी है। प्रैक्टिस क्वेश्चन ये आपको पर, अ, करना है। How did Douglas overcome the fear of water, बहुत अच्छा प्रश्न है, है ना, कमेंट बॉक्स में आंसर करना है इसका, एंड इसका आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। Then लॉन्ग आंसर प्रश्नों को अगर हम देखें तो what happened at the YMCA swimming pool which instill the fear, ठीक है, तो वो पूरी रामकथा आपको लिखनी है, है ना, कि भाई साहब वो तीन चार साल का था तब से फियर ऑफ वाटर तो था ही सही, देन उसके बाद वो दस ग्यारह साल का होता है, वाई एम सी ए ज्वाइन करता है, वो सेफ था इसलिए तो जाता है वो, है ना, कॉन्फिडेंस भी आना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन फिर एक लड़का उसको फेंक देता है पूल में, फिर वो अपना एक तरीका बनाता है कि मैं ऐसे आ जाऊँगा, लेकिन वो नहीं आ पाता है, ठीक, सफोकेट हो जाता है, और ये जो अनएक्सप्लेनेबल टेरर था ये उसको एकदम घेर के रख लेता है और पूरा उसका जो बॉडी है पैरालाइज हो जाती है, ठीक है। Then it was due to this experience author ने डेवलप कर लिया फियर ऑफ वाटर। तो ये आपको यहाँ पर पूरी रामकथा बतानी है पाँच मार्क्स में। मैंने थोड़ा डिटेल में बता दिया, थोड़ा सा और आपको इसको कट शॉर्ट करना पड़ेगा एक सौ बीस से एक सौ पचास शब्दों के हिसाब से। देन आपको एक क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा जब आप इस, अ, चैप्टर की पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, जिसके अंदर बहुत सारे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, कुछ एमसीक्यूज मिल जाएंगे, तो आप उनको भी अटेम्प्ट कर लीजिएगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम flamingo के चैप्टर The Rattrap को देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है।
Start करते हैं अपने मिशन हंड्रेड को आगे बढ़ाते हैं और CBSE के लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर चल रहे हैं। तो Rattrap नामक चैप्टर को आज हम देखने वाले हैं। तो ये पूरी अपनी आउटलाइन रहेगी आज के इस लेक्चर की, जिसके अंदर सबसे पहले हम देखते हैं ऑथर के बारे में। तो इस चैप्टर को लिखा है सेलेमा लेगरलॉफ ने, और आपको इनका नाम थोड़ा सा अजीब दिख रहा होगा लेगरलॉफ, तो ये एक स्वीडन नाम है क्योंकि इनका जन्म स्वीडन में ही हुआ था एटीन फिफ्टी एट में, और इन्होंने अपनी जितनी भी कहानियाँ हैं ना वो स्वीडिश में लिखी है, स्वीडिश लैंग्वेज में। तो इसलिए जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना, कुछ कुछ शब्द आपको ऐसे दिखेंगे जो कि मतलब समझ नहीं आएंगे कि भाई ये क्या है, है ना, तो उनको ट्रांसलेट किया गया है, तो इसलिए वो थोड़े से अलग है। अपनी कहानियों में ये प्यार और गुडनेस की बात करती है, है ना, लव एंड कंपैशन की बात करती है कि ये बहुत इसेंशियल है हर एक ह्यूमन बीइंग के लिए। देन ये जो स्टोरी है इसके अंदर वो मैसेज देती है कि भाई love and acceptance can change any human being. तो प्यार और एक एक्सेप्टेंस किसी भी मानव को चेंज कर सकता है। देन कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को हम देख लेते हैं, है ना। इंपॉर्टेंट शब्द मैं इसलिए बताता हूँ ताकि आपके, आप सब्जेक्टिव जब आंसर्स लिखें तो उसमें एज ए कीवर्ड इनको लिख लें, और दूसरा है कि जब आप चैप्टर पढ़ें तो आपको आसानी हो। तो पहला है मोनोटोनस मतलब एकदम बोरिंग, वेगाबॉन्ड मतलब वॉन्डरर, है ना, आवारा, प्लॉडिंग करना मतलब बहुत ही हैवीली वॉक करना, याद रखना बच्चों इंपॉर्टेंट वर्ड है। बेट मतलब होता है चारा, जैसे चूहे दानी में लगाते हैं ना चारा, चीज़ लगा देते हैं या फिर रोटी का टुकड़ा लगा देते हैं, तो उसी को बेट बोला गया है। इस चैप्टर के अंदर जो बेट है उसका मतलब क्या हो जाएगा, इसको रिलेट किया गया है लग्जरी से, है ना, कि लग्जरी के पीछे मानव भागता है और वो फंस जाता है रेड ट्रैप में। टेम्पटेड मतलब होता है कन्विंस हो जाना। देन चेरिश, चेरिश का मतलब होता है टू लव, किसी को लव करना है, प्रोटेक्ट करना है। ड्रियरी इसका मतलब होता है एकदम डल। प्लॉडिंग अभी देखा था अपनों ने, हैवीली वॉक करना। स्नेयर याद रखना इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका मतलब होता है ट्रैप, है ना, जाल। देन ट्रज, ट्रज मतलब वही वॉकिंग स्लोली। जॉलिस, जॉलिस क्या है, गेम है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है ना, प्लेयर 1 2 3 4 5 पत्तों का एक गेम है। सो एक गेम है जिसको खेला जाता है कार्ड से, जैसे आपने सुना होगा ना सत्ती सेंटर, देन उसके बाद रंग मिलावनी, है ना, इस प्रकार के जो ताश के गेम आते हैं, तो इस तरह से जॉलिस भी एक गेम है जो कि स्वीडन में खेला जाता है, सत्ती सेंटर, है ना। देन इसके बाद आगे है जनरस, जनरस का मतलब होता है लिबरल। प्रॉस्पेरिटी मतलब होता है बहुत ही अमीर व्यक्ति। क्रॉफ्टर मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि किसी और के फार्म पे काम करता है। क्रीमरी यहाँ पर आपको इमेज में दिख रही है ना, क्रीमरी का मतलब होता है एक ऐसी फैक्ट्री जहाँ पर चीज़ और क्रीम प्रोड्यूस किया जाता है। क्रोनर करेंसी है स्वीडन की। करेक्टर से आपको मिलवा देते हैं तो एडला विलियमसन इस चैप्टर में हमें देखने को मिलेंगी। देन इसके बाद है अपने पास क्रॉफ्टर एंड पेडलर, ठीक है। क्रॉफ्टर मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि किसी के फार्म में काम करता है। पेडलर मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि है ना घर घर जाके कोई भी आइटम बेचता है, जैसे इस केस में ये रेड ट्रैप को बेचता है, है ना, रेड ट्रैप जो चूहे दानियाँ हैं उसको घर घर जाके बेचता है। देन एक आते हैं अपने आयरन मास्टर। आयरन मास्टर कौन है, एडला के पिताजी हैं। तो ये चार कैरेक्टर्स हैं। सो रेड ट्रैप सेलर एक होमलेस वॉन्डरर है, है ना, बिल्कुल वो घूमता रहता है, आवारा है, और he stays for a night in the cottage of an old crofter. तो देखो एक दिन क्या होता है कि वो जैसे ही घूम रहा होता है तो बहुत रात हो जाती है और तभी एक बूढ़ा सा व्यक्ति अपने घर के बाहर खड़ा होता है। वो इसको देखता है तो बोलता है कि ऐसा करिए आज, आज रात आप हमारे यहाँ पर रुक जाइए, है ना, क्योंकि अब कहाँ पर रुकेंगे, आसपास और कुछ है भी नहीं। तो ओल्ड क्रॉफ्टर उसको वहाँ पर अपने घर पर रुकवा लेता है। देन अब सिंस ओल्ड क्रॉफ्टर या अकेला रहता है, उसके साथ कोई फैमिली मेम्बर नहीं रहता, वो बहुत ही लोनली रहता है, है ना। अब सिंस वो बहुत ही लोनली रहता है तो फिर वो क्या करता है, वो उसको एकदम मस्त अच्छे से एंटरटेन करता है। एज ए गेस्ट उसको ट्रीट किया जाता है, एज ए ट्रस्टेड फ्रेंड उसको ट्रीट किया जाता है। और बढ़िया वो रात को साथ में ताश खेलते हैं, है ना। देन उसके बाद ये इसके लिए खाना भी बना देता है क्रॉफ्टर रेड ट्रिप सेलर के लिए, और उसको अपनी सारी बातें बताता है कि देख मैं यहाँ पर काम करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ। और वो उसको बताता है ना, भावनाओं में बहकर वो उसको बता देता है क्या कि देख मैंने तीस क्रोनर, थर्टी क्रोनर रुपीज़ कमाए हैं। और वो उसको फिर पाउच में जाके रख देता है विंडो के पास में। अब अगली मॉर्निंग होती है, दोनों अपने अपने काम पे निकल जाते हैं।
लेकिन जो अपना ये पेडलर है, Rattrap सेलर है, वापस मुड़ के आ जाता है, है ना, क्योंकि ये लालची था, इसने देख लिया था कि भाई सब खिड़की के पास में पैसे रखे हैं, तो ये विंडो पेन को ब्रेक करता है और वहाँ से क्रॉफ्टर के वो तीस क्रोनर, है ना, तीस क्रोनर, क्रोनर स्वीडन करेंसी है, है ना, जैसे तीस रुपये एक तरह से मान के चलो, वहाँ से चुरा लेता है। Now to avoid the public highway, वो कहाँ पर चला जाता है, जंगल में घुस जाता है ना। उसने सोचा हाईवे पे जाऊंगा साला पीछे से पुलिस आ गई, कोई आ गई तो यहीं काम तमाम हो जाएगा, जंगल में घुस जाता हूँ। जंगल में जाता है वहाँ पर। अब भाई साहब वो जाता है, चलता जाता है, चलता जाता है, कोई एंड ही नहीं जंगल का तो, है ना, उसको रास्ता पता नहीं, वो अंदर घूम जाता है। अब घूम जाता है तो फिर उसको विचार आता है ना, वो फिलोसोफर बन जाता है <laughs> दार्शनिक बन जाता है, और वो क्या सोचता है कि यार ये पूरा संसार एक Rattrap है और मैं खुद इसमें ट्रैप हो गया हूँ, है ना। इस केस में वो जो थर्टी क्रोनर था उसने मेरे लिए एक बेट का, एक चारे का काम किया, उस चारे के पीछे मैं गया और फंस गया। Then इसके बाद ये विंटर का टाइम था भाई, बहुत ज़्यादा सर्दी थी, वो चलते चलते नीचे गिर जाता है। जैसे ही गिरता है तो उसको थम्पिंग साउंड आती है, खट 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 खट, है ना। तो भाई साहब वो जैसे ही साउंड को सुनता है इसकी डायरेक्शन को फॉलो करता है, फॉलो करता है। Then उसके बाद अपनी पूरी स्ट्रेंथ लगा के वो जैसे ही जाता रहता है तो उसको एक बड़ी सी आयरन फैक्ट्री दिखती है। उस आयरन फैक्ट्री का नाम था रैम्स जो आयरन मिल। तो वहाँ पर वो जाता है। अब डार्कनेस थी, अंधेरा था, सर्दी का दिन था और बहुत ज़्यादा नॉइज़ वहाँ पर हो रही थी। तो चुपचाप वहाँ पर अंदर एंटर हो जाता है और एक गर्म जगह जाकर बैठ जाता है ना, क्योंकि अंदर आयरन का काम चल रहा था, भट्टी लगी हुई थी, भट्टी जहाँ पर बहुत ज़्यादा हीट होती है, है ना, तो वो लगी हुई थी, तो आराम से वहाँ पर वो बैठ जाता है। सब अपने अपने काम में बिजी थे, है ना। और जब पेडलर अंदर आता है वो पूछता है कि मैं अंदर बैठ जाऊँ, है ना। सब आप भाई साहब इतने बिजी हैं कि हाँ सर हिला देते हैं, हॉटी परमिशन मतलब हाँ बस सर हिला देना कि हाँ बैठ जा। Then immediately lay down and went to sleep. भाई साहब वहीं वो तो इतना थका हुआ होता है कि गर्मी में मस्त सो जाता है। क्रिसमस की इवनिंग थी, मतलब क्रिसमस के एक दिन पहले। आयरन मिल के जो ऑनर थे वो वहाँ पर सरप्राइज राउंड के लिए आए हुए होते हैं। अब वो जैसे ही वहाँ से जा रहे होते हैं तो वो देखते हैं कि भाई साहब ये कौन पड़ा हुआ है यहाँ पर, है ना। अब जैसे उसको उठाते हैं तो उनको एक भ्रम हो जाता है, है ना, एक भ्रम हो जाता है कि यार भ्रम, या फिर उनको ऐसा लगता है कि यार ये तो मेरा ओल्ड दोस्त है, ये मेरा एक ओल्ड रेजिमेंट का साथी है, है ना, ये तो एक आर्मी मैन है। और उसको अपना दोस्त समझ लेते हैं और उससे बोलते हैं कि चलो आ जाओ, हम साथ में मिलकर क्रिसमस मनाएंगे, कल क्रिसमस है यार, तुम्हारी ऐसी हालत कैसे हो गई। पहले तो मना करता है कि नहीं भाई साहब, है ना, शेर के मुंह में मुझे हाथ नहीं डालना, मैं यहीं पर ठीक हूँ। लेकिन फिर भाई साहब उसकी डॉटर को बुलाता है कि यार मेरे से तो नहीं आएगा, शायद मेरी डॉटर से आ जाए। फिर वो एडला को कॉल करता है कि एडला आप आइए। एडला मस्त अपने रथ वथ में आती है और वो उससे बोलती है कि चलिए सर चलिए, है ना, भाई साहब इतनी सुंदर लड़की कौन नहीं जाएगा। तो अब वो परसुएट हो जाता है। हालांकि उसके मन में ख्याल ये था कि ठीक है भाई साहब इतने अमीर लोग हैं, क्या पता कुछ पैसे ही दे दे मुझे, है ना, और ठीक है जो पैसे मिले वो लेके आ जाऊँगा, है ना। चोरी का ख्याल नहीं था, लेकिन हाँ कि इतने अमीर हैं, अगर क्रिसमस में मुझे तोहफा भी देंगे तो भाई हज़ार बारह सौ का तो देंगे ही ना, तो चला जाता है। तो in no time iron master वो आती है और उसको, है ना, परसुएट कर लेती है। इससे हमें पता लगता है कि एडला की परसुएशन पावर बहुत ही अच्छी थी, है ना। जब हम कैरेक्टर स्केच में लिखेंगे तो हम लिखेंगे कि वो बहुत ही आसानी से लोगों को परसुएट कर लेती है ना। परसुएट करना मतलब उनको प्रभावित करना अपनी क्वालिटीज़ से या अपनी स्पीकिंग से। तो एडला नोटिस कर लेती शुरू में ही कि यार ये आदमी इतना कंफर्टेबल नहीं दिख रहा, अगर ये आर्मी मैन होता तो भाई, और अगर असल में दोस्त होता पापा का तो भाई बहुत एकदम चड्डी बड्डी के दोस्त जैसा मतलब फील आ नहीं रहा है, कुछ कुछ तो दिक्कत है, या तो ये कहीं से भाग के आया है, चोरी करी है, कुछ तो दिक्कत है, कुछ तो गड़बड़ है दया, ठीक है। एडला ने समझ लिया। तो एडला की एक और क्या कैरेक्टरिस्टिक पता लगी हमें कि ये चीज़ों को पहले ही भाप लेती है। <clears throat> Then उसको फर कोट दिया जाता है, भाई ठंड का समय था। Not feeling easy in his heart, वो सो जाता है भाई, है ना। नेक्स्ट मॉर्निंग होती है, सब ब्रेकफास्ट के लिए आते हैं और जैसे ही भाई साहब उसको दिन में देखा जाता है तो पता लग जाता है कि भाई ये तो अपना आर्मी का दोस्त नहीं है। आयरन मास्टर बिल्कुल भी इससे खुश नहीं था, है ना। उसने बोला कि अभी मैं पुलिस को बुलाता हूँ, शेरिफ मतलब होता है पुलिस, है ना, कि पुलिस को बुलाता हूँ। तो इस पर पेडलर बोलता है कि सर इसमें मेरी क्या गलती, मैंने तो आपको चीट किया नहीं, मैंने तो शुरू में मना भी किया था, आप ही आए, फिर आपकी बेटी आई, ज़बरदस्ती मुझे लेके आए, भाई सही मैंने सोचा था, है ना। वो सोचता है कि मैंने सही सोचा था, पूरा संसार एक Rattrap है और हम सभी कभी ना कभी तो फंसते ही हैं, आज मैं फंसा हूँ, कल आप फंसोगे आयरन मास्टर, तो ये बोल देता है वो। <clears throat> एडला वहाँ पर आती है और एडला समझ जाती है कि हाँ ठीक है भाई साहब, ये मैं पहले ही समझ तो चुकी थी, लेकिन हाँ अब सिंस आज क्रिसमस का दिन है तो एक दिन एटलीस्ट इस गरीब को हमारे साथ रहने देते हैं। एंड वो उसको अच्छे से खाना वाना खिलाते हैं, है ना, अच्छे कपड़े उसको देते हैं एंड बिल्कुल रेस्पेक्ट और काइंडनेस के साथ उसको ट्रीट किया जाता है, बिल्कुल ऐसे ट्रीट किया जाता है जैसे कोई वो एक कैप्टन हो, है ना, आर्मी का कैप्टन हो। नेक्स्ट मॉर्निंग वो लोग क्रिसमस प्रेयर के लिए जाते हैं, एडला और उसके पापा, और वहाँ पर उनको खबर लगती है कि भाई एक क्रॉफ्टर के घर से चोरी हुई है और एक Rattrap सेलर ने बहुत वहाँ पर से पैसे चुराए हैं और वो कहीं पर भाग के छुपा हुआ है। अब भाई साहब जैसे एडला के पापा को पता लगता है कि अरे भाई ये बिड़ू तो अपने ही घर पे बैठा हुआ है, है ना, <laughs> तो उनको लगता है कि भाई चोर अकेला घर में है, है ना, और मालिक बाहर है, भाई साहब पूरी दुनिया लुट जाएगी अब तो, है ना, पूरा घर तोड़ के ना ले जाए वो।
तो एडला को जैसे ही पता लगा कि अरे यार ऐसा हो गया, तो उसको भी बहुत बुरा लगा। और उसके पापा तो भाई बहुत ज़्यादा एंशियस हो गए कि भाई क्या क्या ले गया होगा, है ना। घर जाता है, गार्ड से पूछता है अरे कोई एक वो Rattrap सेलर गया क्या? गार्ड बोलता है हाँ सर गया। ओ भाई बिल्कुल बस हार्ट अटैक आने वाला होता है। इतने में वो बोलता पूछता है कि क्या क्या ले गया जल्दी बता, कि सर कुछ ले नहीं गया और उल्टा दे गया है। तो देखता भाई दे गया है, है ना, बताओ क्या दे गया है। तो एडला को दिया जाता है वो। तो उसमें एक स्मॉल पैकेज था और स्मॉल पैकेज में है ना एज ए क्रिसमस प्रेजेंट उसने एडला को दिया था। तो उसके अंदर एक तो चूहेदानी थी, उसके अंदर वो थर्टी क्रोनर के नोट्स थे जो उसने चुराए थे, और उसके अंदर एक लेटर भी था जो कि एडला के लिए था, <clears throat> है ना। तो एडला जैसे उस पैकेज को खोलती है तो बिल्कुल एक क्राई ऑफ जॉय, खुशी के आंसू उसके मन से निकल जाते हैं कि यार मैं क्या क्या सोच रही थी, और इसने तो टेन, टेन क्रोनर्स के तीन नोट्स है ना, मतलब थर्टी क्रोनर्स भी लौटा दिए जो उसने चुराए थे, और, और उल्टा है ना मेरे को एक चूहेदानी गिफ्ट करके दे गया है। देन उस लेटर भी दे गया, लेटर उसने पढ़ा। तो लेटर में वो क्या करता है, वो बोलता है कि यार मैं पैसे रख रहा हूँ, आप जो भी इसका राइटफुल ऑनर है इसको लौटा देना, क्योंकि मैं अकेले मैं लौटाने जाऊँगा तो मुझे पकड़ लेंगे। एंड एडला को भी वो थैंक करता है कि यार आपने जो काइंडनेस और लव से मुझे ट्रीट किया, जो रेस्पेक्ट मुझे दिया, इसने मेरे हार्ट को चेंज कर दिया, और मैं अब बिल्कुल ये सारे नेगेटिव काम छोड़ दूंगा और अपनी लाइफ को वापस से एक नई ऊर्जा के साथ जीऊँगा, है ना, पॉजिटिवली मैं वापस से अपनी लाइफ को जीऊँगा। तो मतलब यहाँ पर लाइफ ने एक सेकंड चांस दिया Rattrap सेलर को भी, है ना, अपनी गलती को सुधारने का। और लास्ट में वो साइन करता है जैसे कैप्टन वॉन स्टिल। तो कैप्टन वॉन स्टिल की तरह क्यों साइन करता है प्रश्न पूछा जाता है। तो इसीलिए करता है क्योंकि यार कैप्टन की तरह उसको रेस्पेक्ट और लव दिया गया, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता, उसको भगा दिया जाता तो शायद वो चोरी कंटिन्यू रखता, लेकिन उसको ऐसा भगाया नहीं गया, उसको रेस्पेक्ट, लव, वार्मथ, कंपेशन के साथ ट्रीट किया गया, और इसके इसलिए उसके जो दिल था वो परिवर्तित हो गया, उसका हार्ट चेंज हो गया, एंड अब वो एक नई लाइफ जीने के लिए निकल गया, ठीक है। तो इसलिए वो कैप्टन की तरह उसको साइन करता है। तो इस प्रकार से वाला चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है। अब मैं आपको इसका प्लॉट बता देता हूँ। तो देखो, राइटर ऑफ द स्टोरी यहाँ पर लव, सिंपैथी, गुडनेस के बारे में बात करती है कि अगर ये होंगे तो किसी भी पर्सन की फीलिंग को चेंज किया जा सकता है। इस स्टोरी के अंदर Rattrap सेलर है ना, चीज़ों को थोड़ी बहुत छो-, छोटी मोटी चोरी चकारी भी कर लेता है, क्योंकि भाई Rattrap सेल करके तो पैसे बनते नहीं थे, तो छोटी मोटी चोरी चकारी कर लेता था और बाकी टाइम पे Rattrap बेचता था। एक दिन उसको आइडिया आता है वर्ल्ड Rattrap है, है ना, और ये जितनी भी लग्जरीज हैं ये क्या करती है कि इंसान को एज अ बेट अपनी तरफ खींचती है, है ना। इंसान अगर खींचा चला जाता है तो वो फंस जाता है। देन उसके बाद <clears throat> एक रात की बात है जब वो रेफ्यूज लेता है ओल्ड क्रॉफ्टर के घर में, है ना, क्योंकि उसका खुद का तो कोई घर था नहीं, तो वहाँ पर वो जाता है और फिर उसके आगे कहानी तो अपन ने अच्छे से देखी है। Rattrap seller do to fulfil his needs, क्या वो करता है, तो भाई साहब वो स्टील भी करता है और बैग भी करता है ना, चोरी चकारी भी करता है, कभी कभार भीख भी मांग लेता है। <laughs> मल्टी टैलेंटेड है अपना। फिर आगे क्या होता है, ओल्ड क्रॉफ्टर एक बहुत ही नाइस काइंड हार्टेड मैन रहता है, है ना, वो अपनी अर्निंग्स के बारे में बताता है। Rat trap सेलर ग्रीडी हो जाता है और वो क्या करता है, वहाँ से उस अर्निंग को लेके और फॉरेस्ट में चला जाता है। फॉरेस्ट में जाता है, फिर उसके बाद उसकी मुलाकात आयरन मास्टर से होती है। आयरन मास्टर की डॉटर उसको अपने घर पे बुला लेती है। Then later उनको पता लगता है कि भाई साहब ये कोई फ्रेंड वगैरह नहीं है, ये तो एक थीफ है। लेकिन राइटर इस स्टोरी को एकदम ट्विस्ट के साथ एंड करते हैं कि वो जो Rattrap सेलर है वो और उल्टा गिफ्ट दे के चला जाता है और नोट ऑफ thanks देता है वहाँ पर। नोट ऑफ thanks मतलब धन्यवाद उसको देता है कि आपने मुझे बदल दिया है, और स्टोलन मनी भी वहाँ पर रख के चला जाता है। अब यहाँ से प्रश्न आता है कि क्या थीम है, तो जो सेलमा लेगरलॉफ है इस स्टोरी में फोकस करती है theme of poverty and class distinction के बारे में। Then जो पुअर कंडीशन है वेगाबॉन्ड, है ना, who survive by begging and stealing, उसको यहाँ पर पोर्ट्रे किया जाता है। क्लास डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट था उस टाइम पे, है ना, और यहाँ पर वेगाबॉन्ड जो था बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्टिक था ना। पेसिमिस्टिक मतलब उसका पूरा नेगेटिव व्यू था टुवर्ड्स लाइफ, पॉजिटिव व्यू नहीं था। और नेगेटिव व्यू था तो फिर वो बिल्कुल यही सोचता है भाई सब लोग हमें बस फंसाना ही चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं। Then यहाँ पर इस स्टोरी के अंदर एक लोनलीनेस की भी थीम बताई गई है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और कई बार CBSE ने यहाँ से प्रश्न पूछा है कि जितने भी कैरेक्टर्स थे सब कहीं ना कहीं लोनली थे, इसलिए उन्होंने दूसरों को एंटरटेन किया। Rattrap सेलर वो तो अकेला था ही, क्रॉफ्टर अकेला था इसलिए उसने अपने घर पर उसको रखा। एडला एंड जो उसके पिता थे वो भी कहीं ना कहीं अकेलेपन से जूझ रहे थे, है ना, इसलिए जैसे उनको मिला कि अच्छा ये नया व्यक्ति है, चलो अब हम साथ रहेंगे, है ना, तो इस लोनलीनेस को भी यहाँ पर इस सेंटर पॉइंट रखा गया है। नाउ इस स्टोरी में एक और बात ये भी बताई गई है कि भाई साहब ज़िंदगी हमेशा सबको एक दूसरा मौका देती है अपने आप को रिडीम करने का। जिसने उस मौके पे चौका मार लिया भाई उसकी लाइफ बन जाएगी, जिसने पेसिमिस्ट व्यू ही रखा कि नहीं भाई मेरे साथ तो हमेशा नेगेटिव ही होगा, तो भाई फिर लाइफ ले लेगी, है ना। Then इसके बाद आगे कैरेक्टर्स स्केच अगर पूछा जाता है तो बिल्कुल भाई साहब पूछा ही जाएगा, तो इसको भी मैंने आपके लिए अलग से अरेंज कर दिया है। तो Rattrap सेलर एक पुअर आदमी था एंड वो अपनी लाइवलीहुड को कैसे uh, कैसे वो अपना घर चलाता था, Rattrap बेच के, चोरी चकारी करके या भीख मांग के, है ना, बैग करके। Then एक दिन वो उसको थॉट आता है ये world is a Rattrap वाला, है ना, और इसके बारे में आपको लिखना है कि पूरा वर्ल्ड Rattrap है, लग्जरी बेड्स हैं, फंसा लेती है। Then वो मनी चुरा लेता है क्रॉफ्टर के घर से, फिर बाद में वो एडला के यहाँ पर जाता है, उसको गिफ्ट देता है, है ना, और लाइफ उसको दूसरी चांस दे देती है ज़िंदगी जीने की, है ना। बात वही है घुमा फिरा के, लेकिन वो मैंने एक जगह लिख दी सारी। Then क्रॉफ्टर के बारे में आता है तो क्रॉफ्टर एक बहुत ही एजेड आदमी था, अकेला रहता था और वो स्ट्रेंजर पर ट्रस्ट कर लेता था, है ना, और बहुत ही जनरस आदमी था। मतलब देखो खाना वाना खिलाया उसने, जोलिस उसके साथ गेम खेला, अपनी सारी बातें बता दी। Then iron master जो थे भाई साहब, <clears throat> उनका एम था कि भाई हमें क्या करना है, हमें एकदम बेस्ट क्वालिटी आयरन जो है मार्केट में देना है, और उन्हीं की डॉटर थी एडला विलियमसन, और थोड़े से इम्पेशेंट भी थे, है ना, क्योंकि गुस्सा आ जाता है इनको। Then एडला एडला एक कंपेशनेट एंड काइंड नेचर था इनका। Then बहुत ही अच्छी अच्छा She was having a good soul and वो Rattrap सेलर को हेल्प करती है, है ना, knowing that something wrong was there. तो उसको पता था कुछ तो दाल में काला है दया, है ना, कुछ तो गड़बड़ है दया, लेकिन फिर भी वो उसकी हेल्प करती है और, uh, लव एंड काइंडनेस की मदद से Rattrap सेलर को वो नई ज़िंदगी दे देती है एक तरह से। सेटिंग टाइटल देखें, पूछा जा सकता है कि क्या The Rattrap टाइटल एकदम सही टाइटल है, तो बिल्कुल ये जो स्टोरी है स्वीडन के आसपास रिवॉल्व करती है, एकदम एक फेरी टेल की तरह है ना, बिल्कुल परियों की कहानी की तरह है। लेकिन ये टाइटल एकदम जस्टिफाइड है क्योंकि ये पूरी कहानी एक Rattrap हॉकर की है, है ना, जो कि यहाँ पर, अ, चारे के चक्कर में फंस जाता है, फंस जाता है, है ना, और जो ग्रीड है वो उसको ट्रैप कर लेती है। लेकिन फिर लास्ट में एक होप के साथ ये वाला चैप्टर समाप्त होता है कि भाई साहब सबको एक और चांस मिलता है, तो इसलिए ये जो Rattrap टाइटल है बहुत ही रेलेवेंट है। समरी ये हमने ऑलरेडी देख ही ली है ना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं ताकि क्विकली आपका रिवीजन हो जाएगा। बढ़ते हम आगे, यहाँ पर कुछ प्रश्न आपके लिए। What made the peddler believe that the world is a Rattrap, और सेकेंड है कि what gift एडला ने रिसीव किया। तो देखो पहले प्रश्न का तो आंसर हो जाएगा कि ये जो Rattrap सेलर है बहुत ही पुअर था, है ना, और अपनी बेगिंग स्टीलिंग से तो काम चलाता था अपना। देन एक दिन उसको थॉट आता है कि पूरा विश्व Rattrap है और जस्ट लाइक रेट हम भी क्या करते हैं, लग्जरी को देखते हैं, कंफर्ट्स को देखते हैं और ये एक बेट की तरह, एक चारे की तरह काम करते हैं और हमें फंसा लेते हैं। एडला को क्या गिफ्ट मिलता है? सो एक, अ, नोट ऑफ थैंक्स रहता है, है ना, Rattrap, Rattrap के अंदर एक नोट ऑफ थैंक्स और वो 30 क्रोनर जो कि उसने बोला था कि उसको वापस कर देना। कुछ MCQs, why did Adela bring the peddler to her house for Christmas cheer? क्यों लाती है? बिकॉज ऑफ हिज रिजेम्बलेंस, है ना, इनिशियल में तो इसलिए लाया जाता है बिकॉज वो रिजेंबल करता था उसके पिता के ओल्ड फ्रेंड की तरह। <clears throat> Why did peddler feel that he had fallen into Rattrap? क्यों उसको लगता है ऐसा? तो भाई अपनी लालच और अपने, है ना, सर्कमस्टांसेस के कारण उसको ऐसा लगता है कि भाई मैं फंस गया हूँ, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि how is peddler influence by meeting Crofter and Adela? कैसे वो इन्फ्लुएंस हो जाता है? तो उसका दिल बदल जाता है ना, नई लाइफ जीना चाहता है वो, तो option number C. What doubt this Adela have about peddler? तो शुरू में ही भाई साहब उसको fear and about his appearance हो जाता है, है ना, तो हिज फियर एंड अपीयरेंस दोनों ही उसको डाउट में ला देते हैं, तो option C. Why did peddler not reveal his true identity? तो वो क्यों नहीं बताता है कि भाई मैं तो नहीं हूँ आपका दोस्त? In greed of getting money, है ना, शुरू में उसको लालच था कि भाई ठीक है भाई कुछ पैसे दे दे, हज़ार बारह सौ का गिफ्ट दे दे तो मज़ा आ जाए, अपना जीवन बन जाए। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। देन एक पैसेज आपके लिए, तो ये पैसेज है, है ना, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। हु इज वेगाबॉन्ड हियर? तो वेगाबॉन्ड मतलब आवारा, आवारा कौन था? पेडलर, तो option number A. Then what kind of life he was living? तो भाई उसकी लाइफ एकदम सैड और मोनोटोनस थी, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी, ये यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ भी आपको मिल जाएगा। What was the thought that stuck him one day? कि भाई पूरा संसार क्या है, Rattrap है, तो option C. Pick the world, जिसका मतलब होता है टू वर्क विद डिफिकल्टी, तो ये अपन ने देखा था प्लॉडिंग, है ना, ऑप्शन नंबर बी।
एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देख लेते हैं, शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस कि why Pedler signed himself as Captain Von Stale. तो इसका मैंने डिटेल में आपको आंसर बताया कि सिंस उसको एक कैप्टन की तरह ही ट्रीट किया गया था, रिस्पेक्ट, लव, वार्मथ, केयर सब उसको दी गई थी और इसी के लिए उसको अपॉर्चुनिटी है ना, और इसी से क्या हुआ, उसका हार्ट चेंज हुआ, उसको एक नई लाइफ मिली, तो इसलिए फिर वो लास्ट में कैप्टन वोन स्टील की तरफ साइन कर देता है। पी वाई क्यूज अगर हम देखें तो यार यहाँ पर पूछा गया है कि Rattrap, why did Pedler think that the world was a rat trap, क्यों वो सोचता है कि पूरा विश्व एक रेड ट्रैप है? बिकॉज भाई साहब uh, इस पूरे संसार का सोल पर्पस है लोगों को फंसाना, है ना, उसके हिसाब से। और ये जितने भी जॉयज हैं, कंफर्ट हैं, रिचेस हैं, ये क्या करते हैं, ये they are nothing but but a tempting bait, है ना, ये ललचाने वाले बेट हैं और कोई भी जब इससे लल, लालच में आ जाता है तो फिर ये कैप्चर कर लेता है, है ना, और बस फिर उसका काम तमाम। देन इसके बाद in what sense was the world a big rat trap according Pedler, है ना, वही बात देखो उन्नीस में भी आया, बीस में भी आ गया। सैंपल पेपर में क्या प्रश्न आया है, how does the story Rattrap highlight करती है importance of community over isolation. Support करना है आपको, भाई बहुत कमाल का ये प्रश्न है। तो कम्युनिटी की इंपॉर्टेंस ओवर आइसोलेशन, ठीक है, तो यहाँ पर क्या क्या बताओगे आप, तो इसमें आप सारे एक्सपीरियंस बताओगे रेड ट्रैप सेलर के बारे में कि कैसे वो अकेला था, जैसे उसको क्रॉफ्टर और पेडला मिले, है ना, पेडला क्या है, एडला मिले, तो फिर वहाँ पर उसकी लाइफ चेंज हुई। क्रॉफ्टर वो अकेला था इसलिए उसने क्या किया, रेड ट्रैप सेलर को अपने यहाँ पर रुकने के लिए बोला। एडला और उसके पिताजी वो अकेले थे तो इसलिए उन्होंने क्रिसमस चीयर के लिए उनको बुलाया, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, जब लोग मिल रहे हैं तो कम्युनिटी बन रही है, तो इसलिए कम्युनिटी को ज़्यादा प्रेफरेंस दी गई है आइसोलेशन से, तो यही आपको बताना है, है ना। उसका आंसर लिख के मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, मैं चेक करूंगा। Explain the metaphor of the Rattrap in the context of the story of Selma Lagerlof. बहुत कमाल का प्रश्न है, इसमें मेटाफर का मतलब आपको पता होना चाहिए, है ना। मेटाफर का मतलब क्या होता है, ये बेसिकली एक प्रकार का पोएटिक डिवाइस है जिसमें किसी चीज़ को किसी चीज़ से कंपेयर किया जाता है। जैसे इस स्टोरी के अंदर रेड ट्रैप को कंपेयर किया गया है किससे, रेड ट्रैप को कंपेयर किया गया है भाई साहब यहाँ पर वर्ल्ड से, कि भाई ये पूरा वर्ल्ड ही एक रेड ट्रैप है और ये क्या करता है, लोगों को फंसाने का काम करता है, ठीक है। तो मेटाफर हाईलाइट करता है theory of crime and punishment, है ना, कि वही क्या आप क्या करोगे, आप चारे के चक्कर में कोई ना कोई क्राइम करोगे और उसके बारे में फिर उसके बाद आपको पनिशमेंट मिल जाएगी। तो एक थ्योरी रहती है क्राइम एंड पनिशमेंट, क्राइम करोगे पनिशमेंट मिलेगा। सो, ये जो रेड ट्रैप है मेटाफर, ये बताता है कि कैसे जो पूरी ह्यूमैनिटी है is attracted by the traps of life, है ना, कि कैसे जो पूरी मानवता है वो कहीं ना कहीं इस कंफर्ट, लग्जरी और बाकी चीज़ों से अट्रैक्ट होती है और फिर वो ऐसे काम कर देती है जो नहीं वो करना चाहिए ना। जैसे एक एक एग्जांपल बताता हूँ, आप कनेक्ट कर पाओगे। चिट फंड कंपनियां जो रहती है, 21 दिन में पैसा डबल वाली, वो क्या रहता है, रेड ट्रैप ही है, है ना। आप सोचते हो कि नहीं भाई साहब, अरे भाई डबल हो जाएंगे पैसे, 1 लाख लगूंगा 2 लाख हो जाएंगे, आईफोन ले लूँगा, स्कूटी ले लूँगा, बाइक ले लूँगा। तो स्कूटी, बाइक, आईफोन ये सब क्या है, ये सब लालच है। और इस लालच में क्या होता है, एक व्यक्ति फंसता है और जैसे ही फंसता है वहाँ पर, है ना, वो पैसा लगाएगा, पैसा डूब जाएगा, ठीक है, रेड ट्रैप में फंस गया हो। तो ये पूरी कहानी है ना। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हो एग्जाम में। प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसको आपको आंसर करना है कि क्या एक्ट ऑफ क्रॉफ्टर था जो कि सरप्राइज कर देता है पेडलर को और वाई, ठीक है, तो ये आपको बताना है, इसका आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लॉन्ग आंसर प्रश्न देखें तो स्टोरी फोकस करते हैं ह्यूमन लोनलीनेस पे, need for bond with others. देखो घुमा फिरा के प्रश्न वही है, लैंग्वेज थोड़ी बदल देते हैं ना। जैसे CBSE ने पूछ लिया था लोनलीनेस ओवर कम्युनिटी, यहाँ पर भी वही बात की जा रही है, focus on human loneliness and need to bond with other. Need to bond मतलब क्या होता है, कम्युनिटी। देखो बात बराबर ही है, ठीक है। तो इसको आप एज ए रेफरेंस ले सकते हैं पिछले वाले प्रश्न का आंसर करने के लिए ना, जो मैंने पूछा था आइसोलेशन ओवर कम्युनिटी। देन यहाँ पर एक क्वेश्चन बैंक आपको इसके साथ मिल ही जाएगा, है ना, जिसके अंदर आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखेंगे और एमसीक्यूज दिख जाएंगे, तो आप इनको भी सॉल्व कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम flamingo के फिफ्थ चैप्टर Indigo को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं।
तो Start करते हैं और मिशन 100 हमारे यहाँ पर ऑलरेडी चल रहा है, जिसके अंदर हम लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से यहाँ पर चल रहे हैं। तो चैप्टर 5 Indigo को हमें यहाँ पर देखना है और ये सारे टॉपिक्स को हम कवर करने वाले हैं। इस सेशन के अंदर मैं आपको प्लॉट, थीम, कैरेक्टर्स ये सब भी बता दूंगा, क्योंकि यार एग्जाम में सीधा यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं किसने इस चैप्टर को लिखा है। तो इस चैप्टर को लुइस फिशर ने लिखा है, जो कि जिनका जन्म 1896 के अंदर फिलाडेल्फिया और ये यूनाइटेड स्टेट्स में वहाँ पर हुआ था। गांधी जी के बहुत ही बड़े फ़ैन थे और गांधी जी के कंप्लीट स्ट्रगल्स को उन्होंने कवर किया है अपनी किताबों के अंदर। तो इस चैप्टर के अंदर यहाँ पर गांधी जी के स्ट्रगल को बताया गया है जो कि उन्होंने पुअर पेजेंट्स ऑफ चंपारण के लिए यहाँ पर किया था और इसके अंदर बताया गया कि कैसे एकदम इफेक्टिव लीडरशिप से किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। और यहाँ पर यह भी बताया गया कि कैसे गांधी जी की जो कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट्स और नेगोशिएटिंग पावर थी उससे उन्होंने अंग्रेजों को घुटने पर आने के लिए मजबूर कर दिया था। तो कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को देख लेते हैं जिनको आप अपनी परीक्षा में यूज़ कर सकते हैं। गांधी जी का एक बहुत ही फेमस कोट भी है, be the change you want to see in the world. जो चेंज आप पूरे विश्व में देखना चाहते हो भाई साहब, सबसे पहले खुद में वो चेंज लाइए आप। तो पहला शब्द है कन्वेंशन। कन्वेंशन मतलब होता है एग्रीमेंट। देन डेलीगेट मतलब होता है रिप्रेजेंटेटिव, जैसे भारत के कुछ लोग यूनाइटेड नेशंस में एज ए डेलीगेट जाते हैं। देन पेजेंट मतलब छोटा किसान, इमेंसिएटेड पतला दुबला, चंपारण एक प्लेस है जो कि आपको बिहार में देखने को मिलेगी। शेयर क्रॉपर मतलब किसान, रेजोल्यूट मतलब जो बहुत ज़्यादा डिटरमेंट हो, कमिटेड मतलब जो डेडिकेटेड हो, अकंपनी करना किसी के साथ जाना, कानपुर अंग्रेज लोग कानपुर को कानपुर बोलते थे। देन टेनासिटी मतलब डिटर्मिनेशन, हाउंचेस मतलब होता है थाई, देन बोर्ड करना मतलब किसी चीज़ में एंटर कर लेना, यो मैन मतलब किसान, पेस्टर्ड मतलब होता है बॉदर, बोलते ना I don't bother, then permit मतलब अलाउ करना।
तो अब देख लेते हैं कंप्लीट चैप्टर को। तो ये जो स्टोरी है इसमें हमें गांधी जी के स्ट्रगल के बारे में पता लगता है और ये उन दिनों की बात है जब चंपारण में जितनी भी एरेबल या फर्टाइल लैंड थी उन पर अंग्रेजों का राज था और उन अंग्रेजों की ज़मीनों पर भारतीय किसान काम करते थे। तब की चीफ कमर्शियल क्रॉप थी Indigo. Indigo मतलब नील की फसल, <clears throat> नील जो कि कपड़े धोने में यूज़ की जाती है। तो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स ने वहाँ पर क्या कर रखा था कि जितने भी इंडियन किसान थे जो रेंट पर काम करते थे उनसे बोला गया कि आपको अपनी पूरी लैंड के 15% पार्ट पर सिर्फ और सिर्फ Indigo ग्रो करनी है। वो आप अपने ही पैसे से ग्रो करोगे, अपने ही लेबर लगाओगे, मेहनत करोगे, सब करोगे, फिर उस फसल को काटोगे और जितनी भी वो Indigo की फसल रहेगी पूरी की पूरी फसल आपको हमें देनी पड़ेगी। तो ऐसा लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट अंग्रेजों ने कर लिया था। इसलिए बोलते हैं ना कि यार अंग्रेजों ने बहुत ज़्यादा अत्याचार किया भारतीयों पे, तो इस तरह से अत्याचार किया, एकदम सिस्टमेटिकली उन्होंने अत्याचार किया। तो ब्रिटिश को अब बिल्कुल है ना ये कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने कर लिया था। लेकिन क्या हुआ था, जर्मनी ने एक सिंथेटिक Indigo डेवलप कर ली, मतलब आर्टिफिशियल Indigo डेवलप करी जिसके प्राइस बहुत ज़्यादा कम थे। तो भाई सब नेचुरल Indigo की डिमांड खत्म हो गई। तो ब्रिटिशर्स ने सारे किसानों को बुलाया कि आइए आइए आइए, है ना, और उनसे बोला कि हम आपको इस एग्रीमेंट से मुफ्त मुक्त करते हैं, है ना, अब आपको इस एग्रीमेंट की कोई ज़रूरत नहीं, कोई आपको Indigo नहीं देना हमें। तो सब कुछ हो गया, ये मज़ा आ गया। <laughs> लेकिन भाई साहब मेन दिक्कत जब आई तब अंग्रेजों ने बोला अब आपको इसके लिए हमें कंपेंसेशन देना पड़ेगा, तब हम आपको मुक्त करेंगे। तो जो इलिटरेट पेजेंट्स थे उन्होंने बोला हटा सावन की घटा हो जाते मुक्त यार, है ना, बाद में मौका मिले ना मिले। लेकिन जो समझदार थे उन्होंने सोचा यार कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच ये कर रहे हैं तो इनको हमें यहाँ पर पैसे देने चाहिए, उल्टा हम दे रहे हैं तो ऐसा नहीं चलेगा। तो इनमें से एक किसान थे राजकुमार शुक्ला, जो यहाँ पर व्यथित हो गए और उन्होंने बहुत सारे लोगों से पूछा कि कौन हमारी मदद कर सकता है। तो लोगों ने बोल दिया गांधी जी आपकी मदद कर सकते हैं, है ना, ये आपको इमेज में दिख रहे हैं राजकुमार शुक्ला जी। तो ये जाते हैं गांधी जी के पास। तब 1916 का लखनऊ में इंडियन नेशनल कांग्रेस का कन्वेंशन चल रहा था ना, अधिवेशन चल रहा था। तो गांधी जी वहाँ पर थे, राजकुमार शुक्ला जी वहाँ पर गांधी जी से मिलते हैं। गांधी जी से मिलकर और गांधी जी से बोलते हैं कि आप हमारी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो। अब यार गांधी जी बहुत बड़े नेता थे और बहुत सारे लोग उनके पास आते थे, अब किस किस की प्रॉब्लम सॉल्व करने गांधी जी जाएँ, तो गांधी जी तब तो इतना उस पर रेस्पॉन्ड नहीं करते हैं। लेकिन राजकुमार शुक्ला बहुत ज़्यादा डिटरमिंड थे, रेजोल्यूट थे। तो वो क्या करते हैं, जहाँ पर भी गांधी जी जाते हैं वहाँ पर पीछे पीछे चले जाते हैं। अब यार गांधी जी देखते हैं कि यार कौन है यार इतना बड़ा फैन जो कि बार बार आ जाता है। तो फिर गांधी जी उससे उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। उनसे बोलते हैं कि अब कलकत्ता में मैं जाऊँगा, वहाँ से अपन साथ में चल चलेंगे बिहार। तो गांधी जी उसके इस एटीट्यूड से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होते हैं राजकुमार शुक्ला के, यार कितना इंटरप्राइजिंग और परसिस्टेंट एटीट्यूड है इसका, इसके लिए तो कुछ करना ही पड़ेगा। तो फिर दोनों बोर्ड करते हैं ट्रेन और पटना में आते हैं। राजकुमार शुक्ला जो थे वो राजेंद्र प्रसाद जी के घर जाया करते थे ना। राजेंद्र प्रसाद जी जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति रहे, है ना, तो उस टाइम पे लॉयर थे बहुत ही फेमस, तो उनके पास अपनी शिकायत लेके जाते थे और गरीब किसानों के साथ। अब की बार गांधी जी उनके साथ वहाँ पर जाते हैं। गांधी जी बहुत ज़्यादा हम्बल और सिंपल लुक उनका था, तो इस लुक को देखकर राजेंद्र प्रसाद जी के यहाँ पर जो काम करते थे लोग, उन्होंने इतना अच्छा व्यवहार नहीं किया गांधी जी के साथ। यहाँ तक कि गांधी जी के साथ अनटचेबिलिटी भी प्रैक्टिस करी गई है ना, छुआछूत।
तो गांधी जी इस चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा है ना दुखी हुए और उन्होंने सोचा कि यार सबसे पहले तो हमें इन लोगों के लिए कुछ करना पड़ेगा ना, अंग्रेजों से तो बाद में लड़ेंगे, पहले अपने ही लोगों को यहाँ पर सही करना पड़ेगा। गांधी जी अब सिंस नए थे उस एरिया में, तो पहले पूरा वो सर्वे करते हैं, पूरी प्रॉब्लम को समझते हैं कि यार क्या समस्या है, फिर वो वहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और उस टाइम पे यार ब्रिटिश गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा सख्त थी उन लोगों के खिलाफ, उन लोगों के लिए जो कि यहाँ पर नेशनल लीडर्स को अपने पर शेल्टर करते हैं ना, क्योंकि अंग्रेज नहीं चाहते थे कि कोई भी विद्रोह हो। गांधी जी का जो अराइवल था चंपारण में भाई साहब पूरी एकदम वाइल्ड फायर की तरह, आग की तरह फैल गया और बहुत सारे लॉयर्स गांधी जी के साथ मिलने आए। तो जब लॉयर मिलने आए तो जितने भी अपने किसान थे उन्होंने बोला अरे ये लॉयर्स ये तो बहुत बड़े वाले हैं, है ना, ये खुद हमसे बहुत ज़्यादा फीस लेते हैं जब हम हम कोई भी केस इनके पास लेके जाते हैं और फिर ये हमें जिताते भी नहीं हैं। तो गांधी जी बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए कि यार ऐसा करोगे यार तुम तुम भी अपने हो ये भी अपने हो, तो इनके लिए तुम्हें तो और कम प्राइस में करना चाहिए। तो गांधी जी थोड़ा बहुत उनको डांट भी लगा देते हैं। Then he stressed on counselling as this would give the peasants enough confidence to fight the fear. तो गांधी जी इतना तो समझ गए थे कि यार सिर्फ और सिर्फ uh, अंग्रेजों को सीधा सीधा है ना कुछ बोलने से कुछ होगा नहीं, मेन हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, जितने भी इन गरीब किसान हैं इनके कॉन्फिडेंस को बढ़ाना पड़ेगा कि बाई चांस अगर मैं यहाँ से चला भी जाऊँगा तो भी ये अपने दम पर फाइट कर सकें। तो फिर गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी ब्रिटिश कमिश्नर से मिलने जाते हैं। ब्रिटिश कमिश्नर जो थे तिरहुत के, वो उनको बोलते कि गांधी जी हम आपकी मदद नहीं कर पाएंगे और आपके लिए बेस्ट यही होगा कि आप यहाँ से निकल जाएं। तो गांधी जी तब तो वहाँ से निकल के आ जाते हैं, लेकिन फिर वो सोचते कि नहीं अब मैं मोतिहारी जाऊंगा और वहाँ पर जाकर बड़े जो इनका कमिश्नर है उससे बात करूंगा, सुप्रिंटेंडेंट से बात करूंगा। तो गांधी जी जब मोतिहारी के लिए जा ही रहे होते तो रास्ते में उनको रोक लिया जाता है, है ना। सुप्रिंटेंडेंट का मैसेज आता है कि नहीं आप इससे आगे नहीं जा सकते। गांधी जी उस ऑर्डर को फॉलो नहीं करते, ऑर्डर को फॉलो नहीं करते तो अगले दिन गांधी जी के पास कोर्ट से एक चिट्ठी आ जाती है कि गांधी जी आपको कोर्ट में बुलावा आया है क्योंकि आपने इस ऑर्डर को नहीं माना है। तो अब सभी लोगों को टेंशन हो जाती है कि अरे यार गांधी जी कहीं जेल ना चले जाएं। ठीक, तो अगले दिन क्या होता है, बहुत बड़ी संख्या में लोग गांधी जी के समर्थन में आ जाते हैं कोर्ट के बाहर। अब ब्रिटिशर्स भी सारी चीज़ों को देख के हक्के बक्के हो जाते हैं, क्राउड बिल्कुल कंट्रोल के बाहर हो जाता है। तो फिर गांधी जी की मदद ली जाती है। गांधी जी जैसे तैसे उस क्राउड को कंट्रोल करते हैं। अंग्रेज भी समझ गए थे भाई साहब आज अगर इनको पनिशमेंट दी तो तो बहुत दिक्कत हो सकती है। <clears throat> इतने में सभी लॉयर्स भी गांधी जी के सपोर्ट में आ जाते हैं कि अरे यार एक बंदा जो कि बाहर का है, जिसका यहाँ से कुछ लेना देना नहीं है, वो भी अगर हमारी मदद कर सकता है तो हम तो बिल्कुल समर्थन में आ ही सकते हैं। तो सारे लॉयर्स गांधी जी के समर्थन में आ गए और उसी टाइम पे गांधी जी ने बोला the battle of Champaran is won, है ना। अब सारे लोग एक हो चुके हैं, अब भाई साहब अंग्रेजों को झुकना ही पड़ेगा। और फिर अंग्रेजों को झुकना पड़ता है, वो गांधी जी को बाइज्जत बरी कर देते हैं, है ना। और उसके बाद फिर एक एग्रीमेंट होता है, अंग्रेज और गांधी जी एक टेबल पे आते हैं और वहाँ पर गांधी जी पहले डिमांड करते हैं कि यार जो भी आपने रुपए लिए हैं उन गरीब किसानों से उसका पचास परसेंट अमाउंट ऑफ रिफंड करो, है ना, सारा तो मैं मांग नहीं रहा हूँ लेकिन पचास परसेंट कर दो। तो सारे अंग्रेज़ सोचते हैं कि अरे यार अगर गांधी जी को हम, है ना, थोड़ा इनके साथ निगोशिएट करेंगे तो शायद ये मना ही कर दे कि वाह नहीं चाहिए तुम्हारा, है ना। तो बोलते हैं गांधी जी हम पच्चीस परसेंट देंगे। गांधी जी झट से हाँ कर देते हैं, लो भाई पच्चीस परसेंट तुम वापस कर दो इनको। तो इससे क्या एक मैसेज जाता है, तो इससे एक मैसेज जाता है कि यार गांधी जी ने बहुत, है ना, मतलब मशक्क़त करके और एकदम अपने कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट से, निगोशिएशन से क्या करा, अंग्रेजों को झुका दिया। और सारे लोगों के अंदर एक ये रह गया कि भाई ये अंग्रेज ऐसे लोग नहीं जिनको अपन हरा नहीं सकते, इनको हरा सकते हैं, बस आपको सत्य अहिंसा का साथ चाहिए। उसके बाद फिर गांधी जी का भी बहुत बड़ा कद नेशनल पॉलिटिक्स में भी हुआ। <clears throat> अब गांधी जी ने जो पहले देखा था कि यार, है ना, सोशली भी इनको अपलिफ्ट करना पड़ेगा क्योंकि समाज में बहुत ज़्यादा बैकवर्डनेस है। तो गांधी जी वहाँ पर एजुकेशन, हेल्थ, हाइजीन इन सभी की भी व्यवस्था करते हैं पुअर पेजेंट्स के लिए और उनको सेल्फ रिलायंस का पाठ पढ़ाते हैं। सेल्फ रिलायंस मतलब क्या होता है, आत्मनिर्भरता। तो एक सी एफ एंड्रूस नाम के एक व्यक्ति थे, है ना, तो सी एफ एंड्रूस नाम के जो व्यक्ति थे वो वहाँ पर मदद करने के लिए बोलते हैं कि हम मदद कर देंगे, तो लेकिन गांधी जी बोलते हैं कि नहीं आपकी मदद नहीं चाहिए, ये खुद कर लेंगे। ठीक है, स्लाइड का मैंने आपको बता ही दिया कि तिरहुत वो जाते हैं, गांधी जी है ना वो को बोलते हैं कि नहीं आप, आप वापस लौट जाइए। फिर वो सुपरिंटेंडेंट से मिलने जा रहे होते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है, डिसोबे कर देते हैं, ऑर्डर आता है कि आप नहीं जा सकते और फिर वो पूरा कोर्ट वोर्ट चलता है, है ना, ये सारी चीज़ हमने देख ली। और इस तरह से गांधी जी के सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के यहाँ पर क्या होती है, जीत होती है और पच्चीस परसेंट रिफंड लेने में भी गांधी जी कामयाब हो जाते हैं। <clears throat> अब गांधी जी के साथ और भी उनके जो शहर और लोग थे जैसे महादेव देसाई, नरहरि पारिख, है ना, गांधी जी की खुद वाइफ जो होती, उन्होंने वहाँ पर क्या किया, उन्होंने बिल्कुल चंपारण के लोगों के लिए काम किया और सेल्फ रिलायंस का पाठ उनको पढ़ाया। अब एक प्लॉट मैं आपको बता देता हूँ, कई बार आपको एग्जाम में सीधा प्लॉट लिखने के लिए आ जाता है। तो ये जो स्टोरी Indigo हाईलाइट करती है condition of poor share cropper, ठीक है, चंपारण के शेयर क्रॉपर्स की कंडीशन के बारे में पर बताया जाता है। चंपारण डिस्ट्रिक्ट को गवर्न किया जाता था अंग्रेजों के द्वारा और जो इंडियन टेनेंट्स थे वो अंग्रेज के जितनी भी ज़मीन पर वहाँ पर काम करते थे। लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट हुआ ही था पंद्रह परसेंट के वहाँ पर उनको Indigo को ग्रो करना था और पूरी पंद्रह परसेंट पे जो भी क्रॉप उगाएंगे उनको एज ए कंपेंसेशन देना था। अब ये तो भाई सब अत्याचार था एक तरह से तो। लेकिन फिर जर्मनी ने जैसे सिंथेटिक Indigo उगाई तो उसके बाद फिर क्या हुआ, उसके बाद अंग्रेजों की वो ये नीड नहीं रही, तो फिर अंग्रेजों ने बोला कि चलो अब इस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर देते हैं। इस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करने से राजकुमार शुक्ला खुश नहीं थे कि भाई हम क्यों पैसे दें, तो गांधी जी के पास वो जाते हैं, गांधी जी उनसे मुलाकात फिक्स करते हैं, फिर गांधी जी चंपारण में आने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब शुरू शुरू में तो है ना यहाँ पर गांधी जी को भी थोड़ा सा अनटचेबिलिटी और बाकी सारी चीज़ें फेस करनी पड़ी, लेकिन गांधी जी ने अच्छे से लड़ाई लड़ी और लास्ट में अंग्रेजों को अपने घुटने पर झुका दिया। Then Gandhi ji ने फिर एजुकेशन, हेल्थ, हाइजीन के लिए भी काम किया।
थीम क्या है? तो गांधी जी यहाँ पर पूरा फोकस इस चैप्टर का है इफेक्टिव लीडरशिप पे, कि अगर कोई इफेक्टिव लीडर है तो वो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। एंड यहाँ पर सजेस्ट किया जाता है solution to any problem without causing harm. ठीक है, गांधी जी का नॉन वायलेंस और सत्य का प्रिंसिपल था ही कि किसी को हार्म मत पहुँचाओ तो भी आप अपना सोल्यूशन को निकाल सकते हो। ये स्टोरी जस्टिफाई करती है प्रॉब्लम जो कि पुअर पेजेंट्स के द्वारा फेस की जाती है। और यहाँ पर story states the fact that the fight for any social cause never goes unpaid. ठीक है, तो अगर आप कोई भी फाइट करते हो सोशल कॉज के लिए तो कहीं ना कहीं उसका आपको बेनिफिट मिल ही जाएगा। कैरेक्टर से पहला है कैरेक्टर स्केच आ जाता है भाई साहब राजकुमार शुक्ला का। तो वो एक पेजेंट था चंपारण डिस्ट्रिक्ट में और he was tired of the rigid rule of the Britishers. तो ब्रिटिशर्स के रिजिड रूल से वो बहुत ज़्यादा थक चुका था। And though he lacked education, लेकिन उसके एक्शंस एकदम बोल्ड थे। देन इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो गांधी जी के पास जाता है और जब तक वो गांधी जी मान नहीं जाते तब तक वो उनके पीछे ही लगा रहता है। अब गांधी जी राजकुमार शुक्ला के साथ आते हैं, है ना, और फिर आगे की कहानी तो आपको पता ही है कि वो पूरा लड़ते हैं साल भर के लिए और सेल्फ रिलायंस का पार्ट उनको पढ़ाया जाता है। देन टाइटल का सिग्निफिकेंस आ जाता है कि आप बताइए कि क्या ये जो टाइटल है Indigo ये सही है फिर नहीं? तो बिल्कुल भाई साहब ये जो कंप्लीट टाइटल एकदम सही है, क्योंकि चंपारण डिस्ट्रिक्ट की एक कहानी है 1916 की और यहाँ पर टायरनी ऑफ रिच लैंडलॉर्ड्स है ना, मतलब एक जो एक तरफा राज रहता है रिच लैंडलॉर्ड्स का, उसको बताया गया है। और ये जो टाइटल है Indigo, ये एम्फेसाइज करता है कि कैसे एक्सप्लॉयटेशन किया जाता था पुअर Indigo फार्मर्स का, है ना। फिर आगे आपको कहानी वो लिखनी पड़ेगी कि 15% ज़मीन पर उनको Indigo उगानी पड़ती थी, फिर जैसे ही सिंथेटिक Indigo आ गया तो फिर उसकी ज़रूरत नहीं रही और अंग्रेजों ने कंपेंसेशन मांगना स्टार्ट कर दिया और फिर गांधी जी ने लास्ट में इसके लिए लड़ाई की। बढ़ते अब हम आगे कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं। तो पहला है अपने पास who is the author of Indigo, तो Indigo चैप्टर के ऑथर कौन है? तो option number A Louis Fischer is the author of Indigo. Indigo एक एग्जर्ट है जिसको लिया गया है कौन सी किताब से? The life of Mahatma Gandhi से। Then what is the message जो कि कन्वे किया जाता है यहाँ पर कि वाइस और करेजियस लीडरशिप से किसी प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जाता है, तो ऑप्शन सी। महात्मा गांधी क्यों चंपारण में लड़ाई लड़ते हैं? To secure justice for the oppressed people. ठीक। देन uh, पांचवा प्रश्न है कि why does Gandhi ji fight in Champaran, क्या वो सिग्निफाई करती है? तो ये पावर ऑफ इफेक्टिव लीडरशिप बताती है। कुछ क्वेश्चन है जिनको हम देख लेते हैं कि why did Rajkumar Shukla met Gandhi ji, तो अपने को पता ही है कि राजकुमार शुक्ला चंपारण डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं और वो गांधी जी से इसलिए मिलते हैं क्योंकि अंग्रेजों ने वो 15% वाला जो कंपेंसेशन है, है ना, वो क्या किया, उसके थ्रू अत्याचार किया वहाँ के लोगों पे। तो इससे राजकुमार शुक्ला खुश नहीं थे और वो चाहते थे कि गांधी जी उनकी मदद करें इस सिचुएशन से बाहर आने में। गांधी जी कैसे हेल्प करते हैं? तो गांधी जी यहाँ पर उनकी हेल्प करते हैं by fighting for their rights और उनको लास्ट में सेल्फ रिलायंट भी बनाते हैं।
देन सैंपल पेपर में क्या प्रश्न पूछा गया है कि राजकुमार शुक्ला के जो एफर्ट थे उन्होंने they resulted in Gandhi fight for the farmer cause, ये शोकेस करता है क्या? तो ये शोकेस करता है क्या? ये शोकेस करता है enterprising and persistent efforts of Rajkumar Shukla. Previous year में क्या प्रश्न पूछा गया था कि गांधी जी क्यों एग्री कर जाते हैं पच्चीस परसेंट के लिए? गांधी जी को भाई सब सौ परसेंट के लिए लड़ना था ना, लेकिन गांधी जी भाई शुरू में पचास मांगते हैं, पच्चीस पे इसलिए सेटिस्फाई हो जाते हैं वो, क्योंकि उनका मेन एम पैसा नहीं था, उनका मेन एम था कि हम ब्रिटिशर्स को झुकाएं ताकि लोगों के मन में जो ब्रिटिशर्स का फियर है वो दूर हो जाए। Then Gandhi ji, how was Gandhi ji able to influence the lawyers, कैसे वो इन्फ्लुएंस करते हैं? तो गांधी जी यार इतनी सेल्फलेस सर्विस उनकी रहती है कि यार ये बाहर का व्यक्ति अगर यहाँ के लोगों के लिए कर सकता है तो हम तो कर ही सकते हैं। तो इस तरह से लॉयर्स इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और फिर गांधी जी बोलते हैं कि the battle of Champaran is won. कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, राजकुमार शुक्ला को रेजोल्यूट क्यों बोला गया है? क्योंकि भाई साहब राजकुमार शुक्ला हर जगह गांधी जी को फॉलो करते हैं, जब तक समस्या का समाधान नहीं होता है तब तक वो उनके पीछे ही रहते हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चन है अपने पास कि यहाँ पर इसको आप सॉल्व कीजिएगा कि how did Gandhi ji react to the commissioner's advice, है ना। कमिश्नर ने बोला था कि भाई साहब आप निकल जाओ, तो गांधी जी ने कैसे रिएक्ट किया? तो वही गांधी जी ने उसको फॉलो नहीं किया और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की वहाँ से एक तरह से स्टार्टिंग हो गई, है ना। गांधी जी ने और सोचा कि हम यहाँ नहीं, अब बड़े वाले मोतीहारी के कैपिटल में जाएंगे और वहाँ पर जाके अंग्रेज से मिलेंगे, ठीक। तो फिर वो ऑर्डर आ ही जाता है और गांधी जी उसको अवहेलना करते हैं, उसकी फॉलो नहीं करते हैं, तो फिर कोर्ट में उनको जाना पड़ता है। लॉन्ग आंसर प्रश्न है कि कैसे गांधी जी की लाइफ में टर्निंग पॉइंट था, आपको बताना है। तो यार देखो, गांधी जी ने इनजस्टिस के खिलाफ यहाँ पर लड़ाई लड़ी, इसमें आपको पूरी कहानी बतानी पड़ेगी वो पंद्रह परसेंट वाली। फिर गांधी जी यहाँ पर आते हैं, है ना, और अच्छे से लड़ाई लड़ते हैं। अब यहाँ से क्या होता है, गांधी जी का राइज होता है एज ए नेशनल लीडर, है ना, बहुत बड़े लीडर्स वो बन जाते हैं और बहुत सारे गरीब लोगों का साथ गांधी जी को मिल जाता है। तो सबका साथ लेकर वो चलते हैं और फिर लास्ट में भारत को आज़ाद करवाते हैं। एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, यहाँ पर इसको भी अपन देख लेते हैं। तो who was Rajkumar Shukla? Rajkumar Shukla basically एक पेजेंट था, option C. Whom was he speaking to, है ना, सो ये महात्मा गांधी से बात कर रहा होता है। Why did he request the addressee to come to district? To sort the problem of, या फिर to sort the problem of share croppers, ठीक है, शेयर क्रॉपर्स की व्यथाओं को दूर करने के लिए। चंपारण कहाँ पर रहता है ये अपने ने देखा था, फुट हिल्स ऑफ हिमालय में लाई करता है ना, बिल्कुल वहाँ पर नेपाल के नीचे और बिहार के अंदर। अब एक क्वेश्चन बैंक है, ठीक है, जब आप इस कंप्लीट चैप्टर की पीडीएफ डाउनलोड करोगे डिस्क्रिप्शन में तो वहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम flamingo के चैप्टर सिक्स पोएट एंड पेनकुक को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहे इस वीडियो को, इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही कमाल कमाल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं।
तो Start करते हैं हमारे मिशन हंड्रेड को और लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। ये जो चैप्टर है ये है चैप्टर नंबर सिक्स और इसका नाम है Poets And Pancakes. तो देख लेते हैं कि क्या क्या हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है। तो हम देखेंगे ऑथर के बारे में, प्लॉट, थीम और कैरेक्टर्स को देख लेंगे हम, क्योंकि यार सीधा सीधा एग्जाम में आ जाता है। फिर हम देखेंगे सेटिंग, टाइटल और समरी। तो इस वाले चैप्टर को लिखा गया है अशोक मित्रन के द्वारा, जो कि एक बहुत ही फेमस तमिल राइटर हैं, और ये
एक टाइम पर जेमिनी स्टूडियो, जो कि एक बहुत ही फेमस स्टूडियो है फिल्म मेकिंग के लिए, उससे एसोसिएटेड थे। तो ये बताते हैं कि कैसे यार वेरियस एलिमेंट्स जो हैं जेमिनी स्टूडियो के, वो एक साथ मिलकर उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए काम करते हैं। और यहाँ पर जिक्र किया जाता है एक पैनकेक कंपनी का, जो कि एक मेकअप कंपनी है। एंड uh, इसमें बिल्कुल बताया जाता है कि कैसे ये सारे एलिमेंट्स एकदम एक साथ आते हैं और इस फिल्म प्रोड्यूसिंग कंपनी को एकदम सक्सेसफुल बनाते हैं। ये जो लेसन है ये अशोक मित्रन की किताब माय ईयर्स विथ बॉस से लिया गया है। तो अगर हम थोड़ा और डिटेल में जाने ऑथर के बारे में, तो अशोक मित्रन का जन्म 1931 में सिकंदराबाद, जो कि आज के हैदराबाद में पड़ता है, वहाँ पर हुआ था, है ना। ऑथर के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड जानने से होता है कि हमें पता लग जाता है कि क्या उसकी स्टाइल ऑफ राइटिंग है। उनका जो पेन नेम है ये अशोक मित्रन है, लेकिन उनका जो एक्चुअल नेम था वो था जगदीश त्यागराजन। देन वो एक बहुत ही रिनॉर्ड तमिल राइटर हैं और साहित्य अकेडमी अवार्ड उनको मिल चुका है। इनका जो एक्सपीरियंस है यार वो फिल्म मेकिंग इंडस्ट्री में बहुत अच्छा है और ये न्यूज़पेपर के लिए आर्टिकल्स लिखा करते थे। देन लेटर इनके जो कॉलम्स थे उनको एक बुक के रूप में ट्रांसलेट किया गया और इस बुक का नाम था माय ईयर्स विद बॉस। इनके बॉस कौन थे? एस एस वसन, जो कि जेमिनी स्टूडियो के ऑनर थे। देन इनके जो मेजॉरिटी ऑफ वर्क्स थे, है ना, उनको ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में एंड uh, जैसे ही इनका ट्रांसलेशन हुआ तो फिर पूरी दुनिया ने इनको पढ़ा और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट शब्द जिनको आप अपनी परीक्षा में यूज़ करेंगे। तो पहला शब्द है स्टेबल्स। स्टेबल्स मतलब होता है एक ऐसी बिल्डिंग जहाँ पर घोड़ों को रखा जाता है। रिमोट कॉर्नर मतलब बिल्कुल एक ऐसा एरिया शहर का जहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं। मेड इन, मेड इन का मतलब होता है एक यंग वुमेन जो कि आपको इमेज में दिख रही है। इनकार्डेंसेंट, इसका मतलब होता है एक लाइट जो कि इमिट हो रही है, है ना। जैसे पहले हम इस तरह के बल्ब्स को यूज़ करते थे, वो पीले वाले बल्ब। मिजरी, मिजरी का मतलब होता है स्टेट, स्टेट और feeling of great physical mental distress, है ना, या फिर डिस्कम्फर्ट फील करना, उसको हम बोलते हैं मिजरी। देन इसके बाद अगला शब्द है हाइडियस। हाइडियस मतलब एक्सट्रीमली अगली। Then क्राइमसन ह्यू, इसका मतलब होता है डीप रेड कलर, ठीक है, ये एक शेड है कलर का। देन नेक्स्ट है अपने पास पोशंस, इसका मतलब होता है एक लिक्विड मिक्सचर। क्यूबिकल मतलब एक छोटा सा एरिया पार्टीशन किया हुआ जहां पर जनरली ऑफिस एम्प्लॉयज बैठते हैं। बार्जिन, इसका मतलब होता है to walk into room quickly, ठीक है, किसी भी रूम के अंदर क्विकली जाना। एनलाइटेंड मतलब होता है हैविंग और showing a rational modern well informed outlook, है ना, मतलब किसी भी चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी होना। एपिक मतलब होता है एक बहुत ही लॉन्ग और आरडीएस टास्क, है ना, जैसे आपके एपिक होते हैं रामायण महाभारत, तो ये सब एपिक्स हैं।
Then कोवर्टली मतलब होता है सीक्रेटली, वाउस मतलब होता है डिस्ट्रेस, है ना, डिस्ट्रेस मतलब, अ, किसी भी परेशानी में पड़ जाना। Then, uh, ignominy, इसका मतलब होता है पब्लिक शेम, है ना, या किसी भी चीज़ पे डिसग्रेस आपको मिलना, है ना, आपकी निंदा होना। कॉन्ट्ररी का मतलब होता है इन अपोजिट, है ना, कि जैसे बोलते हैं ना कॉन्ट्ररी टू दिस, तो मतलब in opposite of this. Then virtue मतलब होती है अच्छी क्वालिटीज़। Then effluent का मतलब होता है एकदम wealthy. Having a hand in, इसका मतलब है कि आप किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व हैं। अब देख लेते हैं इस कंप्लीट चैप्टर की समरी को। मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जो कि आपकी एग्जाम में आंसर राइटिंग करने में आपकी मदद करेंगे। तो ये जो लेसन है अशोक मित्रन के द्वारा लिखा गया है और इसके अंदर वो जेमिनी स्टूडियो की यहाँ पर बात करते हैं जिसको 1940 में फाउंड किया गया था और यही पूरे इस चैप्टर की स्पॉटलाइट में रहता है। वो Start करते हैं by making a mention of Pancake. तो पेनकेक एक बहुत ही फेमस मेकअप ब्रांड है जिसको जेमिनी स्टूडियो में बिल्कुल ट्रकों में ऑर्डर किया जाता था। भाई अब मेकअप पे ही टिकी हुई है पूरी इंडस्ट्री, तो ट्रक भर भर के मेकअप्स आते थे। And then he talk about the plight of actors and actress, है ना। प्लाइट मतलब होता है एक दयनीय कंडीशन में पहुंच जाते थे एक्टर एंड एक्ट्रेस जब जो मेकअप मैन थे, है ना, वो बहुत ज़्यादा इंटेंस लाइट्स में, आपने देखा होगा आजकल भी जो वैनिटी वेंस रहती है उसमें बहुत सारी लाइट्स रहती है मिरर पे, है ना, हीटिंग लाइट्स, तो वो सब जब एक्टर्स के चेहरे पे पड़ती है तो भाई साहब बहुत ज़्यादा उनको बेकार लगता है और बहुत ज़्यादा गर्मी उनको सहनी पड़ती है। तो इसी प्लाइट के बारे में, इसी व्यथा के बारे में एक्टर एक्ट्रेसेस की वो बताते हैं। जो मेकअप डिपार्टमेंट था अकॉर्डिंग टू हिम यूज़ करता था हीप्स ऑफ मेकअप, है ना, बिल्कुल, अ, बहुत ज़्यादा ज़्यादा मेकअप, जैसा आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है भाई साहब, इस तरह का मेकअप छाप दिया करते थे। और एक टॉन्ट मारा जाता है कि इससे और एक्टर और एक्ट्रेस जो मतलब असली सुंदरता है उनकी वो दब जाती थी और ज़्यादा अगली वो लगना Start हो जाते थे। शॉकिंगली वो बताता है about the office boy of the makeup department जिसका टास्क था to slap paint on the faces of the players at the time of crowd shooting. ठीक है, तो एक ऑफिस बॉय के भी बारे में यहाँ पर जिक्र किया जाता है जिसका काम था कि जो पीछे वाले आर्टिस्ट होते थे उनका मेकअप करना। तो वहाँ पर बेसिकली क्या होता था, एक हायरार्की चलती थी जिसमें जो चीफ, अ, मेकअप करने वाला होता था वो मेन एक्टर का मेकअप करता था, फिर सेकंड नंबर पे जो होता था वो सपोर्टिंग एक्टर्स का मेकअप करता था, फिर उसके बाद और लोग जो कि जो पीछे आपके डांस करते हैं उनका मेकअप करते थे। Now he was a poet and had joined the studio in the hope of becoming a actor, screen writer, director और लिरिसिस्ट। ठीक है, तो इस ऑफिस बॉय के बारे में बताया जा रहा है कि उसने ज्वाइन तो एज अ पोएट किया था, फिर उसने सोचा मैं एक्टर बन जाऊंगा, स्क्रीन राइटर बन जाऊंगा, डायरेक्टर बन जाऊंगा, लिरिसिस्ट बन जाऊंगा, और लास्ट में क्या कर रहा था वो, वो जो पीछे लोग खड़े रहते हैं, जो पीछे नाचते हैं, उनका मेकअप कर रहा था। इन those days author भी वहीं पर काम करता था जेमिनी स्टूडियो में। हालांकि उसका कोई फिल्म मेकिंग में कोई डायरेक्ट रोल नहीं था, लेकिन उसका काम था न्यूज़पेपर की कटिंग्स को कलेक्ट करना और फिर बाद में जिस भी न्यूज़पेपर के लिए वो काम करता था उसमें आर्टिकल्स को छापना।
Thus, office boy would come in time and again and uh, to bother him with his complaints. तो ऑफिस बॉय आता रहता था, है ना, क्योंकि देखो यार सपने बहुत बड़े थे, एक्टर डायरेक्टर, और क्या कर रहा था, छोटे मेकअप मैन का रोल वो कर रहा था। तो कंप्लेंट्स थी, वो आता था ऑथर के पास उसके क्यूबिकल में। Now he was well convinced that the reason behind his misery was Subbu. अब यहाँ पर एक और नए कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया है, कोट्टमंगलम सुब्बू। तो वो बताता है कि यार मेरी इस पूरी मिजरी के कारण सुब्बू ही है। He thought Subbu had an advantage because he was born a Brahmin. कि यार सुब्बू, ये जो सुब्बू है इतना एडवांटेज इसको इसलिए मिल रहा है क्योंकि ये ब्राह्मण है। And Subbu was a resourceful man whose loyalty made him stand out. ठीक है, था तो ये कोई ज़्यादा बड़ा आदमी नहीं, लेकिन इसकी पहुंच बहुत बड़ी थी, है ना, डायरेक्ट मालिक से इसकी पहुंच थी, तो इसलिए इसकी इतनी इंपॉर्टेंस थी उस स्टूडियो के अंदर। He was tailor made for films and it was difficult to imagine film making without him, है ना। तो यहाँ पर ऐसा लगता था कि भाई ये फिल्म बनाने के लिए ही बना है, और ये सभी को गाइडेंस देता था सुब्बू, एक्टर्स हो गए, एक्ट्रेस हो गए, डायरेक्टर हो गए, सबको गाइडेंस दे दिया करता था ये। Now he was very welcoming and was known for his hospitality. बहुत ज़्यादा अच्छा इसका व्यवहार था। Just like other peoples at the Gemini studio, वो भी पोएट्री में इंटरेस्टेड था, है ना। इससे क्या पता लगता है हमें कि वहाँ के बहुत सारे लोग पोएट्री में इंटरेस्टेड थे। स्टोरी डिपार्टमेंट में वो काम किया करता था, which also consisted of a lawyer. अब एक और कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया है कि भाई साहब यहाँ पर एक लॉयर भी था, और people generally called him the opposite of legal practitioner. Legal practitioner मतलब लॉ के साथ चलने वाला, और ये लॉयर था जो कि लॉ के अपोजिट चलता था। He was a logical and neutral man amidst a room full of dreamers. ठीक है, और वही एक ऐसा आदमी था जो कि थोड़ा लॉजिक से सोचता था, है ना, वो अपनी कौटिल्य बुद्धि लगाता था, चाणक्य नीति, है ना। बाकी सब तो बहुत ड्रीमर थे, अरे एक्टर बनूंगा, सलमान खान बनने आया हूँ मैं। Then uh, Ashok Mitran then describes how Gemini Studio got a chance to host a group of international performers. ठीक है, तो एक बार इंटरनेशनल परफॉर्मर्स आए जिसका था मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी। ठीक है, तो कुछ लोग आए कि हम आपके यहाँ पर शूट कर लें क्या, हम परफॉर्म कर लें क्या, तो परमिशन दे दी जाती कि हाँ आप परफॉर्म कर लो। Though the plot and messages were not complex, उनके set and costumes were near to perfection. ठीक है भाई साहब, भले ही स्क्रिप्ट इतनी अच्छी नहीं हो वो जो इंटरनेशनल आर्टिस्ट आए थे उनकी, लेकिन भाई जो गजब के कॉस्ट्यूम्स उन्होंने पहनी, एकदम परफेक्ट कॉस्ट्यूम्स, एंड इतनी परफेक्ट थी कि भाई साहब बहुत सालों तक उस तरह की चीज़ों को तमिल प्लेज में डिस्प्ले किया गया। एंड uh, वो जो सारा कंसेप्ट था, है ना, उसको इनहेरिट किया गया था जोथम वैली। तो जोथम वैली एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह है, है ना, तो उस तरह के बैकग्राउंड सीनरीज वो सब लगाया करते थे तमिल प्लेस में भी। तो एम आर ए ये जो आर्मी आई है ना, इसके बाद फिर आते हैं स्टेपन स्पेंडर। तो इन्होंने भी एक बार विजिट किया था आपके जेमिनी स्टूडियो को। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके सिलेबस की कौन सी पोएम है जो कि स्टेपन स्पेंडर ने लिखी है।
Now, people had hardly heard of him and uh, they could not even connect with him due to linguistic barriers. तो स्टेफन स्पेंडर आए थे, वहाँ पर उन्होंने परफॉर्म किया। भाई साहब वहाँ के लोग तो सारे है ना चेन्नई वाले लोग थे, तो उनको ज़्यादा अच्छे से इंग्लिश नहीं आती थी, या जो जिस भाषा में जिस एसेंट में वो बोल रहा था वो नहीं आता था, तो लोगों को हार्डली समझ में आया कि भाई ये कौन है और क्या बोल रहा है। Now it was not until a few years later that Ashok Mitran saw his name in a book and realized who he actually was, है ना। तो यहाँ तक कि अशोक मित्रन को खुद को ज़्यादा आइडिया नहीं था कि ये कौन है। और बाद में उसने एक बार कहीं जा रहा था, एक किताब में देखा, अरे भाई ये स्टेफन स्पेंडर ये इतना फेमस है क्या, ये तो आया था अपने यहाँ पे। तो उसको रियलाइज़ हुआ कि अच्छा ये आया था अपने यहाँ पे। और इस प्रकार से ये वाला स्टोरी होती है समाप्त। अब प्लॉट मैं आपको बता देता हूँ, तो ये प्लॉट आप सीधे अपने सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में लिख सकते हो क्योंकि पॉइंट वाइज मेंशन है, है ना। तो अशोक मित्रन जेमिनी स्टूडियो में जॉब करते थे, न्यूज़पेपर कटिंग वो इकट्ठा करते थे। उनको क्यूबिकल वहाँ पर दे रखा था जिसमें और जो वहाँ के जेमिनी स्टूडियोज़ के वर्कर्स थे वो आते थे और अपनी कंप्लेन बताते थे उनको। देन राइटर एक मेकअप ब्रांड के बारे में बताता है, है ना, जो कि ऑथर के अनुसार और ज़्यादा अगली बना देता था किसको, जितने भी वहाँ के एक्टर एंड एक्ट्रेसेस हैं उनको। देन वहाँ पर एक हायरार्की भी देखने को मिलती थी स्टूडियो के अंदर, जैसा मैंने आपको बताया मेकअप आर्टिस्ट की, है ना, जो सबसे बड़ा मेकअप आर्टिस्ट है वो सबसे बड़े एक्टर की यहाँ पर मेकअप पुताई करेगा। देन राइटर मेंशन करता है एक ऑफिस बॉय को जिसके भाई बहुत ही बड़े बड़े ख्वाब थे, वो एक एक्टर बनना चाहता था, डायरेक्टर बनना चाहता था, लेकिन अभी जो जॉब कर रहा था वो भाई साहब कंप्लीटली डिफरेंट थी, है ना, जो सबसे पीछे लोग रहते हैं उनका वो मेकअप कर रहा था। Then writer also point out करता है रोल जो कि कोट्टमंगलम सुब्बू ने यहाँ पर प्ले किया है कि वो एक ब्राह्मण था और उसके अंदर इतनी सारी क्वालिटीज़ थी जिससे सारे लोग इम्प्रेस रहते थे। हालांकि अब सिंस इतना लोग इम्प्रेस हैं तो कुछ लोग जलेंगे भी सही। वो बहुत फेमस फिगर था जेमिनी स्टूडियो का। देन यहाँ पर एक कंसेप्ट ऑफ कम्युनिज्म भी बताया गया है जो कि स्टूडियो में प्रोमिनेंट था ना। कम्युनिज्म क्या है, एक ऐसी फिलोसॉफी है जिसके अंदर जो कम्युनिटी के जितने भी रिसोर्सेस रहते हैं, जैसे अपना इंडस्ट्री हो गया है ना, और भी जितने भी रिसोर्सेज, रेलवेज हो गया, एयरवेज हो गया, सब लोग कोई एक व्यक्ति ऑन नहीं करेगा, उसको कौन ऑन करेगी, पूरी कम्युनिटी ऑन करेगी, ठीक है। तो कैपिटलिज्म का अपोजिट होता है। कैपिटलिज्म में क्या होता है, बड़ी बड़ी कंपनियां होती है और उनकी मोनोपोलीज होती है, जबकि कम्युनिज्म में क्या होता है, ऐसी कोई कंपनी वाला कंसेप्ट नहीं है, सब लोग मिलकर रिसोर्सेज को ऑन कर रहे हैं। तो उसमें बिलीव करते थे स्टूडियो के जितने भी लोग हैं। Then the moral rearmament army ने विजिट किया, वहाँ पर दो प्लेस करे और वो सिंस विदेश से आए थे तो उन्होंने एंटी कम्युनिज्म का वहाँ पर प्रचार कर दिया। देन जेमिनी स्टूडियो के अंदर फिर एक बार स्टेफन स्पेंडर भी आते हैं, जो कि उस टाइम पर तो लोगों ने किसी ने उसका ध्यान नहीं दिया, है ना, उनने स्पीचेस दी थी डेमोक्रेसी पे, फ्रीडम पे, लेकिन भाई लोगों को ज़्यादा पल्ले नहीं पड़ा because of the linguistic barriers. Later on visiting the British Council library, है ना, जब इस लाइब्रेरी में वो गए BCL में, तो फिर अशोक मित्रन ने देखा कि अरे भाई ये तो बहुत ही फेमस एडिटर हैं, दी एनकाउंटर के एडिटर हैं, एंड स्टेफन स्पेंडर या तो बहुत ही बड़ा नाम है विश्व में।
देन थीम क्या है इसकी, तो थीम है फेवरेटिज्म और हायरार्की की, है ना। हायरार्की बताई जाती है वर्क प्लेस में कि कैसे हायरार्की में काम चलता है, किसी को एकदम सीधा ऊपर उठने का मौका नहीं मिलता, और फेवरेटिज्म है जैसे सुब्बू का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। देन ये जो स्टोरी है वो रिवील करती है that people belonging to different strata of society कैसे वो फिर भी एक साथ मिलकर काम करते हैं, भले ही वो एक दूसरे को लाइक करें डिसलाइक करें, लेकिन at the end of the day Gemini studio अच्छे से चल रहा था। नाउ स्टोरी डिपिक्ट करती है इन रियलिटी के जो लाइफ है एक्टर और एक्ट्रेसेस की वो क्वाइट डिफरेंट रहती है ना। मेकअप रूम में उनका इतना स्ट्रगल करना पड़ता है, भले वो पर्दे पे कैसे ही दिखें। कम्युनिज्म प्रेवलेंट था जेमिनी स्टूडियो में, और जो एजुकेटेड पीपल थे वो जेमिनी स्टूडियो के वो बहुत प्राउड थे कि अरे हम कम्युनिज्म के कंसेप्ट को फॉलो करते हैं, है ना। और जेमिनी स्टूडियो में डेफिनेटली इसको प्रैक्टिस किया जाता था। अब कुछ कैरेक्टर्स है ना, कैरेक्टर स्केचेस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो पहला है अपना कोट्टमंगलम सुब्बू, भाई साहब इमेज भी यहाँ पर आपको दिख रही है। तो ये नंबर टू थे जेमिनी स्टूडियो में, नंबर वन तो उसके मालिक थे एस एस वसन, और उसके बाद इनका नंबर आता था क्योंकि बहुत ज़्यादा इंप्रेस थे इनसे मालिक जो थे, ब्राह्मण थे ये, एंड लॉयल हेल्पफुल थे और जेन्युइनली लव्ड बाय एवरीवन, है ना, लगभग सब लोग उनको प्यार करते थे, बहुत टैलेंटेड थे और ये मदद भी कर दिया करते थे बाकी एक्टर एक्ट्रेसेस डायरेक्टर सबकी। और ऐसा माना जाता था कि भाई ये कस्टम टेलर्ड है फिल्म के लिए, फिल्म इन्हीं के लिए, मतलब फिल्मों का जन्म हुआ है और या इनका जन्म फिल्मों के लिए ही हुआ है। कुछ और कैरेक्टर जैसे ऑफिस बॉय है ना, वो अपने चालीस के आसपास उम्र उसकी होगी और वो मेकअप करता था जो पीछे लोग रहते थे क्राउड शूटिंग का। देन वो चाहता था तो भाई डायरेक्टर एक्टर पोएट सब बनना, लेकिन ऐसे कुछ उसकी विशेष फुलफिल नहीं होती है। ही एनवीड सुबू, है ना, वो एनवी करना मतलब उसको जलन होती थी सुबू से कि यार ये भी अपने जैसा है लेकिन उसको कित, कितना लोग प्यार करते हैं। देन यहाँ पर एक लॉयर की बात बोली गई है जो कि यहाँ पर क्या करता था, लोगों के करियर बिगाड़ने का काम करता था, है ना। तो वो लॉ से न चलते हुए एंटी लॉ था वो, तो बिल्कुल बहुत सारे लोगों के करियर उसने बिगाड़े थे। And he always look lonely and helpless, है ना। और सिंस वो इतना ज़्यादा करियर लोगों के बिगाड़ता था तो हमेशा एकदम लोनली और हेल्पलेस ही वो रहता था। देन सेटिंग एंड टाइटल क्या है, तो ये स्टोरी का एकदम कुछ ऐसी पर्टिकुलर सेटिंग नहीं है। पोएट एंड पेनकेक्स इसका टाइटल एकदम रेलेवेंट है बिकॉज पेनकेक एक मेकअप ब्रांड है जिसको बिल्कुल बहुत ज़्यादा ट्रकों ट्रकों में मंगाया जाता था जेमिनी स्टूडियो के अंदर। इस स्टोरी के अंदर जो बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, है ना, वो मेकअप डिपार्टमेंट से ही बिलोंग करते हैं, तो इसलिए आप बोल सकते हो कि ये जो टाइटल है पोएट एंड पेनकेक एकदम एप्ट टाइटल है ये स्टोरी का। देन समरी अगर हम देखें एकदम बहुत ही ब्रीफ में तो जेमिनी स्टूडियो के बारे में बात है, पेनकेक जो कि एक मेकअप ब्रांड है उसके बारे में बात है। देन एक ऑफिस बॉय की यहाँ पर बात की गई है, है ना, कि कैसे वो एनवी करता था सुब्बू से। फिर सुब्बू की बात की गई जो कि एक बहुत ही फेमस आदमी था स्टूडियो के अंदर, बहुत सारे मल्टी काम वो करता था। देन यहाँ पर एक बार एम आर ए आर्मी आई थी जिसने एंटी कम्युनिज्म का प्रचार किया था, और स्टेपन स्पेंडर आया था जिसने भी अपनी बातों में डेमोक्रेसी फ्रीडम इनका जिक्र किया था। तब तो लोगों को समझ नहीं आई, लेकिन फिर बाद में जब अशोक मित्रन ने एक लाइब्रेरी के अंदर उनकी किताब को देखा तो पता लगा कि अरे भाई ये तो बहुत ही फेमस व्यक्ति है।
कुछ क्वेश्चंस आपके लिए कि ये रोल क्या था ऑफिस बॉय का और सुब्बू को क्यों यहाँ पर बेटर कंसिडर किया जाता था सबसे। बढ़ते अब हम आगे और कुछ एमसीक्यूज को हम देख लेते हैं।
ठीक है, तो आप
तो यहाँ पर पहला प्रश्न है कि who is the author of Poet and Pancake, तो ऑब्वियस सी बात है Ashokamitran, Tamil writer. Then what does the book My Years with talk of, है ना, तो माई ईयर्स विद बॉस किस चीज़ के बारे में बात करती है, तो ये बात करती है impact of movies on every aspect of Indian life, ठीक है। तो ये जो किताब है ये तो मूवीज़ के इम्पैक्ट की बात करती है, इसी में से पोएट एंड पेनकेक नाम के चैप्टर को निकाला गया है। जेमिनी स्टूडियो कब सेटअप किया गया था? 1940। Then what was the brand name makeup वाला, तो मेकअप का नाम क्या था जो जेमिनी स्टूडियो में यूज होता था? Pancake, option A. Greta Garbo कौन थे? तो इनका जिक्र एक बार चैप्टर में किया गया है, ये एक स्वीडिश एक्टर्स थी, एक्ट्रेस थी, है ना, जिन्होंने ऑस्कर जीता था। Then uh, वो जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे थे तो उनका आंसर ये रहा। जो ऑफिस बॉय था जेमिनी स्टूडियो में, वो चाहता था एक्टर बनना, पोएट, डायरेक्टर एक्सेट्रा, लेकिन लास्ट में क्या करता है वो मेकअप डिपार्टमेंट में काम करता है छोटा सा। Then Subbu क्यों बेटर था? Because number दो का उसको टाइटल मिला हुआ था, टेलर मेड था फिल्म के लिए, लॉयल था, जनरस था। और ऑन द अदर हैंड जो ऑफिस बॉय था, he was stuck in makeup department, वो एक ही रोल अभी कर रहा था, तो इसलिए लोगों का बहुत हाई रिगार्ड था, है ना, सुब्बू के लिए, जबकि ऑफिस बॉय उससे एनवी करता था, ठीक है। तो Subbu got more exposure in the industry और इसीलिए उसको बेटर कंसिडर किया गया है इस चैप्टर के अंदर। Then CBSE के सैम्पल पेपर में भी एक प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, एक पैसेज है और इस पैसेज को आप पढ़िएगा। Then यहाँ से कुछ प्रश्न है, जैसे सिलेक्ट करना है ऑप्शन आपको जो कि कंप्लीट करता है इस गिवन सेंटेंस को। Stage of worldly experience in the given context would refer to. तो जब हम इस वाले चैप्टर को पढ़ेंगे तो यहाँ पर हमें मतलब ये जो पैरा है इसको हम पढ़ेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि ये रेफर करता है किसको, situation that require one to be street smart, है ना। तो जैसे सुब्बू था उसके अंदर कौन सी क्वालिटीज थी, to be street smart. Street smart मतलब भाई साहब हाथ के हाथ आइडिया निकालने वाला। Then आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है सुटेबल वर्ड जो कि सील्ड क्लोज्ड, है ना। एनोलॉजी अपने को देखनी है, सील और क्लोज मतलब ये क्या है, सिनोनिम है। तो प्रोपेल, प्रोपेल मतलब होता है अचानक से भाई साहब उड़ जाना, है ना। तो यहाँ पर अगर हम वर्ड देखें तो हर सेल्फ कैटापुलेटेड इनटू, तो ये हर सेल्फ कैटापुलेटेड एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब भी होता है अचानक से शूट करना, तो यहाँ पर आ जाएगा catapulted. The harm done to an actress was an, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर पढ़ेंगे तो हमें पता लगेगा कि जो एक्ट्रेस को हार्म हुआ था it was basically an unintentional act, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो ये एक अनइंटेंशनल एक्ट था, ठीक है। तो इस तरह के एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, हालांकि इसका लेवल थोड़ा ज़्यादा है, एग्जाम में थोड़ा सिंपल आएगा, ठीक। तो इन तीनों को भी आप सॉल्व करना और मुझे बताना। जैसे ऑप्शन पहला है आपके पास कि based on the above extract true statement about the legal adviser, lawyer के बारे में पूछा है। Dislike the actress from the countryside, he acted after thinking about things carefully, He did not get well with other departments या जेल विथ अदर डिपार्टमेंट्स या he was always dressed smartly. तो क्या हो जाएगा, उसका ज़्यादा डिपार्टमेंट के लोगों के साथ नहीं बनती थी, he was not able to gel properly because वो लोगों के करियर बिगाड़ता था। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अपन आगे। इन दोनों वाले प्रश्नों को भी आप देख लेना, इनके आंसर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये वैल्यू पॉइंट, ये फिफ्थ का आंसर है सैड एंड और सिक्स का आंसर है is common dress code for all. Then previous year questions को हम देख लेते हैं। यहाँ पर है कि इंग्लिशमैन क्यों विजिट करते हैं, refer to as unexplained mystery. तो जो इंग्लिश मैन थे, है ना, raised many queries and doubt in the minds of those who are working in Gemini studio, because जो इंग्लिश मैन का नेम था वो अनफेमिलियर था with his credential and no one could understand his speech. ठीक है, तो ये किसकी बात हो रही है, स्टेफन स्पेंडर की, जो कि आया था उसकी स्पीच किसी को समझ नहीं आई तो उसको एक मिस्ट्री बताया गया। फिर बाद में पता पड़ा कि ये तो बहुत ही फेमस स्टेफन स्पेंडर है। Now M R A क्या है और क्यों welcome किया गया था इसको? तो भाई एम आर ए अपना मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी है और वो लोग वहाँ पर आए थे, है ना। अब सिंस इंटरनेशनल आर्टिस्ट थे तो उनको welcome किया गया था वहाँ पे एंड उन्होंने क्या किया, एंटी कम्युनिज्म के बारे में वहाँ पर प्लेज परफॉर्म किए। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए कि सुबू कौन थे, who was Subbu's enemy and why. तो जो ऑफिस बॉय था उसका एनिमी था, because क्यों था, because Subbu was the cause of his woes and misery, है ना। सुबू सारे काम कर लेता था तो ऑफिस बॉय इतना ऊपर अब the hierarchy नहीं जा पा रहा था। लॉन्ग आंसर प्रश्न यहाँ पर है कोट्टमोगलम सुब्लू मेनी साइडेड जीनियस। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, इसका पूरा कैरेक्टर स्केच हमने देखा था, तो आप इसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ठीक है, then एक क्वेश्चन बैंक मैंने यहाँ पर इस पीडीएफ के साथ अटैच किया है, तो आप इसको भी डाउनलोड करेंगे जब पीडीएफ को, तो आपको ये क्वेश्चन बैंक वहाँ से मिल जाएगा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम flamingo के चैप्टर 7 The Interview को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है।
तो आइए अब हम कंटिन्यू करते हैं अपने मिशन 100 को। लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। तो ये है चैप्टर 7 इंटरव्यू और इस चैप्टर के अंदर हम इन सारी बातों को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किसने इस चैप्टर को लिखा है। तो इस चैप्टर को लिखा गया है क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर के द्वारा और इनका जन्म 1959 में लंदन में हुआ था। बहुत ही फेमस ये ऑथर हैं और फ्रीलांसिंग का भी ये काम करते हैं ना। फ्रीलांसिंग मतलब किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति से एसोसिएटेड नहीं है, जिससे इनकी मर्जी होती है उससे एसोसिएट हो जाते हैं। Then उन्होंने बहुत ही फेमस पब्लिकेशंस को भी यहाँ पर लिखा हुआ है। ये एडिटर हैं the Penguin book of interviews के, जहाँ से ये जो कंप्लीट आपका इंटरव्यू वाला चैप्टर है इसको लिया गया है। Then newspaper का जो ओबिटरी वाला सेक्शन रहता है, शोक संदेश वाला सेक्शन, उसमें भी इन्होंने काम किया है। तो ये जो इंटरव्यू वाला चैप्टर है बेसिकली ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला पार्ट जो आपकी किताब में दे रखा है उसमें डिफरेंट डिफरेंट फेमस लोगों के क्या व्यूज़ होते हैं इंटरव्यू पे वो बताया गया है, जबकि जो सेकंड पार्ट है उसमें एक एक्चुअल इंटरव्यू है अम्बर्टो इको नाम के एक व्यक्ति का।
तो ये जो कंप्लीट चैप्टर है इसको लिया गया है पेंगुइन बुक ऑफ इंटरव्यूज, जिसको लिखा है क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर ने, और उसी में से एक एग्जर्ट है ना, एक छोटा सा टुकड़ा उठाया गया है। In this he talks about various opinions of celebrities, क्या उनके ओपिनियंस है रिगार्डिंग The Interview, और जैसा मैंने आपको बताया उसके मेरिट्स एंड डीमेरिट्स यहाँ पर बताए जाएंगे। एंड then second part के अंदर एक बहुत ही फेमस राइटर है अम्बर्टो इको, उनका इंटरव्यू हमें देखने को मिलेगा। कुछ इंपॉर्टेंट शब्दों को हम देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम में आपके बहुत ज़्यादा काम में आने वाले हैं। पहला एक्स्ट्रावेगेंट मतलब होता है बहुत ही एलॉबरेट या एक्सेसिव। सेकंड होता है डेस्पाइस, डेस्पाइस मतलब होता है डिसलाइक। थर्ड होता है अनवारंटेड, अनवारंटेड का मतलब कुछ ऐसी चीज़ जो कि जस्टिफाइड ना हो। इंट्रूजन, इंट्रूजन मतलब होता है इंटरवेंशन करना ना, किसी भी चीज़ में दखल अंदाजी करना। Then primitive, primitive का मतलब होता है बहुत पुराना, ओल्डन या एंशिएंट। नेक्स्ट है लायोनाइज्ड, लायोनाइज का मतलब होता है बहुत ज़्यादा पब्लिक अटेंशन मिलना, है ना। जैसे विराट कोहली ने जैसे ही मस्त रन मारे इंडिया पाकिस्तान मैच में, उसको लायोनाइज किया गया, बहुत ज़्यादा पब्लिक अटेंशन उनको मिला। रेपल, रेपल का मतलब क्या होता है? फोर्स बैक हो जाना। परसिस्टेंट इसका मतलब होता है कंटिन्यूअस। पिटिशनर, पिटिशनर का मतलब होता है a person who ask for something, है ना। तो जनरली पिटिशंस दी जाती है, है ना, हायर अथॉरिटीज़ को कि यार आपको ये काम करवाना है हमारी यूनिवर्सिटी का। Then amusement, amusement का मतलब होता है एंजॉयमेंट या एंटरटेनमेंट, है ना, जैसे अम्यूजमेंट पार्क्स होते हैं। नेक्स्ट uh, हमारे पास है कंडेमेट्री, इसका मतलब होता है एक्सप्रेस करना स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल। रेक्ड, रेक्ड का मतलब होता है सीवियरली किसी चीज़ में डैमेज हो जाना, जैसे एक्सीडेंट के बाद सीवियर डैमेजेस होते हैं। असॉल्ट करना मतलब फिजिकल अटैक करना, जैसे आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है। वाइल मतलब बहुत ही अनप्लेजेंट एक्सपीरियंस। परपरेटेड मतलब होता है कमिटेड या किसी भी चीज़ को एकदम, है ना, उसमें जुटे हुए रहना। Then complete summary को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो लेसन है इसकी स्टार्टिंग होती है by the introduction of interview as a common place. ठीक है, बताया गया है कि इंटरव्यू क्या होता है। इंटरव्यू बेसिकली एक कॉमन प्लेस है जर्नलिज्म में, और इसको इन्वेंट किया गया है 130 साल पहले, है ना, मतलब आज से करीब 130-140 साल पहले इंटरव्यू नाम की जो बीमारी है वो इस दुनिया में आई थी। Now according to the author it is not very surprising that people के बहुत ही डिस्टिंक्ट ओपिनियंस हैं about the usage of interview, है ना, लोगों के अपने अपने ओपिनियन हैं। कुछ लोगों को लगता है कि it is the highest form whereas people can't stand being interview ना, तो कुछ को तो लगता है भाई ये तो मस्ट है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और कुछ को लगता है कि अरे यार ये इंटरव्यू इंटरव्यू हटाओ भाई साहब, ये नहीं चाहिए हमें। An interview leaves a lasting impression, and according to an old saying, when perceptions are made about a certain person, the original identity of his soul gets stolen. तो यहाँ पर बताया गया है कि यार एक बहुत ही पुरानी कहावत है कि यार जब किसी भी व्यक्ति के बारे में परसेप्शंस बनाए जाते हैं तो उसकी ओरिजिनल आइडेंटिटी ही खो जाती है। जैसे इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ।
विराट कोहली, है ना, बताया जाता है भाई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है वो। अब यार सभी ने क्या उसके लिए एक इंप्रेशन बना लिया कि बहुत एग्रेसिव है तो। <clears throat> ऐसे ही महेंद्र सिंह धोनी, उनके लिए क्या एग्रेशन क्या बना लिया गया है कि यार परसेप्शन है कि ये बहुत ही कूल है। अब भाई साहब वो बंदा गुस्सा ही नहीं कर सकता है ना, उसकी सोल जो ओरिजिनल सोल है, उसकी ओरिजिनल आइडेंटिटी है, वो कहीं ना कहीं छिप गई है, ठीक है। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ये जो इंटरव्यूज़ होते हैं वो कहीं ना कहीं किसी की ओरिजिनल आइडेंटिटी को स्टोल कर लेते हैं। Then famous celebrities, writers, artist, उन्होंने यहाँ पर क्रिटिसाइज ही किया है इंटरव्यू को, है ना। अब आप यहाँ पर से क्या करना, जो डिफरेंट डिफरेंट राइटर्स हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, उनके क्या व्यूज़ हैं उनको जरूर से याद रख लेना ना, एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है। जैसे सबसे पहले बात हो रही है रुडियार्ड किपलिंग की, बहुत ही फेमस राइटर है, है ना, आपने सुना होगा जंगल बुक, उसके राइटर है रुडियार्ड किपलिंग। तो एक बार जब इनकी वाइफ से बात हो रही थी, या फिर जब इनकी वाइफ ने एक बार लिखा था अपनी डायरी में कि कैसे उनका यार जो पूरा दिन था वो ख़राब कर दिया था दो रिपोर्टर्स ने, भाई पीछे घूम घूम के पूरा दिन उनका ख़राब कर दिया। किपलिंग कंसिडर करते हैं इंटरव्यू एन असॉल्ट। तो किपलिंग के क्या व्यूज़ थे, तो उनके व्यूज़ थे कि भाई इंटरव्यू एक प्रकार का असॉल्ट है ना, असॉल्ट मतलब it is like an attack, एक क्राइम है जिसके लिए पनिशमेंट दिया जाना चाहिए। तो ये इनके व्यूज़ हैं, याद रखना। He believes that a respectable man would never give an interview or ask for an interview, कि भाई अगर एक कोई रेस्पेक्टेड व्यक्ति है ना तो कभी ना इंटरव्यू के बोलेगा ना खुद इंटरव्यू देगा। Then there is an excerpt from the interview between Mukund Padmanabhan and Umberto Eco. Second part में क्या है, मुकुंद पद्मनाभन जो कि हिंदू न्यूज़पेपर के राइटर हैं और मतलब वहाँ पर वो जर्नलिस्ट हैं, और अम्बर्टो इको जो कि एक बहुत ही फेमस प्रोफेसर है at the University of Bologna in Italy, and उन्होंने एक बहुत ही खासी अच्छी खासी रेपुटेशन यहाँ पर अर्जित कर ली है because of his ideas on semiotics, है ना। तो ये सेमियोटिक्स क्या होता है, it is basically study of sign. तो साइन लैंग्वेज होती है ना, ये ये ये, तो it is basically study of signs, उस पर इन्होंने महारत हासिल कर रखी है। साथ ही इनके कुछ लिटरेरी इंटरप्रिटेशंस हैं और मेडाइवल एस्थेटिक्स, उसके बाद फिर उन्होंने एक बहुत ही फेमस नॉवेल भी लिख दी है। The interview revolves around the success of his novel. तो ये पूरा जो इंटरव्यू उनकी नॉवेल के सक्सेस के आसपास रिवॉल्व करता है और उस नॉवेल का नाम था the name of the rose, whose more than 10 million copies were sold. भाई साहब 10 मिलियन से ज़्यादा कॉपीज उसकी मार्केट में बिक चुकी थी। इंटरव्यूअर बिगिन करता है बाय आस्किंग हिम कि कैसे अम्बर्टो इको मैनेज करता है यार इतनी सारी चीज़ों को, है ना, प्रोफेसर भी हो, स्टडी भी करते हो, रिसर्च भी करते हो, लिख भी देते हो। तो to which he replies that यार लोगों को लगता है कि मैं बहुत सारे मल्टीपल काम करता हूँ, लेकिन एक तरह से जो मेरी फिलोसॉफी है हर एक काम के पीछे वो सेम है, तो मेरे लिए वो इतना कुछ डिफरेंट नहीं होता। Then he further justifies and mentions that the books about children talk about peace and non-violence, which at the end of the day reflect his philosophy. कि भले ही मैं बच्चों के लिए लिखता हूँ, बड़ों के लिए लिखता हूँ, बूढ़ों के लिए लिखता हूँ, लेकिन जो एक मेरी फिलोसॉफी है, basic philosophy about the non-violence and peace, वो सेम है, ठीक है। तो इसलिए मेरे लिए एकदम ऐसा कुछ खास डिफरेंस नहीं होता, लेकिन हाँ जो पढ़ने वाले हैं उनको थोड़ा डिफरेंस लग सकता है। अम्बर्टो आइडेंटिफाई करते हैं अपने आप को as an academic scholar who attends academic conferences during the week and writes novel on Sunday. ठीक है भाई, वो बोलता है कि तुम भले ही मुझे एज ए राइटर यहाँ पर पहचानते हो, लेकिन मैं अपने आप को एज एन स्कॉलर देखता हूँ जो कि दिन भर अपना काम, मतलब पूरे वीक में अपना काम करता है। संडे को जो मुझे फ्री टाइम मिलता है उसमें मैं क्या कर लेता हूँ, अपनी नॉवेल्स लिख लेता हूँ। It does not bother him that, uh, he is identified by other as a novelist or as a scholar because he know that, uh, it is difficult to reach millions of people, है ना। तो उसको पता है यार कि लोग बाग भले ही मुझे या तो एज ए स्कॉलर जाने या एज ए नॉवल जाने, है ना, नॉवलिस्ट जाने, ज़्यादा लोग मुझे एज ए राइटर ही जानते हैं बिकॉज राइटिंग से आप बहुत सारे लोगों तक पहुंच सकते हो। लेकिन अगर आप एक रिसर्च पेपर पब्लिश करोगे तो उससे वही लोग इन्फ्लुएंस होंगे जिनको उस रिसर्च में इंटरेस्ट है। तो इसलिए ज़्यादा लोग मुझे भले ही, अ, एज ए स्कॉलर नहीं जानते, लेकिन ठीक है, इससे मुझे ज़्यादा खासा फ़र्क पड़ता नहीं है। He believes that there are empty spaces, है ना, तो बताता है कि जैसे यार एक, अ, एटम होता है, है ना, like there are empty spaces in atom and the universe, इस पूरे ब्रह्मांड में भी बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस है। इस तरह से हमारे जीवन में भी बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस रहती है, खाली क्षण रहते हैं, और उन खाली क्षणों में हम क्या कर लेते हैं, मतलब वो बताते हैं खुद के बारे में कि उन खाली क्षणों में मैं अपनी हॉबी को परस्यू करता हूँ, मैं राइटिंग कर लेता हूँ। जैसे जब तुम लिफ्ट से ऊपर आ रहे होंगे, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, तब मैंने एक किताब लिख दी, है ना, मतलब मैंने कुछ अपने आर्टिकल्स लिख दिए। So talking about his novel, वो मेंशन करते हैं that it is not an easy read, it has detective aspect to it and along with metaphysics, theology, medieval history. तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिस नॉवेल की तुम मुझसे बात कर रहे हो। Also he believes that, um, the novels had been written 10 years earlier or later. तो बोलता है कि यार देखो टाइम की बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, अगर ये जो नॉवेल है आज से 10 साल पहले या 10 साल बाद अगर पब्लिश होती तो शायद इसको इतनी सक्सेस नहीं मिलती। <clears throat> जो मेन कारण है इसके सक्सेस के पीछे वो तो मतलब वो बोलता है कि मुझे भी नहीं पता, it is still a mystery कि क्यों इतनी सक्सेसफुल रही, क्योंकि भाई साहब बहुत हार्ड नॉवेल है, ऐसी नॉवेल जनरली मार्केट में चलती नहीं है, और मोस्ट प्रॉब्ली यही होगा कि जो टाइम था वो बेस्ट था इसको रिलीज़ करने का, तो ये चल गई। प्लॉट क्या है इसको देख लेते हैं, है ना। अभी मैं आपको इसमें बता दूंगा वो किस फेमस सेलिब्रिटी का क्या व्यूज़ थे। तो इंटरव्यू एक कॉमन एलिमेंट होता है फील्ड ऑफ जर्नलिज्म में। इंटरव्यू जो रिस-, ए, इट, बहुत सारे ओपिनियंस लोगों के उसमें होते हैं, है ना, लेकिन लास्ट में यही बताया जाता है कि भाई साहब ये एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, एंड, uh, ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है क्यों? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे रहते हैं जिससे आम नागरिक ज़्यादा एक्सेसिबल नहीं हो सकते, है ना। जैसे विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी, आलिया भट्ट, वरुण धवन, इनके बारे में आप डायरेक्ट कुछ नहीं जान सकते, लेकिन अगर आप उनके इंटरव्यूज़ देखते हो, पॉडकास्ट देखते हो, तो आपको उनके लाइफ के बारे में पता लगता है।
तो ये जो इंटरव्यू है it is only a source of live information, जबकि बहुत से लोगों को लगता है कि यार ये तो एक इंट्रूजन ऑफ प्राइवेसी है। देखो, क्योंकि यार कई बार क्या हो जाएगा, कुछ ऐसे प्रश्न भी पूछ लिए जाएंगे इंटरव्यू में जो कि एक इंटर मतलब जिससे इंटरव्यू लिया जा रहा है वो नहीं बताना चाहता, ठीक है। फॉर एग्जांपल कोहली से पूछ लिया आपका क्रश कौन है, आपकी गर्लफ्रेंड कौन है, ये कौन है, वो कौन है, तो भाई साहब आप बहुत एम्ब्रेसमेंट होता है उस टाइम पे ना। अब आपके सामने कैमरा चालू है तो आपको कुछ ना कुछ तो बोलना ही पड़ेगा। नाउ एस नाइपॉल जो है, जो कि एक बहुत ही फेमस ऑथर हैं, वो बिलीव करते हैं कि यार इंटरव्यू लोगों के सेंटिमेंट्स को हर्ट कर देते हैं and they might fall weak after facing it, है ना। तो बताते हैं कि यार लोग जिनका इंटरव्यू होता है उनके सेंटिमेंट्स एकदम हर्ट हो जाते हैं और वो अंदर से और ज़्यादा वीक महसूस करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि उनकी एक पार्ट ऑफ लाइफ जा चुका है, है ना, वो पब्लिक हो चुका है जो वो चाहते थे कि प्राइवेट रहे। लुइस कैरोल नाम के व्यक्ति on the other end he thought that facing an interview is like a horror, है ना, कि बिल्कुल एक हॉरर मूवी देखने की तरह है इंटरव्यू को फेस करना। रुडियार्ड किपलिंग बोलते हैं कि भाई ये तो एक सिन है, ये एक पाप है, एंड जो भी इस पाप को करता है उसको पनिशमेंट मिलनी चाहिए। <clears throat> ऑल दोज डिफरेंट व्यूज हैं लोगों के, राइटर्स के, लेकिन लास्ट में फिर भी इसको एक बहुत ही रिसोर्सफुल मीन्स माना जाता है कम्युनिकेशन का, क्योंकि इसी के माध्यम से एक जो फैन है वो अपनी सेलिब्रिटी के बारे में, है ना, जिस भी सेलिब्रिटी को वो मानता है उससे आ, मतलब कनेक्ट हो पाता है। अब आगे हम देखते हैं तो सेकंड पार्ट में मुकुंद पद्मनाभन इंटरव्यू करते हैं अम्बर्टो इको का, जिसमें अम्बर्टो इको एम्प्टी स्पेसेस के बारे में बात करते हैं कि जैसे एम्प्टी स्पेसेस एटम में रहती है वैसे हमारी लाइफ में भी रहती है, हम उसका यूज़ कर सकते हैं अपनी राइटिंग के लिए। देन वो सेटिस्फाई नहीं था, उसको नॉवलिस्ट कहा जाता है क्योंकि उसको ज़्यादा पसंद था कि मुझे यूनिवर्सिटी प्रोफेसर या एक स्कॉलर की तरह जाना जाए। उसकी बहुत ही फेमस नॉवेल थी the name of the rose, और वो बताता है कि यार कैसे ये हिट हुई ये उसको भी नहीं पता, एक मिस्ट्री है और मोस्ट प्रॉब्ली इसका एक राइट टाइम था जब ये रिलीज़ हो गई इसलिए इतनी हिट हो गई। थीम क्या है इसकी, तो इसमें बताया गया है कि कैसे डिफरेंट टेक्निक्स का यूज़ किया जाता है इंटरव्यू के इंटरव्यू में in the field of journalism. Innovative ways यहाँ पर निकाले जाते हैं कि कैसे लोगों को इंटरोगेट किया जाए, कैसे उनसे इंफॉर्मेशन बाहर निकाली जाए। Now with the help of interview बहुत सारे ओपिनियंस, एग्रीमेंट, डिसएग्रीमेंट्स ये सब भी लाइट में आते हैं। बहुत सारे लोगों को कंफर्टेबल फील होता है इंटरव्यू देते वक्त, जबकि कुछ लोग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, है ना। उनको लगता है कि यार ये तो इंसल्ट है उनकी सेल्फ रेस्पेक्ट का। कैरेक्टर स्केच आपको आ सकता है अम्बर्टो इको का, जो कि एक बहुत ही जेन्युइन एंड ऑनेस्ट राइटर हैं और इनको इंटरव्यू किया जाता है मुकुंद पद्मनाभन के द्वारा। देन अम्बर्टो इको अपने आप को एक अकेडमिशियन मानते हैं नॉवलिस्ट से ज़्यादा, एंड uh, उनकी राइटिंग्स में है ना जो फिलोसॉफी और इंटरेस्ट है, आइडियाज़ है, वो ऑलमोस्ट सेम ही रहते हैं। जो उनकी एक फेमस नॉवेल है उसकी मोर देन टेन मिलियन कॉपीज़ है ना, मतलब एक करोड़ से भी ज़्यादा उसकी कॉपीज़ बिकी थी। और पूछा जाता है कि भाई कैसे आप इसको इतना फेमस करवा पाए, तो बोलते भाई ये तो मेरे को भी नहीं पता, मे बी राइट टाइम पे रिलीज़ हुई इसलिए फेमस हो गई। प्रोफेसर थे वो यूनिवर्सिटी ऑफ बोलोग्ना इटली के अंदर।
टाइटल अगर हम देखें The Interview, तो यार बहुत ही कमाल का टाइटल है, बिकॉज इसके अंदर इंटरव्यूज के पहले प्रोज कॉन्स मेरिट डिमेरिट बताए गए हैं और उसके बाद एक एक्चुअल इंटरव्यू भी इसके अंदर बता दिया गया है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि यार एकदम अप्रोप्रिएट ये टाइटल है। एक छोटी सी अगर मैं आपको समरी बताऊं तो क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर ने इस चैप्टर को लिखा है, जिसके अंदर वो दो पार्ट में इस चैप्टर को डिवाइड करते हैं। पहला पार्ट है जिसमें इंटरव्यूज़ के pros and cons and various writers के क्या-क्या व्यूज़ हैं वो बताया जाता है, और दूसरे पार्ट में अम्बर्टो इको का इंटरव्यू यहाँ पर लिया जाता है। <clears throat> सो ये दूसरा पार्ट है ना जिसके अंदर पूरा अम्बर्टो इको के बारे में बताया जाता है। बढ़ते हैं हम आगे, कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं। कौन है ऑथर? तो ऑथर है अपने पास क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर, जिनका जन्म 1959 में हुआ था। वी एस नाइपॉल का क्या फील था इंटरव्यू के बारे में? तो ही फील वाउंडेड ना, उनको लगता है कि यार ऐसा मुझे घायल कर दिया है इंटरव्यूज ने। जबकि आप बताइएगा हॉररसम किसने कहा था। देन नेक्स्ट है कि what does Naipaul present in his travel books, तो क्या प्रेजेंट करते हैं अपनी ट्रेवल बुक्स के अंदर वी एस नाइपॉल, ठीक है। तो वो प्रेजेंट करते हैं impression of the country of his ancestor that is India, ठीक है। तो अभी तो वेस्ट इंडीज में रहते थे, लेकिन वो बिलोंग करते हैं भारत से और भारत के क्या इंप्रेशन है उनके वो उसको बताते थे। देन जो एग्जर्ट है इंटरव्यू उसको लिया गया है कौन से किताब से, तो क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर की किताब थी the Penguin Book of Interviews, वहां से इसको लिया गया है। What did he present in his book, तो इसमें बताता है वो क्या वेरियस ओपिनियंस है सेलिब्रिटीज के रिगार्डिंग The Interview. <clears throat> कुछ क्वेश्चन आपके लिए। पहला प्रश्न है कि what was the opinion of V S Naipaul regarding interviews, और एक और है कि अम्बर्टो इको कंफर्टेबल था क्या वाइल गिविंग The Interview. तो देखो यार वी एस नाइपॉल क्रिटिसाइज करता है इस कंप्लीट इंटरव्यू की प्रोसेस को, और उसके अनुसार ये बहुत ही ज़्यादा डी मीनिंग है, है ना, किसी भी पर्सन के लिए। And interview one tends to lose a part of self integrity. देखिए जैसा मैंने आपको बताया था कि पर्सनल लाइफ का एक पार्ट आप पब्लिक कर देते हो इंटरव्यू के जरिए, ये एक बहुत ही हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस है। And people therefore refuse to appear, और इसीलिए बहुत सारे लोग रिफ्यूज़ कर देते हैं इंटरव्यूज देना। क्या अम्बर्टो इको कंफर्टेबल था? तो according to interview taken by the Mukund Padmanabhan, Umberto Eco तो बहुत रिलैक्स था भाई साहब, एंड uh, बहुत आसानी से उसने इंटरव्यू दिया। सारे आंसर्स, क्वेश्चंस के आंसर्स उन्होंने यहाँ पर एकदम पेशेंटली दिए। नाउ वो बहुत ज़्यादा reluctant to answer any question and there was no irritation, ठीक है। बहुत से लोग एकदम चिढ़ जाते हैं, भाई साहब ऐसा उनके साथ नहीं था, बिल्कुल कोई चिड़न नहीं थी उनके फेस पे। एंड दस हम बोल सकते थे कि अम्बर्टो इको वो तो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल थे इंटरव्यू देने के लिए। CBSE सैंपल पेपर में प्रश्न पूछा गया था, है ना, तो ये एक एक्सट्रैक्ट बैक क्वेश्चन है और यहाँ पर है आपसे पूछा गया है कि what is most likely reason कि कुछ लोग कंसिडर करते हैं the practice of interview to be an art, because यार इसके अंदर एक क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन इन्वॉल्व होती है, तो ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है रीराइट करना है आपको sentence by replacing the underline the phrases, जैसे celebrity feel that interview diminishes them, तो डिमिनिशेस की जगह आप क्या लिख सकते हो, they feel that interview makes them appear ordinary, है ना, मतलब एकदम ऑर्डिनरी वो उनको बता देता है। देन नेक्स्ट है अपने पास on the basis of the extract choose करना है आपको correct option from with reference to this two statement, celebrity don't consent and interviews intrude the privacy. तो आप यहाँ पर बोल सकते हो कि जो ऑप्शन सेकंड है it is the reason for option number one, ठीक है, कि सेलिब्रिटी इसलिए इंटरव्यू नहीं देते हैं बिकॉज वो उनकी प्राइवेसी को इंट्रूड कर देता है। ठीक है, अगला प्रश्न है रैशनलाइज करना है आपको support of this given opinion. To say that an interview is in its highest form is the source of truth is an extravagant claim. ठीक है, तो आपको बताना है कि ये एक्स्ट्रावेगेंट क्लेम है as an interview can not be a source of truth. क्यों सोर्स ऑफ ट्रूथ नहीं हो सकता है? बिकॉज वो स्क्रिप्टेड हो सकता है और पीपल में मेक फॉल्स स्टेटमेंट, है ना, कोई भी बत्तीबाजी कर सकता है भाई, तो आप बोल नहीं सकते कि इंटरव्यू एकदम सही जरिया ही है सही इन्फॉर्मेशन का। देन रिप्लेस करना है आपको अंडरलाइन वर्ड, है ना, फील लाइक सपोर्टर, तो यहाँ पर हम सपोर्ट एंटोनिम से करना है ना, तो एंटोनिम मतलब अपोजिट, तो सपोर्टर, सपोर्टर का उल्टा क्या हो जाएगा, victim. Then author views on the interview in the extract can be based described as, तो it can be described as a fact. कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख लेते हैं कि क्या व्यूज़ है, पॉजिटिव व्यूज़ क्या है इंटरव्यू के ऊपर। तो देखो यार, इंटरव्यू के ऊपर पॉजिटिव व्यू यही है कि ये एक यूजफुल माध्यम है कम्युनिकेशन का, और जो भी यहाँ पर लिटरेट है, चीज़ों को पढ़ सकता है, समझ सकता है, रीड्स एन इंटरव्यू, है ना, वो कभी ना कभी अपनी लाइफ में तो इंटरव्यू देखता ही है। ये एक सोर्स ऑफ ट्रूथ है और ये एक आर्ट है, है ना, जो कि आपको सेलिब्रिटीज से कनेक्ट करने में और ज़्यादा मदद करता है। What do you think, do you think that Umberto Eco likes being interviewed? ठीक है, सो ये अपनों ने देख लिया, आपको बताना है कि कैसे, क्यों आपको ऐसा लगता है। देन एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि what is the reason for the huge success of the novel, तो बोलते हैं कि भाई ये तो हमें भी नहीं पता, मोस्ट प्रॉब्ली राइट टाइमिंग इसका एक सही रीज़न था। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए कि did Umberto Eco consider himself as a novelist और एकेडमिशियन, है ना, एकेडमिक स्कॉलर, तो ऑब्वियसली बात है वो एकेडमिक स्कॉलर अपने आप को कहना ज़्यादा पसंद करता था। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन देखें तो यहाँ पर मुकुंद पद्मनाभन एक रिपोर्टर है हिंदू का, and in the context of the chapter reveal his traits as an interview. तो अब आपको मुकुंद पद्मनाभन की कैरेक्टर स्केच बताना है जो मैंने यहाँ पर आपको लिख रखा है, तो आप इसको देख लेना, नोट्स को डाउनलोड कर लेना। अब एक क्वेश्चन बैंक भी मैंने यहाँ पर इसके साथ अटैच किया है, तो आप उसको डाउनलोड करके और अपने और ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस यहाँ पर कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम फ्लेमिंगो के चैप्टर 8 Going Places को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं मिशन 100 को और एकदम लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर हम एक बार इंडेक्स देखें तो बिल्कुल लास्ट चैप्टर पे हम आ चुके हैं जो कि है Going Places और इसको लिखा गया है ए आर बार्टन के द्वारा। इन सारे टॉपिक्स को हम इस चैप्टर के अंदर कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ऑथर के बारे में। तो ऑथर है अपने ए आर बार्टन जो कि ज्यूरिक में रहते हैं और इंग्लिश में अपनी कहानियों को लिखते हैं।
ये बताते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स यार एक एडोलेसेंस को फेस करनी पड़ती है अपनी लाइफ में, क्या-क्या वो प्लेजेंट एंड अनप्लेजेंट एक्सपीरियंसेस रहते हैं जो कि एक टीनेजर फेस करते हैं। इस वाले पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर भी यहाँ पर जो थीम रखी गई है वो है फैंटेसीज, जो कि एक यंग पीपल देखते हैं, और हीरो वर्शिपिंग है ना, किसी को भी बिल्कुल ब्लाइंडली फॉलो कर लेना। तो ये वाली जो स्टोरी है ये रिवॉल्व करती है एक टीनेज गर्ल सोफी के बारे में और उसकी फैमिली एंड फ्रेंड्स के आसपास। वो एक डे ड्रीमर है। डे ड्रीमर मतलब क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति जो कि अपनी ख्वाबों की दुनिया में रहता है, हमेशा अपनी ड्रीम्स में खोई हुई रहती थी और उसका सपना था कि मैं बहुत ज़्यादा अमीर बनूँ। लेकिन भाई साहब अगर हम रियलिटी देखें तो अभी वो एक बिस्किट फैक्ट्री में काम करती थी। देन ये स्टोरी में बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं और वो इमेजिनेशन करती है कि भाई मैं एक बहुत ही फेमस फुटबॉलर के साथ डेट कर रही हूँ, एंड वो अपने भाई को भी इस बारे में बताती है, बताती है कि कैसे हमारी जो डेट है वो फिक्स हो गई है और जल्दी हम मिलने वाले हैं। तो इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ों को हम इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट शब्द मैं आपको बता देता हूँ जो कि आप अपनी एग्जाम में यूज़ कर सकते हो आंसर राइटिंग में, और जब आप चैप्टर को पढ़ोगे तो भी आपको आसानी रहेगी। तो पहला शब्द है बुटीक। बुटीक का मतलब है क्या होता है, छोटी सी स्मॉल कपड़ों की शॉप जहाँ पर फैशनेबल कपड़े बेचे जाते हैं। देन एरमार्क का मतलब होता है किसी भी चीज़ को रिजर्व करके रखना। मेलनकॉली का मतलब होता है एकदम सैड हो जाना। सोफिस्टिकेटेड मतलब होता है एकदम वर्ल्डली, है ना, या कॉस्मोपॉलिटन बोलते हैं ना, अमीर लोगों के चोचले, तो वो होता है सोफिस्टिकेटेड। देन डिसेंट मतलब एकदम एडुकेट, कि हाँ ठीक है डिसेंट लाइफ स्टाइल में जी रहा हूँ, कि हाँ इतना है कि अपना काम चल जा रहा है। देन स्कूपिंग, स्कूपिंग का मतलब होता है भाई साहब दे धनाधन दे खाना, है ना। देन उसके बाद ग्रीमी, ग्रीमी का मतलब होता है सॉइल या डर्टी, धूल में लोट जाना। देन साई, साई मतलब भाई बिल्कुल राहत की सांस लेना। स्टूप्ड, स्टूप का मतलब शोल्डर बेंड फॉरवर्ड, तो जब आपका शोल्डर एकदम फॉरवर्ड बेंड हो जाता है उसको स्टूप बोलते हैं, मतलब प्रॉपर पोस्चर ना होना। देन इनकॉन्ग्रुइटी, इसका मतलब होता है इनएप्रोप्रिएट, कुछ ऐसी चीज़ जो कि अप्रोप्रिएट ना हो। क्रूक्ड मतलब बेंट, है ना, झुक जाना। देन क्लटर्ड मतलब बहुत ही ज़्यादा अनटाइडी, है ना, बेकार सा, जैसे बहुत से बच्चों का कमरा क्या कैसा रहता है, रूम रहता है एकदम क्लटर्ड। <laughs> नीलिंग, नीलिंग का मतलब भी होता है झुकना। देन टिंकरिंग, टिंकरिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ को रिपेयर करना। देन अप्रेंटिस मतलब लर्नर, है ना, कहीं पर अप्रेंटिस करना, इसका मतलब होता है कि हाँ वहाँ पर जाकर हम चीज़ों को सीख रहे हैं, जैसे इसको हम इंटर्नशिप भी बोल सकते हैं। सस्पेक्ट करना मतलब है ना गैस लगाना या किसी भी चीज़ के बारे में सोचना। देन आउटलाइन का मतलब होता है डिस्टेंट प्लेस, है ना, थोड़ा दूरवर्ती, दूर इलाका। देन फैसिनेशन मतलब होता है इमेजिनेशन, वाइल्ड इमेजिनेशन। अब देख लेते हैं क्या इस चैप्टर में हमें बोला गया है, बताया गया है। तो सोफी एंड जेंसी, जैसे आपको दिख रही है स्क्रीन्स पे, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड्स हैं, दोनों टीनेजर्स हैं और अभी स्कूल से लौट के आ रही हैं।
ये कहाँ पर काम करती है? तो ये पार्ट टाइम काम करती है बिस्किट फैक्ट्री में, ताकि इनका डे टू डे लाइफ का खर्चा चल जाए। सोफी हमेशा अपने ख्वाबों में खोई रहती है, बड़े बड़े उसके ख्वाब हैं, है ना। वो सोचती है पहले तो मैं एक बुटीक शॉप खोलूँगी, मैं एक बहुत ही फेमस फैशन डिज़ाइनर भी बनना चाहती हूँ ना, जैसे अपने यहाँ पर सब्यसाची, मनीष मल्होत्रा, ऐसे वहाँ पर मेरी क्वेंट, उस तरह की मैं फैशन डिज़ाइनर बनना चाहती हूँ। जेंसी बोलती है कि अरे इतने बड़े तू ख्वाब तो देख रही है, लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा पैसों की आवश्यकता होती है जो तेरे पास नहीं है। तो बोलती है अरे तू मुझे क्या छोटा मोटा आदमी समझ रही है, मैं पहले एक्ट्रेस बनूंगी, एक्ट्रेस बन के वहाँ से पैसा कमाऊंगी और वो पैसा कमा के मैं क्या करूँगी, एक बुटीक ओपन करूँगी। तो इस प्रकार की इमेजिनेशन रहती है हमारी सोफी की। देन uh, इसके बाद क्या होता है, जेंसी बहुत ही रियलिस्टिक पर्सन है और uh, वो बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती कि अरे मैडम इतने बड़े ख्वाब ना देखो। On reaching home Sophie feels choked in that small house. ठीक है, अभी जहाँ रहती थी, अब इतनी बहुत बड़ी फैमिली, बहुत रिच फैमिली तो थी नहीं, छोटे से घर में रहते थे, वहीं पर खाना वाना बनता था, स्टोव का धुआं आ रहा है, है ना, पूरा अनटाइडी सा रूम हो रहा है, दीवारों पे से पपड़ियाँ निकल रही है। तो बोलती है अरे यार यहाँ पर मुझे बहुत बेकार लगता है। कौन बोलती है? Sophie. Her father is eating and mother is busy in the kitchen, है ना। नॉर्मल डे टू डे लाइफ में होता है कि माता खाना बना रही है और पिता वहाँ पर काम कर रहे हैं। Now she goes to meet her elder brother Geoff. उसका एक बड़ा भाई है जियोफ, उसके पास वो जाती है जो कि एक ट्रेनी मैकेनिक है। ठीक है, तो मैकेनिक और ट्रेन कर रहा है कहीं पे वो, और वो बिजी है and repairing some of the motorcycle part, तो किसी मोटरसाइकिल के पार्ट को रिपेयर कर रहा है। Geoff talks very less about his personal life, बहुत कम भाई साहब वो बात करता था, and which made her imagine of her personal life. तो सोफी इमेजिन करती थी यार भाई ये अपने मन ही मन में करता क्या रहता है, which she consider is very interesting कि यार शायद कुछ बहुत इंटरेस्टिंग ये सोचता है और मुझे भी इसकी लाइफ का पार्ट बनना है। She से shares a secret with him, है ना। वो बोलती भाई चल तुझे एक बात बताती हूँ, किसी को बताना मत, और वो सीक्रेट है कि मैंने डैनी कैसी भाई क्रिस्टियानो रोनाल्डो से मैंने क्या किया है ना, डैनी कैसी को मैं कंपेयर कर रहा हूँ रोनाल्डो से, बहुत फेमस फुटबॉलर, तो बहुत ही फेमस फुटबॉलर है और uh, मैंने उसको एक बुटीक में मैं मिली हूँ। Her brother and her father do not believe her. ठीक है, उसके ब्रदर पास में रूम तो एक ही है, उसके पापा ने भी सुन लिया, भाई बिलीव नहीं हुआ उनको, है ना। जैसे कोई बोल दे लड़की कि मैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो को डेट करके आई हूँ, है ना, और लड़की बहुत साधारण, तो आप सोचेगा फेंक ले भाई, लपेटते हम, फेंक तू हवा में। But she tries to make them believe, है ना, मान लेते हैं कि ठीक है भाई सब मान लो छोटी बच्ची की बात। She also tells her about brother about her date, है ना, वो बोलती कि मैंने डेट भी किया है उसको, केसी को। Her brother does not believe her but gives her a chance to believe her story, है ना, बोल देता ठीक है हाँ मान लिया मैंने। अब सैटरडे का वो टाइम था, सोफी और उसकी पूरी फैमिली कहाँ पर जाती है फुटबॉल मैच को देखने, और वो बहुत ही बड़े फैन थे फुटबॉल के, है ना, अभी वर्ल्ड कप तो चल ही रहा है। Now their favourite team wins due to the goal made by Casey, और भाई साहब क्रिस्टियानो रोनाल्डो फाइनल, और एक गोल की आवश्यकता जो कि कर दिया उसने।
सब लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। When Sophie returns home with the little brother Derek, तो उसका बड़ा बड़ा भाई तो कौन था, जियोफ, छोटा भाई था डेरेक। तो Jancy questions her about the reality behind meeting with the Danny Casey, है ना। तो जेंसी जो उसके दोस्त है वो बोलती कि अच्छा कैसा रहा तेरा जो मीटअप था, है ना, डेनी केसी के साथ। तो फिर सोफी को लगता है अरे भाई इसको कहाँ से पता लगा कि मैंने डेट किया ये वो, मैंने तो उसको बताया नहीं। तो सोफी बहुत ज़्यादा एंग्री होती है अपने ब्रदर पे कि अरे उसको बताया था मैंने और उसी ने यहाँ पर ये क्या है हर जगह ढिंडोरा पीट दिया है। Letting her secret out but tries to handle the emotions, है ना, उस सिचुएशन को हैंडल करती है वहाँ पर। Then she visited a secret place near a canal to meet her hero Danny Casey who don't show up, ठीक है। और फिर वापस से वो इमेजिन करती है कि अरे मेरे को तो डेट पर जाना था केनाल के वहाँ पर, है ना, चलो जाती हूँ, तैयार होके लिपस्टिक विपस्टिक पाउडर वाउडर लगा के चली जाती है वहाँ पर, इंतज़ार करती है बहुत देर तक। भाई सपनों में अगर वो सोचेगी रोनाल्डो मिलने आएगा और वहाँ पर पहुँच जाएगी, थोड़ा ना आएगा, ऑब्वियस सी बात है वो नहीं वहाँ पर आता है, तो उसका दिल टूट जाता है। She knows that it was just her imagination, है ना, और उसको इतना तो अंदाज़ा था कि भाई ये पूरा मेरा इमेजिनेशन है। And she was lost in his love but she does not want to come out, लेकिन वो नहीं चाहती थी कि भाई इस इमेजिनेशन से मैं बाहर हूँ, क्या यार मस्त, इतना मस्त सपना आ रहा है। Then in the end she returns back to her home, sadness in her heart, ना, दुखी बिल्कुल मन से, भारी दिल से वो घर पे आती है। But when she comes across the royal Roy's boutique she again find herself lost in the hero's dream, ठीक है। आते आते वो जब वापस देखती है उस बुटीक को, अरे यार वापस से वो ख्वाबों में खो जाती है, ठीक है। तो टोटल मिला के यहाँ पर हीरो वर्शिपिंग और फैसिनेशन को दर्शाया गया है। तो प्लॉट अगर हम देखें जल्दी से, तो ये जो स्टोरी है इसके अंदर एक स्ट्राइकिंग कॉन्ट्रास्ट बताया जाता है सोफी और जेंसी, है ना। एग्जाम में आता है क्वेश्चन, दोनों को कंपेयर करो, दोनों के कैरेक्टर्स को। देन उसके बाद जो सोफी है भाई बहुत ही बड़े ख्वाबों वाली लड़की है, भले उसका बैकग्राउंड पुअर है लेकिन फिर भी वो सोचती है बहुत बड़ा सा अच्छा सा मस्त सा बुटीक खोलूंगी, एक्ट्रेस बन जाऊंगी। जेंसी ऑन the other hand उसको पता है भाई बिस्किट मेकिंग फैक्ट्री में काम करते हैं, वो प्रैक्टिकल और रियलिस्टिक है। Then she made Sophie understand, वो बोलती है सोफी को कि भाई पैसे चाहिएंगे तू जो बड़े बड़े सपने देख रही है उसके, लेकिन भाई साहब वो तो अपने ही ख्वाबों में कि मैं एक्ट्रेस बनूंगी फिर बुटीक खोल लूँगी। Then everyone in the family knew that Sophie love to live in her fantasy, ना, सबको पता है कि भाई ये अपनी दे अपनी दुनिया में रहना ज़्यादा पसंद करती है, डे ड्रीमिंग करती है। लेकिन ये उसका सिर्फ भाई था जियोफ जो कि थोड़ी बहुत उसकी बातों को सुन लेता था, पता तो उसको भी था कि बड़ी बड़ी बत्ती मारती है ये। Then Sophie told him about meeting with the famous football Danny Casey, है ना, और कैसे यहाँ पर उसने प्रॉमिस किया है कि वो मुझे ऑटोग्राफ देगा। देन जियोफ हार्डली बिलीव करता है, लेकिन ठीक है वो एग्री कर देता है कि चल ठीक है बहन, मानी तेरी बात। Then Sophie requested him to keep a secret, secret रखना है भाई साहब। फिर फुटबॉल मैच होता है, डैनी कैसी गोल करता है और after the match got over, है ना, वो यहाँ पर बिलीव करती है कि भाई डैनी कैसी उससे मिलने आएगा, लेकिन वो नहीं आता है। देन रियलाइजेशन उसको हिट स्ट्रक करती है, वो उसका दिल भी टूटता है, पेन होता है, सब कुछ होता है, लेकिन फिर भी भाई साहब क्या है कि ऑब्वियस सी बात है कि uh, कुत्ते की पूंछ टेढ़ी की टेढ़ी रहती है, तो वापस से उसके ख्वाब देखना स्टार्ट कर देती है दिल टूटने के बाद भी।
अब थीम क्या है यहाँ पर? एडोलेसेंस फैंटेसाइजिंग और हीरो वर्शिप, ठीक है। तो बड़ी बड़ी फैंटेसीज देखना और हीरो को वर्शिप करना। Then he conveys that it is often natural है टीनेजर्स के लिए इस तरह की चीज़ों को विजुअलाइज करना, लेकिन यार कुछ ना कुछ लिमिटेशंस उनको अपने दिमाग में रखनी चाहिए। वो लोग हवाओं में बस कासल्स बनाते जाते हैं, मना है ना, मतलब इसका मतलब वही है कि बिल्कुल कि ऐसी बात करना जिसके कोई सिर पर ना हो। Then the story deals with the ambition and the dreams of the teenagers, और कैसा उनको फील होता है यार जब उनके जो सपने हैं वो टूटते हैं, बहुत ज़्यादा पेन उनको देखना पड़ता है। कैरेक्टर्स के अगर हम देख लेते हैं तो सोफी, सोफी मेन प्रोटागनिस्ट मतलब मेन हीरोइन है इस चैप्टर की, एंड डे ड्रीमर है, वो अपना बुटीक खोलना चाहती है, एक्ट्रेस बनना चाहती है और uh, वो फैंटेसाइज करती है अबाउट मीटिंग डैनी कैसी जो कि एक बहुत ही फेमस फुटबॉलर है। और uh, यहाँ पर uh, है ना उसका दिल टूटता है, फिर जुड़ता है, फिर वापस से वो फैंटेसीज देखना स्टार्ट कर देती है। जबकि जेंसी सोफी की स्कूल फ्रेंड है, सेंसेबल प्रैक्टिकल है और वो फैंटेसीज में बिलीव नहीं करती। यहाँ तक कि वो अपनी फ्रेंड को भी समझाती है कि भाई इतने रिसोर्सेज नहीं है अपने पास जितने तू बड़े ख्वाब देख रही है। और उसको इतना तो पता ही था कि देखो अभी हम पार्ट टाइम बिस्किट फैक्ट्री में काम करते हैं, जैसे स्टडीज़ कंप्लीट होएगी फुल टाइम वहीं पर काम करना है, तो वो प्रैक्टिकल रहती थी जेंसी। देन जियोफ जो था वो सोफी का एल्डर ब्रदर था, प्रैक्टिकल था, साइलेंट रहता था, है ना, और एक वो ट्रेनी मैकेनिक था और वो सोफी की वाइल्ड इमेजिनेटिव स्टोरीज़ को सुन लिया करता था। देन सेटिंग टाइटल क्या है, ट्वेंटियथ सेंचुरी के स्टोरी है, लोकेशन एग्जैक्ट हमें नहीं पता, बहुत छोटा सा टाउन है जहाँ पर सोफी रहती है। और यहाँ पर Going Places के अंदर एक यूनिक एक्सप्रेशन है जिसमें एक व्यक्ति के एस्पिरेशंस को बताया गया है, है ना, कि कैसे वो अपनी लाइफ के अंदर एकदम प्रॉस्परस करियर चाहता है, बहुत बड़ा आदमी बनना चाहता है। नाउ टाइटल एकदम रेलेवेंट एंड जस्टिफाइबल है, एज सोफी ने ड्रीम किया और विजुअलाइज किया बहुत सारी प्लेसेस को, है ना, कि मैं ये करूँगी, वो करूँगी, उससे वहाँ मिलूँगी, वो करूँगी, नए नए थिंग्स को एक्सप्लोर करूँगी, लेकिन जो उसके ड्रीम्स थे बहुत ही अनरियलिस्टिक्स थे, जिससे उसको लास्ट में डिसअपॉइंटमेंट ही मिलता है। बहुत जल्दी से अगर मैं समराइज करूं तो सोफी का कैरेक्टर है जो कि टीनेजर है, फैंटेसीज में रहती है। जेंसी का कैरेक्टर है जो कि एक बहुत ही है ना रियलिटीज़ ऑफ लाइफ को जानने वाली लड़की है, प्रैक्टिकल लड़की है। जियोफ उसका भाई है जो कि सोफी की स्टोरीज़ को देखता है, आ, मतलब सुन लेता है। डैनी केसी एक बहुत ही फेमस फुटबॉलर है जिससे मिलने के सपने सोफी देखती है। एंड uh, जो सोफी है, है ना, वो बोलती है कि मैंने डैनी केसी को डेट किया है। देन समहाउ जेंसी डिस्कवर कर जाती है, सीक्रेट उसको पता लग जाता है, मोस्ट प्रॉब्ली जियोफ नहीं बताया होगा। एंड uh, वो सोफी से जब बात करती है तो सोफी से एंग्री हो जाती है कि भाई इसको कहाँ से पता लगा, लेकिन वो कैसे ना कैसे सिचुएशन को हैंडल करती है। लास्ट में मैसेज यही कि life in reality and life in dreams are way apart, ठीक है, रियलिटी की ज़िंदगी अलग है और आपके ख्वाबों की दुनिया अलग है, दोनों के बीच में प्रॉपर बैलेंस बना के आपको चलना रहेगा। बढ़ते हम आगे कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं। पहला है ए आर बार्टन कौन थे? तो भाई साहब A R Barton modern writer थे, Going Places के ऑथर हैं, जूरिक में रहते हैं, इंग्लिश हुआ वो पढ़ाते हैं, ठीक है, मतलब इंग्लिश में उन्होंने चीज़ों को लिखा है, तो ऑल ऑफ दिस इसका आंसर है।
थीम क्या है इस स्टोरी की, तो थीम है भाई साहब थीम ऑफ एडोलेसेंस, फैंटेसाइज कर रहे हैं और हीरो को वर्शिप कर रहे हैं, ऑप्शन बी। देन सब थीम क्या है इस स्टोरी की, तो relationships between friends, family members etcetera, तो ऑप्शन ए। देन सिग्निफिकेंस क्या है ऑफ द सब्जेक्ट जो कि डिस्कस्ड है इस लेसन के अंदर, तो यहाँ पर immediate relevance to the life of school leavers, ठीक है, जो स्कूल से लीव करते हैं क्या उनके करियर के एस्पिरेशंस रहते हैं और कैसा क्या टोटल सीन रहता है, तो ऑप्शन सी। कुछ क्वेश्चंस के क्या एम्बिशन थे सोफी के अपनी लाइफ में, और ऑप्शन टू सेकंड क्वेश्चन है कि what role did Jancy play in the Sophie's life, तो इसको हम देख लेते हैं। तो एम्बिशन क्या थे भाई सोफी के, बुटीक खोलना और एक्ट्रेस बनना। और जेंसी क्या रोल प्ले करती है सोफी की लाइफ में, वो उसको डाउन टू अर्थ रहना सिखाती है, ठीक है। तो इन्हीं दोनों चीज़ों को आपको लिखना है। CBSE के सैंपल पेपर में प्रश्न पूछा गया था, है ना, ये बहुत ही कमाल का प्रश्न है। यहाँ पर मतलब मेरे को आज तक का जीवन का सबसे बेस्ट प्रश्न ये लगा। Imagine a conversation between Sophie's mother and aunt Jennifer. भाई साहब जो अगला चैप्टर है आंट जेनिफर टाइगर्स वाला, उससे रिलेट किया है, तो दोनों के बीच में क्या कन्वर्सेशन होगा और एक्सचेंज करना है अपने को, है ना, मतलब एक पूरा कन्वर्सेशन बनाना है। तो इसका मैं आपको एक हिंट देता हूँ, आप इसको लिख के देखना। तो देखो जो सोफी की मम्मी है वो भी एक तरह से सप्रेस्ड वुमेन ही है, है ना, बहुत ही गरीब सेक्शन ऑफ द सोसाइटी से है भाई, दिन भर किचन में खाना बनाते रहती है, वहीं पर धुआं वुआं सब रहता है, जो सोफी की फैमिली बस डिमांड करती रहती है, है ना। फिर दो तीन बच्चों को संभालना और ज़्यादा कहीं पर भी इंजॉयमेंट हो रहा है, कुछ हो रहा है, उसमें उनको इंक्लूड नहीं किया जाता है, है ना, सप्रेस करके रखा जाता है। और आंट जेनिफर का तो सेम है ही, है ना, उनको तो उनका पति सप्रेस करके रखता है और मैरिड लाइफ के हार्डशिप वो फेस कर रही है। तो क्या उन दोनों के बीच में बात होगी, है ना, तो एक दूसरे की बिचिंग करेंगी ना पतियों की। <laughs> तो यही आपको लिखना है, तो बहुत मस्त रहेगा। अरे सैम्पल पेपर का आपको प्रश्न है ना CBSE का, ये कुछ वैल्यू पॉइंट्स है, इनका आप सारा ले सकते हो। देन इसके बाद है अपने पास कुछ पी वाई क्यूज कि what does Sophie dream of doing after she passes out of the school and would you call it a dream and not a plan. तो बिल्कुल यार भाई साहब, पहले आप बताओगे क्या उसका ड्रीम था, तो बुटीक खोलना, एक्ट्रेस बनना, और पैसे नहीं थे तो पहले एक्ट्रेस बनेगी फिर बुटीक खोलेगी। तो भाई साहब it is obviously a dream not a plan, है ना। प्लान मतलब धीरे धीरे स्टेप वाइज आगे बढ़ना कि यार पहले मैं छोटी दुकान खोलूंगी, फिर उसके बाद वो चल गई तो फिर मैं थोड़ी सी बड़ी, फिर थोड़ी और बड़ी, फिर इस तरह से, है ना, बहुत पैसे आ गए, फिर उसके बाद मैं क्या करूँगी, फिर मैं एक्टर वाले उसमें लाइन मार, मतलब लाइन में घुसूंगी। तो इस तरह का एक वो प्लान होता है, तो आप उसको लिख सकते हैं। देन वाई सोफी जेलस थी जियोफ के साइलेंस से, बिकॉज भाई वो बोलता ही नहीं था और अपने मनी मन में बातें मतलब उसकी चलती रहती थी, तो चाहती थी कि मैं इसकी लाइफ में एक बार जाके देखूँ ना, इसकी इमेजिनेशन में क्या है वो देखूँ। एक लॉन्ग आंसर प्रश्न है कि कंपेयर करना है सोफी और जेंसी को, भाई सबसे इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, तो इसको आप ढंग से देख लेना। तो कंपेयर करना है, दोनों दोस्त थे, बिस्किट मेकिंग फैक्ट्री में काम करते थे, है ना। सोफी की क्या विशेष थी, जेंसी की क्या विशेष थी, और कैसे फिर सोफी आ, आ, है ना, जो जेंसी थी वो सोफी को बोलती कि भाई तू अपने आ, उसमें रह के सोच, है ना, बहुत बड़ी बड़ी बातें मत सोच, एंड ये आपको इसमें लिखना पड़ेगा।
एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए कि why does Sophie says promise you will tell no one and promise Geoff dad would murder me. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, तो वो बोलती है जियोफ से प्रॉमिस करवाती है कि भाई तू प्रॉमिस कर, अगर ये बात डैड को पता लगे मैं कैसी को डेट कर रही हूँ तो वो मुझे मर्डर कर देंगे, जबकि डेड तो सामने ही बैठे थे। देन क्वेश्चन बैंक मैंने यहाँ पर अटैच कर रखा है जिसके अंदर बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आप उसको डाउनलोड कर लेना जब आप नोट्स को डाउनलोड करोगे।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।